इस लाइव मैच में जो भी टीम जीतेगी और जो भी टीम हारेगी यहाँ से घर जाएगी देखता होगा कौन सी टीम यहाँ पर जीतना जाती है और कौन सी टीम यहाँ पर बाहर होते हैं नजर आती है नॉक ओड मुकाबला है इसके बाद जो भी टीम जीतेगी वो जाके भीड़ेगी धिंडी गुल ड्रैगन से उसके बाद जो भी टीम वहाँ जीतेगी वो भीड़ेगी फाइनल में जाके लाइका कोवेई किंग से तो यहाँ पर दो स्टेप दूर है तो नहीं से एक टीम हिंदी पर स्टार्ट हो चुकी है लाइक करिएगा आप सब्सक्राइब कर दिये चानल को और इंज्वाइब करिएगा इस मुकाबले को क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टन मुकाबला है कल पहला कौलिफायर ता जहां पर लाइका कोवेई किंग ने फाइनल में जो है जगा प पैंथर्स के बाद भी चौक आए आपर क्योंकि ट्री एंपियल के पॉइंस टेबल में नंबर चार की पोजिशन पर देखते हैं आज कौन से टीम होगी कफ्तानी दुनों टीम होगे जो कफ्तानों ने बड़ी जबरदस करिए इसलिए प्लेएफ में वह कौलिफाय हुए ह बगर अब सिचुशन यह है कि यहाँ पर हारने का फर्क पड़ेगा क्योंकि अगर जो भी टीम यहाँ से हारती है वो सीधा-सीधा टूनमेंट से बाहर हो जाएगी और दूसरी टीम जो है वो आगे बढ़ जाएगी यहाँ पर तो देखते हैं क्या होता है बाकी आप सो लो सन्यवाद आजम भाई जूर्चों के एलो ब्रो पिच कैसी रही कि बॉलिंगे बैटेंगे भाई यह वही पिच्छ है जियां यहाँ पर सलेम के यह पिच्छ है सीध्रिकेट गाउन की यह पिच्छ जहाँ पर कलक मुकाबला खेला गया था सारी इंफ्रमेशन आपको कि यहां पर बात करेंगे मौसम की मौसम का सूर्थहाल जो है वह किस प्रकार है यहां पर तो देख लीजेगा सलेम एंडिया यह मुकाबला तीन नदीज्स दिंडेंशी काफी जादा होगी 70% humidity है यहाँ पर मगर अच्छी यहाँ पर बात यह है कि cloudy weather रहता है तो बादल जो है वो अभी भी चाय हो है पूरे दिन जो है बादल चाय रहे है इसलिए कि पूरे यहाँ पर चालिस ओवर का खेल जो है वो देखना हो मिल जाएगा वैसे लीक के भी काफी जादा मुकाबले खेले गए थे और काफी अनुकूल यह पिछ रही है इस बार तेज गेंद बाजों को यह पिछ काफियत करते नजर आई है बल्ले से काफी रन बंत नजर आ आज भी हमें अच्छे खासे रन बंत नजर आएंगे इस ग्राउंड के उपर तो मौसम का सूर्तिहाल आप समझ गए होंगे आप ऐसे ग्राउंड का 28.3 डिगरी सलसेश टेंपरेचर है बादल जो हैं कहीं न कहीं ग्राउंड के पर मगर उमीद यही है कि बारिश ना हो क्य प्लेवाफ हमको पता ही है कि प्लेवाफ में चाहती है कि पूर उसी दिन एक ही दिन के अंदर जो है मुकाबला जो है खत्म हो पूरे 40 खेल जो हो जिससे वह अपनी गेम को जहां बदल सके या फिर प्लैन को जहां पर तो यह मौसम का सूर्तिहाल बाकी अब देखते हैं क्य रहेगा और दो टीमें जब आपसें भीड़ती हैं तो किस तरीके का खेल जो है वो देखनों मिलता है अगर उससे पहले आप सब लोग कल्यान बुक के साथ जॉइन कर लीजेगा या लिंक है डिस्क्रिप्शन में लाइचमर पिन कर दिया है उस लिंक को क्लिक करके वाट्स लिंक है डिस्क्रिप्शन में लाइचमर पिन कर दिया है उस लिंक को क्लिक करिएगा वाट्सब मेसेज करिएगा और अपनी आईडी जहों ले लिजेगा कल्यान बुक की आईडी के उपर आप सारे मुकाबल लाइच दे सकते हैं चाह क्रिकेट हो फोटबॉल टैनिस हो पहरे डिपोईट करने पर आपको 20% का बोनस मिल रहा है प्लस 500 पर डिपोईट करते तो आपको 100 पी की फ्री बैट मिल रही है और यहां पर डिपोईट आप गूगल पर फोन पर पे टियम से बैंक ट्रांसफर से कर सकते हैं और सब्सक्राइब जो है 15 से 20 मिन के अंदर बैं पहले डिपोईट करने पर आपको 20% का बोनस यहां पर देखने हो मिल रहा है तो चलते हैं जब दो टीमों की बात करते हैं तो देखिए का यहां पर हैट टूएड मेंगर आप नजट डाले तो दो टीमों के बीच टोटल पांच मुकाबले खेले गए हैं हैं यहां पर और पांच में से तीन मुकाबले जहें वो नल्लाई रोयल किंग जीतते नज़राई है और दो मुकाबले जहें मधुरई पैंथर्स की टीम जीतते नज़राई है इस सीजन के अंदर 2023 के अंदर भी दोनों टीमों के बीच में एक मुकाबला हो चुका है मदुरे पैंथर्स वर्सिस नले रोयल किंग के बीच में जहाँ पर पहले बले बाजी करते हैं मदुरे पैंथर्स ने 126 रण मनाय थे और नले रोयल किंग ने 1394 गेंदों के अदर ही यहाँ पर 139 सरन मना कर मैच को जीता है छे विकिट से अपने नाम किया था और देखा जाए मैं अगर मैं रिकॉर्ड देखूं तो पिसे दो मुकाबलों से लगातार मद्रोई पेंथर्स को हरा रे चाहे 22 या फिर 23 यहां पर मगर अगर बात की कि जाए दों टीमें पहली बार समपी नेजिया मद्रोई पेंथर्स ने नेले रोयल किंग को हरा है तो देखिव जब भी यह दों टीमें खेलती है तो एक कॉंपेडिशन का महावल रहता एक जबरदस्त महाउल जो है वो देखना हो मिलता है तो मुझे लिएता है कि आज की इस मुकाबले भेवी नेले रोयल किंग और मध्रोई पैंथर्स के बीच में एक अच्छा खासा मुकाबला जो है वो देखना हो मिलेगा तो तयारी कर लिजेगा आज बड़ा ही जबरदस्त मुकाबला रहेगा यहाँ पर इस पिच के उपर तो आफसरों लोग तयार हो जाएगा बाकि हैड टू हैड में पल रहा जो है वो नेले रोयल किंग का भारी है और यहाँ पर हैड टू हैड में बड़ा क्लोज कॉल है और नेले रोयल किंग आगे है हैड टू है मुकाबला तरही हैं अगरに अगर बात की जाए रिशन परफॉझम की तो उस पर भी नजी डालिएगा है रिशन परफॉझमांस वी जवह तरीके से रहेगी यहाँ पर तो देखें कि कि पिछले पांच मुकाबले में अगर की जाए। तो यहाँ पर सरत्य पैंग में जील यह मश्री पलंबें हैं को यहां पर त्सजी के इनला तीसरे पाइदान पर कॉलिफाइए किया था मध्रोई पैंथर्स ने बात की जाए पिछले साथ मैचों के अंदर चार मुकाबले जीते हैं तीन मुकाबले रोयल किंग ने जीते हैं और पिछले पांच मुकाबलों में से मध्रोई पैंथर्स की टीम चार मुकाबले जीते ने जाये हैं तो मध्रोई पैंथर्स की जो बत्ती है इस सीजन के अंदर थोड़ा साथ पीछे से जली थी और पिछले चार मैचों को जीते हैं यहां पर कॉलिफाई किये था इस प्ले आफ के अंदर तो आप समझ गया होंग यहां पर दोन टीमों की रिसेंट प्रफॉर्मेस पॉइंस टेवल में अगर देखा जाए तो पांच जीत इस सीजन के अंदर नेले रॉयल किंग के पास है और चार जीत जो है मधरोई पैंथर्स के पास है तो यहां पर पर पल रहा जो है थोड़ा सा मधरोई पैंथर्स का भ पर रहा है है यह स्कोर 208 रहा है और लोगे स्कोर 24 रहा है वहीं मधरोई पैंथर्स की बात की जाए तो उनका जो वीनिंग परसंटेज है बिचल 10 मुकाबलों के अंदर वो भी 50 परसंट रहा है तो दोनों टीमें यहां पर विनिंग परसंटेज के मामले में बराबर पे र बाकि मधरोई 35 के पास भी एक अच्छी खासी बल्ले बाजी अब देखते हैं दोनों बल्ले बाजी जब टकराएगी तो क्या एक हाई स्कोरिंग मैच हमें देखनों मिलेगा या फिर जह वही एक तरफा जिसे कल एक तरफा मुकाबला जो है वो देखनों मिला था उसी दरी चीमों के आप बराबर हैं यहाँ पर तो आज बराबरी की ट्रेकर है और उमीद यहीं है यहाँ पर बनी रहे तो लाइक करिए का आप सबस्कार कर दिए चानल को यहाँ पर आजम बाइब बताएं कैप्टन वाइस केटिंग इसको बनाए बाइब बिल्कुल आगे चलते लाइचमर पिन कर दिया है उस लिंग को क्लिक करके वाइचमर मेसेज करिएगा और अपनी आईडी जो हो ले लिजेगा आज ही 500 रुपे डिपोईट करने पर आपको 100 रुपे की फ्री बैट जो हो मिलती है प्लस पहले डिपोईट करने पर आपको 20 परसंट का बोनस ही मिल रह है उस लिंग को क्लिक करके वाइचमर मेसेज करिएगा और अपनी आईडी जो हो ले लिजेगा यहां पर आप सारे मुकाबले जो हैं वो लाइफ दे सकते हैं और यहां पर टोटली एक्स्चेंज है लॉसकर मुक्सर कर सकते हैं ट्रेट कर सकते हैं डिपोईट आप गूगल लाइचमर पिन कर दिया है उस लिंक को क्लिक करके वाइचमर मेसेज करिएगा और अपनी आईडी जो हो ले लीजेगा स्कीन पर दिये वे नंबर पर भी वाइचमर मेसेज करके आप अपने आईडी जो हो ले सकते हैं यहां पर बात करते हैं पिच किस तरीके से रहेगी दे इसे देखा जाए में पेछ से सीजन के अंदर सलेंग स्माटन के पीछ पिछ स्मिनर गेंद बाजो काफी ब्दद करती थी मगर इस सीजन के अंदर ये जो पीछ है वो कहीं ये कहीं तेज गेंद बाजो को जादा मनत करते हैं नजर आई है तो सलीम स्पार्टन के पिछ गेंद बाजो के रिए काफी एंकूल रहती है यहाँ पर जो फॉस्ट इनिंग एवरेस स्कोर है 146 रहता है और सलीम के उपर इस सीजन के अंदर तेज गेंद बाजो ने काफी जादा विकेट चटकाए है बरस्पत स्पनर गेंद बाजो के मगर यहाँ पर इस ग्राउन पर जो अवराल रिकॉर्ड देखा जाए तो रन Check करने वाली टीम जो है वो ज्हारत तर मुकाबले जीत वहा है यहाँ पर हो सकता है टॉस जीतकर कफ्तान जो है वो चेज करना जाएं दूसरी टीम को कम से कम स्कोर पर रोकें और मुकाबले को अपने नाम किये जाए तो देखतेगे चेज करने में मझाए मदूरी पैंथर सोच है नेले रोयल किंग दोनों वो काफी बड़ी है अब देखते हैं कि कों सा कफ्तान जो है वो जीतते हैं यहाँ पर अरुमकारति जीतते हैं या पर सी हरी निशान जो है वो टॉस को जीत कर क्या करते है यहाँ बहुराल देखा जाए कि इंद बाजी के लिए काफिर इनकुल पिछ रहती है फर्स टीनियार्स को सच्छाली जरूर है ओर और बतारों मैं ओर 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 ओरॉल वहीं अगर बात की जाए यहां पर तेज गेंद बाजो को जादा बनत मलती है बरसपत इस्परनर गेंद बाजो के अगर बात की जाए इस ग्राउंड के स्टेट्स को अगर ओर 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 स्टेट्स देखेंगे तो पिछले सीजन का इस सीजन का तो टोटल 18 मुकाबले इस पिछ पे खेले गए है और पहले बल्ले बाजी करने वाल टीम जह वो 10 मुकाबले जीते नदर आई है चेज करने वाल टीम आठ मुकाबले जीती है और विनिंग परसंटेज की बात की जाए तो 60 परसंट विनिंग परसंटेज है पहले बल्ले बाजी करने टीम की है और वहीं चेज करने टीम का जो यहाँ पर परसंटेज है वो 40 परसंट है यहाँ पर वहाई फर्स इनिंग आप इसको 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 ठारा है हाइस टूटल 206 का है हाइस चेज 174 का है और लोईस डिफेंड जो है 173 का है आप यहां पर 170-199 तक बनते हों नजर आए हैं इस पीछ पे मगर ओवराल देखा जाए इस सीजन में जिया इस सीजन के अंदर जो नौ मुकाबले आठ मुकाबले खेले गए उस पे जरए नजर डाल दियेगा आप सो लोग यह देखिए फिटल नौ मुकाबले इस सीजन में खेले गए और कहीं न कहीं यहां पर पहले बल्ले बाजी करनल टीम जातर मुकाबले जीती है और वहीं पहले बल्ले बाजी करनल टीम का दबदबा जो है बना हुआ है तो यहां पर अगर देखा जाए तो बल्ले बाजी के लिए थोड़ सा अनकूल रग रही है मगर तेज गेंदबाज यहां पर चाहे रहेंगे इस पिछ के उपर समझ गया होंगा यहां पर इस सीजन के अंदर टीन पील दोहजर तेज के अंदर इस पिछ पे जो एवरे स्कोर है पहली पारी का 164 रन है और दूसरी पारी का 144 रन तो आप समझ सकते हैं कि कितनी अच्छा-खासा मुकाबला होगा एक अच्छे-खासी बलेबाजी होगी और एक अच्छे-खासे अच्छा-खासा रंस जहें बंते विन जनाएंगे इस पिछ के उपर और यहां से अगर बात की जाए तो ओवर्यू अगर देखेंगे तो इस पिछ पे यार बड़ा ही जब मज़े आएगा आज खेल में देखें मज़ा आएगा इस खेल में आज चलैंबात करते हैं यहांप अगर बात की जाए कि आस पडर सं परसेंटीड चट्कांतेagen नदरा है अगर मैं इस सीजन की बात करू to देखिए आगा पिछो यहांपर कुछ मुकालों में नौ मुकाबल यहां आपर 35 परसंट विक्टे तबर चटका और 25 परसंट विक्टे जहें स्पिनर जीम चटकाई है तो यहां पर सिजन में पिछ कुछ अलग ही बियेव उनको विकेड्य मिलें бाज शायर मगर यहाँ पर बल्ले बाजी भी काफी अन्कूल रही तो अगर फैंटेसी टीम बराने हैं तो दो तेज गेंद बास दो स्पिनर गेंद बास एक और राउंडर जो है अपनी टीम के अंदर रह सकते हैं यहाँ पर तो यह पिछ का सूर्थ यहाल बाकी आप सब्सक्राइब कर दिए चनल को और जुरते रहिए का हमारे साथ इस मुकाबले में मेरे साब से तो बढ़िया ठीम रहेगा बढ़िया ठीम रहेगी आज बढ़िया खेल जो है वो देखने हो मिलेगा बस आप से लोग स्ट्रीम को शेर कर दीजेगा चलों सब्सक्राइब कर दीजेगा और 3% लोग यह कह रहें तो आज फेवरेटिस लोगों की रहेगी वह रहेगी यह रहेंगी और मदुरेइगा लुग और प्रशन्टेज आप देखते हैं जो बहतर खेलेगा वही इस मुकाबले को जीतेगा और देखिए करो या मरो का मुकाबला है तो जो वी टीम आगर आज गलती करती है तो खामियाज़त यहां से टुर्नमेंट से बाहर होके चुकाना पड़ेगा यहां पर चलते हैं जरा प्ले कि था प्रदिशन किया है कि इस तरीके से दोनों टीमें यहां बहूं बहुत खेलते नद दराए हैं अगर उससे पहले आप सब लोग जो हैं वह कल्यान बुक के साथ जॉइन कर लीजएगा कल्यान बुक का लिक डिस्क्रिप्षण में है लाइचा अना पिन कर दिया है उस से कर सकते हैं remained transfer से कर सकते हैं वीड्रॉल आपको 15-20 प्रिंट के अंदर बैंक अंकाउंट के अंदर मिल जाता है कल्यान इंबुकर आप सब NagD projekt हो football टैनिस हो कोई भी मुकाबला हो आप सारे मुखाबले लाइद सकते हैं कल्यान बूक के ऊपर टोटली एक्षे लॉज़कर बॉकस टेज़ कर सकते हैं और साथा सत में अगर आज ही जी है अगर अपनी ID लेते हैं और 500 रुपे लेते हैं तो आपको 100 रुपे की Free bet मिलती है प्लस इसके साथ साथ अगर आप माले बॉट करते हैं आप सुझतों लोग तो आपको 20 प्रशंट का वाट्सप मेसेज करिएगा और अपनी आईडी ले लिएगा जान रखेगा मिनिमम डिपोजिट सिर्फ 100 रपेका और मिनमम विड्रॉल भी सिर्फ 100 रपेका है और स्क्रीन पर दिये वे नंबर पर भी आप वाट्सप मेसेज करके जो है आईडी लिसकते हैं तो लिंक जो है व स्टिम केंदर है पिछला मुकाबला जो खेला एक क sellers मुकाबला था क्या ला जबाव गेंद बाजी हुई थी और कहीं मदुरै पैंफर से तरफ से चार रंड से ITT की टीम को हराया था जहां पर 160 रंडिफेंड किये थे मद्रोई पैंथर्स की टीम ने जरूरी मुकाबला था अगर हार जाते तो कहीं न कहीं टूनामेंट से बाहर हो जाते तो यहां से मद्रोई पैंथर्स जो है बल्लेबात जी की थी अगर बात करूं यहां पर एस लोग सुरेश लोकोईश्वर कीजिए आएगा हरी रूकेशन नहीं सुरेश लोकेश वर इंका नाम है विकट कीपर बल्लेबाज है पहले मुकाबले में 10 गेंद में तीन मुकाबलों से मैं कहूँ तीस प्लस स्कोर तीन बार बनाते हों नजर आए हैं इस टूनेमेंट के अंदर लगा तार बल्लेबाजी में इंप्रूव कर रहे हैं पहला मुकाबला खराब गया था मगर तीस से तीन मुकाबलों में लगातार 32, 49, 44 रन बनाते नज़र आए हैं ऐसर बल्लेबाज टीम में खेलते हैं ऐसर विकलिगेबर बल्लेबाज आप इनको फेंटेसी टीम में रह सते हैं उपनिंग करने आते हैं सीहारी निशां के साथ दूसरे बल्लेबाज यहां पर है ढरे भालेबाज का तान है मधूरअ पैंसर के इनकी बल्लेबाजी भी काफी ठीक ठाक रही है इसаша के अंदर साथ मुकाबले में दोनों बल्लेबाजों ने ताबर तोड़ बल्लेबाजी की ती स्टार्ट काफ़े अच्छा दिया था मुझे ताए आज भी निगाएं जी हां आज भी निगाएं कहीं ने कहीं यहां पर एश लोकेशोर और सी हरी निशांत के उपर होगी की मजबूत एवरेज जो है वो कहीं ने कहीं 24 का तो ऐजब बल्लेबाज टीम में खेल रहे है और अपनी टीम के लिए रन बना रहा है यहां बात की जाए तो यहां पर एजब बल्लेबाज यहां पर इस टूनिमेंट में खेलते हैं नमबर तीन पर आते हैं पिछले मुकाबले में वी दित्ते की तो बता दिया भाई क्यों वो टीम के अंदर खेल रहे हैं और किस क्यों हो बलेबाजी कर रहे है पहले मुकाबले में 13 गेंदों में 8 फन Hehin और आ आज भी टीम में रखना चाहिए कि नहीं यह भी सोच कर विचार रहे कि प्छले मुकाबले ना आ गए क्या पता इस मुकाबले फ्लॉप हो जाए कि यहां पर हमने हरी लोकेशवर को विकेट कीपर बल्लेबाज और हरी निशांत को बल्लेबाज रख लिए वैसे तो विए दि ठीक ठाक करिए 15-20 रन 15-20 रन मनाते हों नजर आए अपने टीम के लिए मगर बात की जाए तो गेंद बाजी भी इंडर अच्छी करिए इनका जो एकॉनमी है वो छे दशना दो शून ने का है साथ मैचों में चार विकेट चटका है मगर एजा और राउंडर की भूमिका मे अगर स्वापनिल सिंग नंबर 4 पर आकर एजा ऑल राउंडर की भूमिका निभा रहा रहे हैं तो यहां पर आप सौपनिल सिंग को रसकते हैं एजा बलेबाज की करते हैं तेज खेल लेते हैं प्रिछले मुकाबलों के अगर बात की जाए तो 19 गेंद में 25 रन 7 गेंद में चार विकेट चटका चुके हैं एकॉनमी जो है वो च्छे दशना दो शून ने की है और यहां पर पिछले मुकालम में प्रेशर सुचोशन में आके कुछ बढ़िया ओवर किये थे पंद्रवे सूलवा ओवर जो हो काफी बढ़िया किया तो आप नंबर चार वाले बलेबास स इस सीजन के अंदर सर्फ एक ही पारी इनके बढ़िया लगी थी उसके बाद इनकी पारी जो हो तो इसे धीरी चल रही है 17 गेंदों में 19 रन, 7 गेंदों में 9 रन, 9 गेंदों में 11 रन मनाते नजराय थे पिछले में मुकाबले में साथ मैचों में 121 रन मना चुके हैं जक्तीशन, कौशिक और स्ट्राइक रिट जो है 17 का है और गेंदबाजी की बात की जाए तो तीन मुकाबलों में सिर्फ एक में चिटका है एकॉनमी जो है वो आर्ड़ शनल पांशून ने का है तो जादा गेंदबाजी ये करते नहीं फोकस जो है इनका बलेबाजी पर है मेरे इस साथ से अगर देखा जाए तो जक्तीशन, कौशिक नबर 4 पर आ जाए तो सौपनिल सिंग्ग नंबर 5 पर खेल कर तीम का स्कोर ये हैं तो यह है नमबर 5 के बलेबाज जक्तीशन, कौशिक एजब बले बाज आप टीम में रहते यहां में ठीकाव बलेबाज माना सकते हैं इसे भी मौकव मिना दे नहीं है यहां पर कहीं न कहीं आर्श श्री अभिशेक तो यहां पर श्री अभिशेक को ऐसा बलेबाज रख सकते हैं बाकी रहने दीजे यहां पर बलेबाजी उतनी कुछ खास है नहीं यहां पर उतनी कुछ खास बलेबाजी करते नहीं है यहां पर अब देखते हैं आज क्या होता है इस मुकाबले में यहाँ पर बाकी तो मेरे साथ श्री अभिशेग की जगा आप जक्तिशन कौशिक रख लीजेगा वो ताबर तो बल्लेबाजी भी कर लेते हैं अगर उपपर आए बल्लेबाजी करने के लिए तो 30-35 रन मना देंगे यहाँ पर तो तो 2016 में का आखरी TNPL खेला था नोने अपने दो मैंचे में पांच रन मनाये थे और गेंदबाजी के अगर बात करूं तो गेंदबाजी उस सीजन में नोने करी निशी टीन टीन पिल के लिए नमबर साथ के बल्लेबाज रखा है तो मेरे साब से यार यहाँ पर हो सकता है कि तो यहाँ पर देखते हैं किसको रखा जाएगा में पसा हमुँन टीम जीतने के बाद सेमिलाम vista खती है तो ये हैं नंबर साथ के बलेबास अब चलेंगे जरा गेंद बाजी की तरफ ज выступ जिहां गेंद बाजी की तरफ बढ़ेंगे जहां पर काफ़े बड़ेंगे गेंद बाज है पुर्गे नश्विन है गुर्जा प्रीज सिंग है पी सर्वणन है आजे कृष्टन इस टीम के अंदर है और साथ में इंपक्ट प्लेयर की बात करेंगे इंपक्ट प्लेयर जो है वो कौन से यहां पर रख सकते हैं तो लाइक करिएगा आप सो लोग सब्सक्राइब कर दिये से बैंक ट्रांसफर से कर सकते हैं और विड्रॉल आपको 15-20 मिनिट के अंदर आपके बैंक अकाउंट के अंदर मिल जाता है कल्यान बुक की आईडी के उपर आप सारे मुकाबला लाइज दे सकते हैं आप स्क्रीन पर दिये वे नंबर पर बटसे मेसेज कर सकते हैं तो लि आइडया आप लीड्यू आप जुआ सकते हैं जालता करने प्लस यहां पर 1000 और सब्सकूंट का वॉनस परता सब्सक्राइब बात को और जीती गाया कलैन्बुक के उपर वहीं अगर बात की जाए चले गेंद बाजी की तरफ बढ़ते हैं तो सबस्पराइब नाम आता है गेंद बाजी लिए यहां पर मुर्ग नश्विन क्या जवाब गेंद बाजी की ते पिछले मुकाबले में साथ मैचों में साथ विकेट निकाले हैं इस टूरन्मेंट के अंदर चाहब वो 3 विट हो, चाहब वो 1 विट हो 4 विकिट हो, चाहरा विकिट या 5 विकिट शाएद इस पिछ की उपर मॉर्गन अश्वीन ने ली है तो as a spinner gain下 given app आप मॉर्गन अश्वीन को अपने टीम में रख लीजेगा वहीं अगर दूसरे गेंदबाज की बात की जाये जी है दूसरे यहाँ पर यह एहम गेंदबाज है वो है गुर्जा प्रीस सिंग गुर्जा प्रीस सिंग भी काफी लाजवाब गेंदबाजी कर रहे है भाई इनको रोके रुक नहीं रहे है पहले मुकाबले में उनको विकेट नहीं मिला उसके बाद अगर में उनके छे मुकाबले देखूं तो कभी तीन विकेट, कभी तीन विकेट, फिर एक विकेट, फिर दो विकेट, फिर दो विकेट, फिर दो विकेट, साथ मैचों में तेरह विकेट शटका चुके हैं गुर्जापरीत गुर्जपनीत सिंग बाइहाथ के तेज गेंदबाज है एकॉनमी काफी जबरदस्त है 6-6-5-8 का एकॉनमी है और वो आखरी और मत भूलिएगा ITT के खिलाफ जहाँ पर उन्होंने रन बचाए थे अखरी ओवर कर रहा है तो गुर्जापरीत सिंग और क्या मैच निका तो पिछले 3 मैचों में 6 विकेट चटका चुके है गुर्जापरीत सिंग को अपना वाइस कैप्टन भी आप रसकते हैं कहीने के गेंदबाज ही जह है इनकी काफी बढ़िया रही है तो यहाँ पर 7 मैचों में 13 विकेट चटका है गुर्जापरीत सिंग ने इनको में फेंटेसी टीम में रख लीजेगा प्लस मुर्गन अश्विन को में टीम में रख लीजेगा लेक्स पिनर गेंदबाज स्सक्रेच्ष की एफ क्रिकिट गाउंड के उपर मुर्गा नरश्विन की गेंदबाजी जहां वो काफी बढ़िया रहती है यहाँपर ये चुनेमेंट सिर्फ पांची मुकाबले खेल पाएं मगर अगर बल्ले से बात की जाए तो तीन मैचों में 36 रन मनाए है स्ट्राइक जेक से 64 का है आवरेज जह हो 36 का जब जब बल्ले बल्ले बाजी करने मोखा मिलता है तो पी के सर्वरन जो हैं वो ताबरतोर बल्ले बाजी करते हैं मगर एज़ा गेंदबाज टीम के अंदर खेलते नज़ आते हैं गेंदबाजी परफर्मस ठीक है मगर सोड़ सा एकॉनमी सोड़ ज़ादा है गेंदबाज इनको भी की विकेट काफी मिले है चार मैचों में आठ विकेट ये भी चटका चुके है पहले मुकाबले में चार विकेट दूसरे मुकाबले में दो विकेट नहीं मिला पिछले मुकाबले में अजे कृष्णन काफी महंगे साबित हुए थे अगले यहाँ पर इंपेक्ट लाड़ी है बालू सूरिया इस पिरल गेंदबाज टीम में खेलते हैं तीन मैचों में एक विकेट मिला है इनको एकॉनमी जहां वह नौका है तो बालू सूरिया को आप रहने दीजिए बालू सूरिया जो है वो नुकसान पहुचा दें आपकी टीम के लिए तो यह हो सकती है यहाँ पर मदर्वे पैंथर्स की टीम एस लोकेश्वर हरी निशांत जक्तिशन कौशिक यहाँ पर एंटोरियो शुबकिशनन स्वापनिल सेंग इस टीम में है के दिपेन लिंगेश या फिर जो है यहाँ पर बालू सूरिया रखा जाएगा यहाँ टीम के अंदर और या फिर एस अभी शेख जियां के दिपेन लिंगेश की जगापे एस अभी शेख खेलतर दा सकते हैं यहाँ पर साथे मुर्गन अश्विन हैं भी यह दित्ते हैं पी सर्वरन है कुछी समय बाद मुकाबला जो है वह शुरू हो जाएगा और यहां से अगर बात की जाए तो मुकाबला जो है सूपर से खेलते हैं आपके लाक करिए का सबस्क्राइब कर दिए चानल को देखे क्लें बूक पर जोड़ना बेका तोह यहां पर $100 $0 करका है और कि अभी जा आपको 60 रोपे की फ्रीड मिल रहे हैं तो स्कीन पर दिये विए नंबर पर वाट्समिस करके आइडी ले लिजेगा था क्लिक कशलते है आप नेल रोयल किंग की चले यहांप नेल रोयल की टीम के अंदर है एंस हरीश है लखमेश शूरे प्रकाश है टी वीरा मनी इस टीम के अंदर है महान परशांद इस टीम के अंदर है संदीप वारियर है एम पेब मौन्जी जहें वह स्टीम के अंदर ये टीम ने साथ मैचों में कम से कम पांच मुकाबले जीते हैं सिर्फ दो ही मुकाबले हारते वे नजर आई थी कहीं नहीं नहीं रॉयल किंग की टीम उलता कि ये टीम जहें मुझे काफी बड़ीया नजर आई है आज भी देख गए मगर तब भी 115 गेंदों में 135 रन मनाकर आठ विकेट से उस मुकाबले को आपने नाम किया था बल्लेबाजी के अगर बात कीज़ें तो अरुन कार्तिक जी यां अरुन कार्तिक और लखमेश शुरे प्रकाश जो है वो ओपन करते हैं नमबर 3 पर खेलते हैं अजितेश गुरु स्वामी को नमबर 3 पर खेलना चाहिए जब जब मौका मिलता है ताबर तोड बल्ले बाजी करते हैं और टीम का स्कोर आगे लेके जाते हैं यहां पर तो मेरे हिसाब सब भाईया खेलना तो बढ़िया चाहिए यहां पर जीतेश गुरु स्वामी को मगर ओपनिंग करने आते हैं अरुन कार्तिक और लखमे शुरे प्रकाश अरुन कार्तिक के बात की जाए इस टूनमेंट में एक स्टक लगा चुके हैं शुरुवात के जो चार मुकाबले थे उनमें 36 रन मनाये थे जो अगले जो पिछले तीन मैचे घटे हैं उनका स्कोर बताऊंगा 61 गे जेगा टीन पील का बहुत सारा एक्स्पीरेंस इंके पास है जब जब बल्ले बाजी करने आते हैं ताबर तोड़ बल्ले बाजी जह हो करना पसंद करते हैं तो मेरे इसाब से तो आज भी अरुन कार्तिक जह हैं वो काफी बहतर प्रदर्शन जह हो करतना जराएंगे तो अ आज भी अपनी टीम के अंदर रखीगा मेरे असाब से अच्छे खासर मनाएंगे इस ट्रूमेंट के अंदर साथ मैचिस के अंदर एक सो बानवे रन बना चुके हैं अरुन कार्तिक यहां पर और स्ट्राइक देखिए 163 का है एवरेज 32 का मतलब यह आते ही गेंद बाजों मनाए थे मगर यह नीचे ही बल्लेबाजी करते हैं देखिए इनके अच्छी बात यह है कि लख में शुरू प्रकाश किए कि यह नीची आकर भी मिड्रॉडर में भी नंबर चार हो नंबर पांच और नंबर च्छे हो वहां पर भी आकर ताबर तोल बल्लेबाजी कर सकते है चार मुकाबलों में पैसाटर मनाए हैं मकर इनका भी स्ट्राइक रेट जो है 178 का है एवरेज जो वह 22 का है और देखा जाए चार मुकाबलों में इनकी बल्लेबाजी इस प्रकार रही है नौ मैचों में दस नौ गेंदों में दस रन चौधा गेंदों में तेरे रन जहांपर सली स्पार्टर रन खिलाफ ताबर तरन रन मराया उसके बार शूने रन मराया तीसरे मुकाबले में और चौते मुकाबले में पिछले मुकाबले में तेरा गेंदों में बाईस रन मना तो यह हो गई बापनिंग की बात अब आते हैं मेन हीरो के तरफ जी आ अगर नेले रोयल किंग के कोई हीरो रहे तो वह रहे जी जी तेश जब जब मौकर मिलता है टीम के लिए रन बनाए एक्षा तक लगा चुके हैं इस टूनमेंट के अंदर पारी आगर देखेंगे तो ज बैशते कवी पांच प्याते कमि न मभर चे अटे नमर्ट पैने यह तो यहां पर अर्शा तक भी लगाए तो यहां पर नमबर तीन के पूजिशन है अगर उने यह नंबर तीन की मृजिशन है तो इस बले बास को टीम से बाहर मत रखिए गा बहाई यह बलेबाज ने सब्सक्राइबर नाटन जिते चूनाम अगर अगले बल्यबाज यहाँ पर है निदिश राजगोपाल निदिश राजगोपाल तीन मुकाबले खेले आए हैं बलेबाजी में इंप्रूव्मेंट है एक 166 रन जी आम अकुरी है यहां पर 9 मैचों में 90 रन मनाए है इस्ट्राइट जो है 166 का है अब लख में शूरे प्रकाश को नहीं रख रहे हैं निदिश एस राजगोपाल तो राजगोपाल को अपनी टीम में रख लीजएगा भाई मेरे हिसाब से तो यह काफी रन मिनाएगा और पिछले मुकाबले में 25 पैंते समनाए थे पांच मैंचों में शी रेन श्ट्राइक रेट जाएग सचौबश का है प्शे तीन पारियों के अंदर देखेंगे तो पंदरा सोला अठारा वीच छब्वीस रन मनाते हैं चीम के अंदर तो नमबर पांच पर को रख लीजिए का बले बाजी जिए गा बले बाजी जह है ऊपर ही करते हैं नमबर छे पर आते हैं राम सिंग सोनुयादव जियां राम सिंग सोनुयादव को ऐसा All Raunder तीम में रख लीजेगा पांच मैचों में 98 रन आये हैं राम सिंग सोनुयादव ने स्ट्राइक रेट जो है 125 का है एवरेज जो है वो 20 का है और जब जब मौका मिलता है ताप रतोड़ बल्ले बाजी करते हैं 16 गेंदों में 20 रन 32 गेंदों में 35 रन 4 गेंदों में 8 रन 17 गेंदों 22 रन 5 मैचों में 98 रिंड बाजी का है एवरिज वो 20 का है गेंद बाजी की बात की जाहे तो 7 मुकाबलों में 6 वी के चटकाएं economy जिह है वो 7.5 दो कर रहा है तो as a all-rounder जो है राम सिंग सोनु यादव को रख लिजेगा नमबर चाब नमबर 5 पर भी आसकते हैं नमबर 6 पर भी आसकते हैं नमबर 7 पर भी बल्ले बाजी करने के लिए आसकते हैं आप अगले बल्ले बाज अगले यहां पर 7 नमबर बल्ले बाज है टी वीरा मनी की बात की जाए पिछले मुकाबले में इनको टीम में रख़ा गया था कि चलो भाई । लेखक फेशी है और इन्न अरीश रीच की रसकता हूं राम सिंग से अन्यादर प्लस एन्याश हरीश को भी रख लीजेगा यहां पर रॉन अंडर जब बल्लेबाजी का मौका मिला दुरन भी बनाये उन्होंने एक बल्लेबाजी करने का मौका मिला था अगर बात करते हैं अगले बल्लेबाज की तरफ बढ़ते हैं अगले गेंदबाजी शुरू हो चुकी है अगर उससे पहले आप सम लोग जी हाँ उससे पहले आप सम लोग जह है बिलकुल यार कलयान बुक के साथ जॉइन करते रहीएगा लिंक है डिस्क्रिफ्शन में लाइचा में पिन कर दिया है उससे लिंक को क्लिक करके वाट्सब मेसिज करिएगा और अपनी आइडी जह व बोनस मिलता है मालीजी हजार डिपोइट करेंगे वह दोसुर रुपे का बोनस मिलेगा प्लस अगर मालीजी आप 500 रुपे करते तो आपको 100 रुपे का साथ लिंक है डिस्क्रिप्शन में लाइच में पिन कर दिया है उसलिगों करके आईडी लीजिएगा वर्टस मेसेज करेगा अपनी लीजिएगा खेलिए और जीतिये साथ मुकाबलों में सिर्फ दो ही विकेड मिले है एकॉनमी जो है वो साथ दशनलों आठ एक का है और पिछले स्थेतीन मैचों के अंदर ही दो विकेड शिटकाते में नजर आए है मेरे इसाथ संदीव वार्यर का ये सीजन कुछ खास गया नहीं है मुझता कि आज का मुकाबला भी कुछ खास रहे का नहीं क्या रहे तेज गेंद बाज जो है वो टीम के अंदर खेलते हैं ये नई गेंद के साथ गेंद बाजी करते हैं मगर नई गेंद के साथ इनकी गेंद बाजी जो है बलेबाजों ने समल के खेला है और इनके खिलाफ रन भी बनाए हैं तो मेरे जाब से तो रहने ही दीजिए रसंदीव वार्यर को अकर एक बड़े खिलाडी मानकर अगर रखेंगे कि बाई बिग मैच प्लेयर हैं क्या प अगले गेंद बाज यहां पर आते हैं मोहन परशांद इनका पूरा नाम है बड़्या गेंद बाजी कर रहा है लफ्ट आम और फ्डॉड़ plag är गेंद बाज है अगर बात की जा तो गेंद बाजी में हम यहाँ पर आर्लंडर रामसी सोनुजादों को रख सकते हैं लिग अगर उनके बाद जाद में एम पेमोंजी तेज गेंद बाज और लेफ्ट आम और्टोस प्रिनर गेंदबाज यहां पर एस मोहन परशांद को रशते हैं गेंदबाजी के लिए साथ मैचों में 6 विकेट शटकाएं हैं इन्होंने और पिछले तीन मैचों में 3 विकेट निकाल चुके हैं सब्सक्राइब नहीं रख रहे तो इसमें लक्ष भी है लक्ष जैन भी है साथ में लक्ष जैन की अगर मैं बात करूं तो गेंद बाजी में लक्ष जैन का भी कुछ पढ़ला वैसा ही है साथ मैचों में छेवकेश जटका है इनकी और वहीं मुहून पर शांत की भी अगर देखेंगे एकॉनमी तो इनकी इकॉनि भी वही आर्द साथ जो है यहां पर आर्द सूने चे के तो यहां पर लक्ष जैन को सत्ने मगर लक्ष जैन की प्रॉब्लम यह है कि पिछले तीन प्रचह में सिर्फ 2 विकत्ष ट्का एंड यहां पर किसको रहना सब्सक्राइब करने के लिए तो यहाँ पर यहां पर यह बात हो गई नेले रोयल किंग की टीम जह वो किस तरीके से रहने वाली है टीम की पूरी इंफ्रमेशन दे दी है और यह संडे को मैच नहीं है क्या टीन फिल का संडे को नहीं मिस्टर गॉतम बढ़ेंगे यहां पर बताएंगे टॉस किसी ने जीता है उससे पहले चैनल सब्सक्राइब कर दीजेगा स्ट्रीम को लाइक कर दीजेगा टी एन पी एल का अलिमिनेटर मुकाबला है जो भी टीम जीतेगी वो आगे जाएगी और जो भी टीम हा रहेगी वो सीधा घर जाएगी तो यहां पर बता देंगे आपको टॉस हो चुका है इस मुकाबले में बादुराई पैंथर्स है बंद टॉस डिसाइडिट टू बोल फर्स्ट तो मदुराई पैंथर की टीम ने आज टॉस को जीत लिया है और पहले गेंद बाजी करने का ने लिया है यह अच्छी च्वाइस है मगर सलीन स्पार्टन की फिच जो है हमोमन देखा जाए तो बले बाजी के लिए काफी अनकूल रही है तो यहां पर एक अच्छ सब्सक्राइब कर दीजेगा चलिए बढ़ते हैं इस मुकाबले के पूरे इंफ्रमिशन जो है मैं आपको दे देता हूं तो यहां बता देए आपको की टॉस हो चुका है इस मुकाबले में मद्रोई पैंथर्स ने टॉस को जीता है पहले गेंद बाजी करने निनलिया है निल्ले रोयल किंग की टीम कर रही है पहले बले बाजी और मद्रोई पैंथर्स टीम कर रही है गेंद बाजी है पहला इलिमिनेटर मुकाबला है जो भी टीम यहां पर जीतेगी वो आगे जो जो भी टीम हारेगी वो घर जाएगी जो भी टीम यहाँ पर जीती हो वो खेलेगी Dindigal Dragons है वहाँ पर जो जीतेगा वो भीड़ेगा फाइनल में जाके Lyka Kawai Kings कीजार में के लाइका कोई किंग जो है पहली टीम बन चुकी है TNPL 2023 की फाइनल पहुचने वाली हो जाएगी तो कौन से होगी वो टीम बताएंगे आपको मंगर उससे पहले लाइक करिए सब्सक्राइब कर दिये चानल को इंजॉय करिए इस मुकाबले को तो सी इतली आए मदरोई किंग पहले कर रहा है बल्लेबाद जी तो इनकी पहले प्लेइंग लाइंग के बारे में बात करेंगे तो इस टीम के अंदर जो है अरुनकार्तिक इस टीम के अंदर है लखमेश शूरे प्रकास इस टीम के अंदर है जी अजितेश इस टीम के अंदर है रितिक इशोरं जो है इस टीम के अंदर है निदिश राजगोपाल जो है वो इस टीम के अंदर है राम सिंग सोनु यादव इस टीम के अंदर है एन्नेस हरीष इस टीम के अंदर है एम पेमौंजी इस टीम के अंदर है एस मोहन परशांत इस टीम के अंदर है संदीप वारियर जो है वो इस टीम के दर हैं साथ में बात की जाए पी सुधिरन भी सुगिंद्रन भी इस टीम केंदर अब इहां पर अगर बात की जाए तो इस टीम केंदर लक्ष जैन भी नहीं है गखाभ अगशिन, पाल जो है वो लक्ष जैन की जगा पे खेल रहे हैं और वहीं अगर बात की जाए टी वीरामनी की जगा पे पी सुगहिंधरन जो है वो इस टीम के अंदर खेल रहे हैं तो यह तीम से एक बार फिर से सुन लीजेगा अरुनकार्तिक लकमेश शूरे प्रकाश ओपन करेंगे न निदिश राजगोपाल नमबर पाच पे होंगे रितिक इशुरन नमबर छे पे होंगे राम सिंग सोनु यादव और नमबर साथ पे हो सकता है एनने सरीश या फिर पी सुगहिंदरन जो हैं वो टीम के अंदर खेल रहे हैं लक्ष जैन और टी वीरामनी जो हैं वो टीम के इंदर नहीं खेल रहे हैं इंपक्ट प्लेयर की बात की जाए तो देखिए रोयल किंग के इंपक्ट प्लेयर है वह है एस लक्ष जैन एस अरुन कुमार लक्षमी ननायन विगनेश और इमनुल चेरन जहां उस टीम के अंदर तो हो सकता है नेले की टीम जहां इंपक्ट प शुरेश लोकेश्वर, भी स्टीम के अंदर है। जगतीशन कौसिक इस टीम के अंदर हैं, सौपनिल सिंग इस टीम के अंदर हैं, एश्री अभिशेक इस टीम के अंदर हैं, पीके सरवरन हैं, मुर्गन अश्विन हैं, गोर्जा प्रेस सिंग हैं, और अजे कृष्णन जो हैं वो इस टीम के अंदर हैं, तो एंटन यहां पर शुबकेशन जो है वो टीम के अंदर नहीं है और के दिपेन लिंगेश भी टीम के अंदर नहीं है तो इनकी जगा पर आज मौका मिला है एंटोनियो शुबकेशन की जगा पर मौका मिला है यहाँ पर क्रिस जैन को और वहीं अगर बात की जाए तो यहाँ पर शिरी अभीशे खेल रहे हैं के दिपेन लिंगेश की जगा पर तो के दिपेन लिंगेश भी नहीं है और साथ में एंटोनियों सुबिकेशन भी नहीं है बाकि अल्मोस्ट प्लेयर जो हैं वह सारे सेम ही है एक बाद फिर से बैटिंग और समाल लीजेगा सी अरी निशान्त और सुरेश लोके स्वामी का भी लग रहा है आज कुछ करा है अजितेश गुरु स्वामी को भी शायद खिला है कि नहीं सीरी निशान्त सुरेश लोकेश्वर ओपन करेंगे क्रिश जैन जो है वो टीम के अंदर है वी एदित्ते हैं जैक्तिशन कौशे के सॉपनल सिंग है श्री अभिशेग है पीके सर्वननन और मुर्गा नर्श्विन है गुजीत पीस सिंग और अजे कृष्णन जो है वस्टीम के अंदर है जी हां यहां पर तो यह टीम है श्री निशान्त और शुरेश लोकेश्वर ओपन करेंगे नंबर तीन पे क्रिश जैन नंबर चार नंबर चार पे केल रहे हैं बागी गेंदबाजी की करम जो है वो रहेगी यहां पर पीके सर्वनन मुर्गन अश्विन गुर्जा प्रिस सिंग और अजे क्रिश्टन के ऊपर रहेगी बागी इंपक्ट पे रहे हैं बालु सूरिया कार्तिक एस रहुल देव के दिपेइन लिंगेज तो हो सकता है कि मदुरही पैंथर्स की टीम जो है एक बलेबाज को एड़करी चेस करने टाइम पे तो समझ गया होंगे यह प्लेइंग इलावन आपकी दोनों टीमों की लाइक करिएगा सब्सक्राइब कर दिये चैनल को और इंचॉय करिएगा इस मुकाबले को मुकाबला काफी बढ़िया है काफी बढ़िया होने की उमीद रहेगी मुकाबले में तो चीमों की प्लेइंग लाउन बता चुका हूँगा आपको यहाँ पर चलेंगे जरा पिच की बात करेंगे कि पिच किस तरीके से रहने वाली है आज के इस मुकाबले में आपको पता ही है कि यहाँ प पर तेज गेंदबाजों का बोल बाला नजर आया है गेंदबाज जो हैं SCF क्रिकेट ग्राउंड के उपर थोड़ा हावी रहे हैं इस सीजन के उपर क्योंकि नौ मुकाबले इस सीजन में खेले गए हैं और इनौ मुकाबलों के अंदर SCF क्रिकेट ग्राउंड के उपर अच्छा खासा हाई स्कोरिंग मुकाबला जो है वो देखने हो मिल सकता है यहां पर तेज गेंद बाजी कर रहे हैं प्लस बल्लेबाजी के लिए काफी अनकूल पिछ रही है इस सीजन के अंदर जो एवरेश स्कोर रहा है वो 162 का रहा है और यहां पर अगर देखा जाए जा प्लस अगर देखा जाए तो इस पच्छ में लोए स्कोर की बात की जाए तो एक्सो एक्स तालीस रण भी डिफेंड होते हैं नजर आए जी आए 141 रन भी डिफेंड होते नजरा है मदुरोई पैंथर्स ने ही इसी पिछ के ऊपर 141 रन जो है वो डिफेंड किये थे चैपक सूपर गीलीज की सामने अगर बात की जाए हाइस चेज की तो यहाँ पर 174 रन जो है वो हाइस चेज रहा है और हाइस टोटल 206 कर रहा है और चाहूंगा वही जो है इस मुकाबले को जीते हैं यहां पर यहां पर 50% विक्टे जो है वो तेज गेंद बाज चटकाते हैं नदर आए मगर मैं इस सीजन की बात करूं इस सीजन के जो तो नौ मैंच होंग नौ मैंच वी घटनाओं पे देखूं तो यहां पर 55% विक्ट जो है वो 30% विक्टे जो है श्यूंज स्टी गेंद बाजब अच्छे गेंद बाजी करते है बाकीव हाँ यह और अच्छे गेंद बाजी करते नदर नदर बलब्याज इन बनाएंगे बले बाद इस पिछ के उपर तो ये बात हो गई पिछकी यहाँ पर आसो लाइक करिए सब्सक्राइब करिए और कल्यान बुक के साथ जॉइन करते रहेगा लिंक है डिस्क्रिप्शन में लैचमर पिन कर दिया है उससे लिंक को क्लिक करके हमारी टीम रहेगे नेलाई रोयल किंग को सपोर्ट करेंगे उमीद करेंगे नेलाई रोयल किंग को यहां से इस मुकाबले को जीते तो बात करते हैं लिए यहां पर सबसे पहले नाम आता है एस लोकेश्वर एस लोकेश्वर को आप रसतने हैं टीम के अंदर जिए जब किट कीपर कफ्तान मदो कीश्वर के सी लोकेश्वर एसोपनियल निशान को टीम में रख लिएगा एस लोकेश्वर कीश्वर को दिया आते हैं साथ में जगतीशन कौशिक यहाँ पर एस लोकेश्वर, सीहरी निशान, जगतीशन कौशिक और सौपनिल सिंग और राउंडर रहेंगे यहाँ पर राउंडर की होगा जगतीशन कौशिक और सौपनिल सिंग रहेंगे साथ में अजे क्रिश्विन को भी रचाते हैं पी सरवनन गुजप्र सिंग और अजे क्रिश्विन को अब टीम के अंदर रचाते हैं और आप पर खिरारी हो गए एस लोकेश्वर सीरी निशान्त चक्तिशन कौशिक स्वापनिल सिंग साथ में अजे क्रिश्टन गुर्जाप्रीज सिंग और यहां पर मुर्गर नश्विन को भी टीम के अंदर आप रख सकते हैं वहीं अगर बात की जाए मध्रोई पैमकरियन लाई रो बाजी के लिए एंप एमपैमौन जी जी यहां एम पैमौन जी बड़िया चॉइस रहेंगे पैमौन जी जी हैं वह काफी बढ़िया गेंदबाजी कर रहे हैं अगर मैं इसमें एक बल्ले बाज और एड्ड कर लू तो निदिश एस राजगोपाल को ऐसे बल्ले बाज अब जितेश गुरु स्वामी जो है वो काफी बड़िया बलेबाजी कर रहा है इनको रख लेंगे उपकफ्तान के लिए में सबस्वापनिल सिंग काफी एच्छी चोईस रहेंगे सब्सक्राइब करेंगे यहां पर तो यह बात होगी फैंटसी की बागे लाइक करिएगा सब्सक् करिएगा इंज्वाइब करिएगा इस मुकाबले को तो देखते हैं यहां से मुकाबला जो है वो किस तरीके से बढ़ता है टॉस जीता है आप भाई आपको बदलता है कौन विन करेगा बाई मैंने लिए रोयल किंग के साथ हूं मैं चाहूंगा कि नहीं रोयल किंग जिए जो आगे पहुंचे प्रत्रशन जो है वो काफी अच्छा रहा है बागे जो लोग अभी जुड़े हैं उनका एक बार फिर से प्लेइंग 11 जो हो दिखा देते हैं बता देते हैं कि इस तरीके की प्लेइंग 11 रहेगी आज के इस मुकाबले में दोनों टीमों को जुड़ता जीते हैं वह आगे जाएगी जो भी टीम हारेगी वह घर जाएगी और जो भी टीम यहां पर जीत Dia de bolaान से वहां पर यहां बीड़े का फाइनल में जाका को मुका लकाश्व कालि जो है भिच पह accommod जो है वो तूट जाएगा और वो टूनमेंट से बाहर हो जाएगी तो कौन से होगी वो टीम बताएंगे आपको मंगर उससे पहले लाइक करिए सब्सक्राइब कर दिये चानल को इंजॉय करिए इस मुकाबले को तो चलते हैं पहले गेंद बाजी करने निंड़ने चलते हैं प्लेइंग 11 के तरह बात करेंगे दोन टीमों की प्लेइंग 11 की चल्ब करिए सब्सक्राइब स्ट्रीम करिया लाइक इंजॉय करिए इस मुकाबले को तो चलते हैं नेल लाइव रॉयल खिंग जी आ नेल लाइव रॉयल किंग पहले कर रहा है बल्ले बात जी तो इनकी पह पाल जो है वो इस टीम के अंदर है राम सिंग सोनु यादव इस टीम के अंदर है एंस हरीष इस टीम के अंदर है एस मोहन परशांत इस टीम के अंदर है संदीप वारियर जो है वो इस टीम के अंदर है साथ में बात की जा है पी सुधिरन पी सुधिरन भी सुगिंदरन भी इ टीम के इंदर टी कि जगह पर हैं लक्ष जैन भी आज का मुकाबला नहीं खेल रहे हैं उनकी जगा पे आज निदिश राजगोपाल को मौका मिला है तो निदिश एस राजगोपाल जो है वो लक्ष जैन की जगा पे खेल रहे हैं और वहीं अगर बात की जाए टी वीरामनी की जगा पे पी सुगहिंधरन जो ह नमबर चार पे होंगे निदिश राजगोपाल नमबर पाच पे होंगे रितिक ईशोरन नमबर छे पे होंगे राम सिंग सोनु यादव और नमबर साथ पे हो सकता है एनने सरीश या फिर पी सुगहिंदरन जहें वो टीम के अंदर खेले तो दो चेंजिस हैं लक्ष जैन और वीरामनी जहें वो टीम के अंदर नहीं खेल रहे हैं इंपक्ट प्लेयर की बात की जाए तो देखें नेले रोयल किंग के इंपक्ट प्लेयर है वो है एस लक्ष जैन एस अरुन कुमार लक्षमी नरायन विगनेश और इमनुल चेरन जहें वो इस टीम के अंदर तो हो सकता बात करते हैं लुट बात करते हैं मदुरहीप पैंथर्स की टीम आप सबके सामने हैं इस टीम की कफ्टानी सी हरी निशांत इस टीम के अंदर है कफ्तान है सूरेश एस लोकेश्वर सूरेश लोकेश्वर भी इस्टीम के अंदर है करिश जैन को आप मुखा मिला इस याए विकेट कीपर बल्लेared जहां वो खेलेंगे यहाँपर वी अधित्ते इस्टीम के अंदर है जगतिशन कौशिक इस टीम के अंदर है तो एंटन यहाँ पर एंटन शुबकेशन जो है वो टीम के अंदर नहीं है और के दिपेन लिंगेश भी टीम के अंदर नहीं है तो इनकी जगापे आज मौका मिला है एंटोनियो शुबकेशन की जगापे मौका मिला है यहाँ पर क्रिस जैन को और वहीं अगर बात की जाए तो यहाँ पर शुरी अभीशेख खेल रहे हैं के दिपेन लिंगेश की जगा पर तो के दिपेन लिंगेश भी नहीं है और साथ में एंचोनियो शुबिकेशन भी नहीं है बाकी अलमोस्ट प्लेयर जहां वह सारे सेम ही है एक बार फिर से बैटिंग ओर सम सलते हैं अग्याजितेश गुरु स्वामी जी आज यतेश गुरु स्वामी का भी लगए व्याज कुछ करा है अज तेश गुरु स्वामी को भी शायद खिलाया जहां करेंगे क्रिश जायन जोंटीम के अंदर है वी अजित्तिशन कौशिका श्रीय अभीशेक ए मौर्ड़ गुजीत पीजित सिंग और अजे क्रिश्णन जो यह वस्टीम के अंदर हैं यहां पर तो यह टीम है स्टीरी निशांत और शुरेश लोकेश्वर उपन करेंगे नंबर तीन पर क्रिश जैन नंबर चार पर फीजिन नंबर पांच पे जगतिशन कौशिक नंबर च्छे पर यहां पर पीके सर्वन मुर्गन अश्विन गुर्जा प्रीज सिंग और रजे क्रिश्टन के ऊपर रहेगे बाकि इंपक्ट प्लेयर हैं बालू सूरिया कार्थिक एस रहुल देव के दिपेन लिंगेज तो हो सकता है यहां पर मदुरे पैंथर्स की टीम जो है वो पहले जो प्लेइंग 11 आपकी दोनों टीमों की लाइक करिएगा सबस्क्राइब कर दिये चैनल को और इंच्वाइग करिएगा इस मुकाबले को मुकाबला काफी बढ़िया होने की उमीद रहेगी मुकाबले में तो टीमों की प्लेइंग लावन बता चुका हूँ आपको यहां पर करेंगे जरा पिच की बात करेंगे कि पिच किस तरीके से रहने वाली है आज के इस मुकाबले में आपको पता ही है कि यहां पर स्ट्रिकेट ग्राउंड के उपर यह पिच आजकल बलेबाजी बड़ी बहरबान है तेज गेंद बाजों को ज्यादा विकेड मिलती है तो यह सीजन के उपर क्योंकि नौ मुकाबले इस सीजन में खेले गाए है और इन नौ मुकाबलों के अंदर स्ट्रिकेट ग्राउंड के उपर गेंद बाज जो तेज गेंद बाज है वहां पर भी बलेबाजी में काफी रन बने थे दोनों टीमों के अगर टोटल स्कोर जोड़ा सार तीन सोर रन बने थे इस स्ट्रिक के उपर मुझे लगता है कि आज भी एक अच्छा खासा हाई स्कोरिंग मुकाबला जो है वो देखने हो मिल सकता है यहां पर तेज गेंद बाजी है वो काफी अच्छी गेंद बाजी कर रहे है प्लस बलेबाजी के लिए काफी अनुक पूल पिछ रही है इस सीजन के अंदर जो एवरेज स्कोर रहा है वो 162 का रहा है और यहां पर अगर देखा जाए जातर मुकाबले इन नौ मैचों के अंदर जातर मुकाबले जो है वो डिफेंड होते होने दरा है तो यहां पर मैं बता दूँ आपको स्ट्रेट्स दिखा तो आप समझ सकते हैं कि बलेबाजी के लिए काफी अनकूल पिछ रही है इस सीजन के अंदर यह जो डाटा है यह डाटा 2023 का है जी यहां 2023 में जो 9 मुकाबले खेले गए है उसका यह डाटा है प्लस अगर देखा जाए तो इस पिछ में लोए स्कोर की बात की जाए तो 141 र सब्सक्राइब करें तो यहां पर 174 रहा है और हाइस टोटल 206 कर रहा है और लोएस टोटल जो है 98 कर रहा है तो पिछ काफी अच्छी रहेगी हमारी टीम जिया हमारी टीम बता जते हैं को कौन सी रहेगी आपर क्योंकिक्श टीम को आप साथ रहेंगे तो मेरी तरफ से ने सब्सक्राइब करें तो मेरे हिसाब से आप फैंटेशी टीम के अंदर दो तेज गेंद बाज एक और राम सिंग सोनी हैं आदव कॉल डूंडर रह सकते हैं वो भी तेज गेंद बाजी करते हैं बाकी यहां पर जो है ओर आल देखाजा तेज गेंद बाज अच्छे गेंद बाजी करते हैं और बलेबाज देखिए रन बनाएंगे रन बनाने वाली पिछ है तो रन बनाएंगे बलेबाज इस पिछ यहां से मुकाबले को जीते नीज हैं नाम आता है एस लोकेशवर एस लोकेशवर एस साथ में सी हरी निशान कफ्तान मदरोई पैंटर्स को टीम में रख लीजेगा आप स्वापनिल सिंग को टीम में रख लीजेगा एज ऑल राउंडर स्वापनिल सिंग भी काफी बड़िया बल्लेबाजी करते हैं साथ में जगतीशन कौशिक यहाँ पर और अपनी टीम के अंदर रख लीजेगा साथ में अजे कृश्चन को भी रख सकते हैं याँ जी चीम के अंदर रख लीजेगा तो मुर्गन अश्विन को रख लिजेगा यहां पर टीम के अंदर रख लिजेगा मेरे साथ मुर्गन अश्विन जो है काफी बढ़ी गेंद बाजी जह करेंगे तो यहां पर खिरारी हो गए करें आगे अजितेश गरुगन नश्विन को रख लिजेगा जीतेश गुरु स्वामी को रख लिजेगा चीम के अंदर जी आजितेश गरु स्वामी और यहां पर अरुन कारति को रख लिजेगा साथ में राम सिंग सोनु यदव और गेंद बाजी के लिए यहां एम पेमोन्जी बढ़िया चोईस रहेंगे पेमोन्जी यहां वो काफी बढ़िया गेंद बाजी कर रहे है अगर मैं इसमें एक बले बाज और एड़ कर लो तो निदिश S. राजगोपाल को ऐज़ा बलेबाज आप टीम में रशकते हैं अगर माली जग्तिशन कौशिक को आप नहीं रख रहे हैं तो यहाँ पर निदिश राजगोपाल को आप अपनी बैटिंग और में रशकते हैं कफ्तानी के लिए कि मैं जा ओ अगर देखा जाय तो में चोईस तो अजीटेश गुरु स्वामि कफ्तान मनाने की है और सौबनिल सिंग को बागे लाइक करीएगा सबस्क्राइब करिए चैनल को और कल्यान बुक के साथ जोड़ जाएगा बस थोड़ी दिर में यहां पर मुकाबला जो है वो शुरू होने वाला है तो लाइक करिएगा सबस्काइब करिएगा इंज्यॉइ करिएगा इस मुकाबले को तो ये प्लियर जो है जह वो शुरू होने वाला है तो जुड़ते रहिएगा आपसे लोग सब्सक्राइब करते रहिए लाइक करते रहिए इंज्वाइ करते रहिए इस मुकाबले को तो यहां से अब बाद देखा जाएगा कि कौन तीम जो हागे बढ़ती है और कौन तीम यहां से घर जाती है जो भी टीम हालेगे वो सीधा घर निकल लेगी अपने आपर और जो टीम जीतेगी वो आगे तरफ बढ़ेगी भीड़ेगी डिंडी गूर ड्राइगन से हुई हुआ है चले चला करिये कडियेगा सब्सक्राइब करिए का प्लेयर आचके हैं मचाबले में और अपके हँचे यहां पर तेज़ गेंदबास जी हैं यहां पर कबतां जू है मधुरई पैंज्टर्स के आब यहां से देखना वाली बात रहेगी किस तरीके से मुकाला चलता तो लाइक करिएगा सब्सक्राइब करिएगा चानल को नेलाई रोयल किंग वर्सेज मधुरोई पैंथर्स का ये मुकाबला है और मेरे इसाब से तो भाई सब्सक्राइब करने के लिए अरुन कार्थिक और लखमेश उर्प्रकाश उपन करने आये हैं गुर्जाप्रित सिंग के हाथ में गेंद है इस पहली गेंद इस ओवर की अरुन कार्थिक को यहाँ पर पहली गेंद पर चौका जड़ द्यार लीजिए यहां से लिए गॉल किंग की शुरुवात हो गए चौके के साथ लग रहा था कि एक रन होगा मगर नहीं यहां पर तो चौके के साथ खाता खुलता हुआ नेल लाई रोयल किंग का इस मुकाबले के अंदर स्कोर हो चाएगा अब चार रन बिना के सुनुकसान के एक गेंद के बाद जी यहां गुर्जा प्रिस्टिंग के अच्छी गेंद थी है मगर उसे बढ़िया यह शौका बटोरते वे इस गेंद पर तो भीया चलिए शुरुवाद धमाकेदार होई है क अन्त भी जमाकेदार होगा कि इस मुकाबले का चार रन बिना के सुनुकसान के यहां पर स्कोर होता हुआ निल्ले रोयल किंग का गुर्जा प्रिस्टिंग वितर नाकोष बाइहाथ के तेज गेंद बाद बाद के बाद बाद है मुकाबले में सूपर से भी उपर रहेगा यहां पर हमार साथ भाई विकिट आएगा क्या पंदर से पहले देखो क्या होता है फिर से ऑस्टन के बाहर कट किया था कि इंद को गेंग के पास फिल्डर मों अजूद कोई रन नहीं मिलेगा नंद किश्वन भाई जूट चुके हैं लविंग ब्रोदर वाट इस और प्र और शक्तानी तरीके से मुकाबले खेलें बस उसी की याद आती है जिस तरीके से वो खेल रहे है स्कोर बbound स्कों हो चुकर छका है दों के बाद चार रन-बैरा नेकर Спसktion Deborah के प्ढ़ने हिए दौण जोटी साइड को टार्गेट करेंगे आज बले बाइब कैसे हैं अरभिंदा मॉंटल में लाय हूं बिलकुल दूसर्य जनलब का से बिलकुल बाइब ऐसी लात रही है टेसे रहेंगे वह जीते रहेंगे आप भी जीते रही गए अब अब इसी नाम ले लिए है यहां पर और काफी लोग आप सब लोग जो अपने कमेंट्स करता रही है का मुकाबला शुरू हो चुका है सामने मौजूद बलेबाद हैं अरुम कार्थिक अरुम कार्थिक को एक पर फिर से अगली गें इस बार जाने दिया विकेट कीपर के बाद जी हैं यहां पर पर खड़े हुए हैं तो देखते हैं क्या होता है यहां पर यहां पर 20 से पहले विकेट चाहिए भाई कुछ भी हो जाए आप विकेट चाहिए भाई अब तो बिल्कुल अरुन भाई कोशिश तो ही है विकेट मिले मगर दोनों बलेबाज नहीं हो ताबर थोड़ में गेन जाती भी बाउंडरी के बाद चाहरन खेली है राके शौदरी बाई हमार से जुड़ चुके हैं और यहां पर चौका आता हुए उनका स्वागत में रारुन कार्थी के बल्ले से एक और चौका दो चौके लगा चुके हैं इस ओवर में आठ विड़ा के सिनुस्ता पिछले मुकाबले में थोड़ा सा शुरुवाती ओवर जो खराब गए थे मगर आखरी ओवर में वाफसी कर ली थी यहां पर नैस्ट बैटिंग इंगर देखा बादेखो क्या होता है मनोज भाई जूर चुके हैं मनोज विश्व कर्मा भाई जूर चुके हैं रंदीर बा नले रोल किंग काफी बढ़े रहेगा बुरान मिरजा ओथ क्याला बाई साब बड़े आये सरजी भाईया कार्ती सेकंद कार्तिक सेकंड मतलब सेकंड विकेट लेगा कार्तिक ये मिस्टर कोहतब भाई याज जैसिर्ची राम जी आऊट करो प्लीज विलकुल भाई करेंग को एक और वाइड करन मिलता हुआ यहां पर नेला रॉयल किंग को पिछ में ज्यादा कुछ हरकत है नहीं फ्लैट यह सर्फेस लग रहा है पढ़ने के बाद गेंद जो थोड़ा बहुत नहीं के इंद हलकाफल का मुवमेंट दिख रहा है गुर्जापरिस सिंग भी मगर उतन आज मुकाबला जो है वह अच्छा होने की उमीद है चलिए फिर से जराम भाज उचुके हमारे साथ कार्थिक करो और कार्थिक कर दिया तो खेला कैसे होगा फिर तो प्रेला होगा इस मुकाबले में बोलो बोलो बढ़िया बोल रहा है बहुत लगता है कार्थी का सेकड़ सेकड़ा मार के जाएगा सो मार के जाएगा सेकिंड करो सेकिंड आउट होगे यहां बिनोध को और बिनोध कहा है अच्छा मुकाबला बादी है डिपेंड करता है कि इंद बाजी किस तरीके से दोनों टीम होगी आज यहां पर देखते हैं अभी क्या होगा हरीश भाई करेक्स अससी बनेंगे क्या पर पिस तो लग रही है बनाने वाली अगर देखो बनाएं कौन यहां पर लगता हुआ यहां पर पहला विकेट गिरता हुआ लग में शुर्य प्रकाश का और लीजिए एक ओवर कि समापती के सब्सक्राइब को बाहर निकालने के कोशिश यहां पर और देखिएगा बल्ले का बाहरी खिनार लगा और विकेट कीपर ने बिलकुल च्राग लगा कर वस्लिप की दिशा में जाकर कैश पकड़ा है लाचवाब यह कैस ता विकेट कीपर का जिया गुर्जा फ्रीज सिंग इसलिए मिलती है कि विकेट निकालने और आज निकाल दिया है एक एहम मुकाबलें पहला विकेट गिरता हुआ लख में शुर्य पकाश शूने के स्कोर पे आउट होते हुए यहां पर कैश पकड़ा यहां पर विकेट कीपर ने 11 एक विकेट नुकसान पर एक उबर के अच्छी कमेंटरी करते हो सरदनेवाद भाई आज अजीतेश को लिया और वाइस कैप्टन कार्तिक सही भी अजीतेश को सही लिया जीतेश बलेबाजी अच्छी करते हैं सब लॉस दो दिन में प्रांच के लॉस होगा खेलना भाई कुछ भी खेलो भाई अरुन भाई मोट टेंशन मतलो आज मुकाबला अच्छा होगा बलेबाजी के लिए देखते हैं कौन आएगा यहां पर कहीं ने कहीं अरुन भाई तो खुश होगा अरुन भाई गहें कहा है देखने कहें कि विकट आया की रही चले यहां पर अजीतेश गुरु स्वामी पिछले मुकाबले म अगर देखा जाए दोनों बलेबाज हैं वह एक एक सब्सक्राइब कर दीजेगा चैनल को और मुकाबला काफी बढ़िया रहेगा आप यहां पर देखते हैं मिस्टर खुनाल भाई कहना आउट हो गया पहली गेंद कलायों का सब्सक्राइब कर दिशा में मिलता हुआ रु अगर नहीं चले तो बहुत डूब जाएंगे यहां पर चलते हैं दूसरा भी लेंगे दूसरा भी पूरा करते हैं जितेश गुरु स्वामी का चौधर नुकसान पर एक दिशनला दो गेंदवा खेल हो चुका है समाप्त यहां पर यहां पर जुट चुके हैं मनोज भाई अब पांच ओवर तक कोई आउट नहीं होगा बिल्कुल ना हो तो मज़ा आएगा निराज भाई करें मेरा कैप्टन है गुर्जा प्रिस सिंग भाई विकेट निकाल रहे हैं तीन मैचों में कम से कम लगा के चलिए पांचे साथ विकेट निकाल चुके हैं फैज आप बात कर रहे हैं अपना प्रिशन देंगे आज बताएंगे कोन से टीम के साथ है आप बहुत मानेंगे यहाँ पर और यहां पर यहां से मुकाबला काफी बड़िया चल रहा है गौतम भाई जुड़े हुए अजितेश गुष्वामी को फिल्ट्र के 20 से गेंद को निकाल दिया है एक और चौका तक आता हुआ दो बैक टो बैक चोग है पीके सरवन की गेंद बाजी के ओपर थहींडी दीमीगति से गेंद बाजी कर रहे हैं और थवा सशाट गेंद कर रहे है अजितेश गुरुस्वामी का एक और से आने वाली है क्या मुझे भूल गए सर जी प्रतीक शर्वसुमन भाई आपको नहीं भूले है बिल्कुल जुड़ रही है प्रिया प्रेंग का कुमारी जुड़ जुड़ चुके कितना रन बनेगा भाई या कितना रन बन बाएगा भाई मेरे साथ से 177 तो बनने चाहिए कि बल्लेबाजी वाला सर्फेस तो बहुत मनने चाहिए और बल्ले कुछ बॉल टर्न नहीं कर रही है यहां पर आपक बाई कार्तिक सो मारेगा विशलेश सोलंकी भाई बिल्कुल उमीद तो यही है लव लाई बैक करें नरक करेंगा चले देखते क्या होगा फिर सफलंकी गे खेलना है वह काफी बढ़िया है यहां पर प्रियांग भाई प्रियांग का खुमारी बाई जुड़ चुके हमारे साथ भाई बोलता समय नाम लिग दिया करो भाई विनोट धाकर भाई कहने आज जितेश को विकेट नहीं चाहिए बिल्कुल सभी बात है मेरे क्याप्टन सब्सक्राइब बाई चल गए तो सो मारेंगे पूरी यह दुनिया महब्बत का दूसरा नाम है रंदीर और भाई क्या बात लव लाइट पाई के कोर्स अभी से शुरू हो गए टाइकर श्रॉब भाई लगा रहा है लगा रहा है लगा रहा है लगा हुआ है सर्जी आज आ आए फेला होगा भाई नहीं ऑई शुकला जी एया शुकला राहुल कुमार भाई आज खेला हो भी तोनों तेमों के बंयाज बाजी अच्छी है यह वाली प्रियां कहा है प्रियांस है और आप निकलेगूए और अखर समझो के तो और यहां से एक रन और जुड़ता हुआ जी आप एक रन मिलता हुआ जी जितेश को स्ट्राइक प्याते वे अरुन कार्तिक गुरु सुआमी को पिछले ओवर में विकेट मिला है और कहीं गुर्जाप्रीज सिंग को माफ कर यह विकेट मिला है मुकाबला अच्छा रहे गु काम कहा है कपाला भाई देखिया वह आपको मिलेंगे अगले मुकाबले में दिवाकर नाम शशांगत्यागी कहीं ने कहीं आपको मैं आज मिलेंगा मैं मेरे से काम चला लो और इक पहुंडरी के बाहर शारन के लिए चौका मिलता हुआ खोते साथ आज बात हो रही है रुनकार्तिक यह बार्य को होग्ए वहाइवावुक नहीं होना भावुख नहीं होना है पेला उन्हें नाम बता दीजिज बता दिया भी है मैंने नौट लगया था बाई बिल्कुल सही बात है यहां पर कोशिश कर रहे हैं आप सके मैसेज लेने के लिए खान बाई करें पच्पन नौट जाया बोलती बाई लोग बिल्कुल देखो बाई सुधिर भाई करें विन हो कौन होगा सर जी नला रोयल केंग पटकी के फिल्ट्रों के बीस से गे के नुक्सान पर 2.3 गेंदे हो चुकी हैं और देखेगा कप्तान को एक एहम मुकाबले में ऐसी ही मजबूर्ट शुरुवात की जरूरत है यहां पर केस नाइंटीन गेमिंग भाई कहना है रादे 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 वह यह कैसन बाई प्रेम प्रेम बाई करें गुड इवनिं अभी बोलते हैं वाउट उन्हें कैप्टन बल्लेबाद होगा शायद एक बार फिर से अगली के गुजाप्रिस सिंग के पटकी भी गेंद इस बार हलके से डिफेंस किया और को यहां से अगर बात की जाए इस मुकाबले कि तो बड़िया शुरुवात मिली है को बात नहीं करता है मैं आइडी नेम चेंज करके कर रहां पेंजल प्रिया बाई इंजल प्रिया करके कहीं किसी को यार भाई जी मेरा बहुत लोस हो गया पचास अरे सुधिर प्चौहान बाई रेस्ट करिए कुछ दिन रेस्ट करिए फ्रेश माइन में यह दो तीन लिग आपको अच् के मर्ज का अब नहीं दुनाया में कुछ अलाज अच्छा कोई नहीं इलाज मिला भाई यह इश्क की दवा है मुझे मार दीजिए और भाई क्या बात है कहां से निकाल रहे हो साहरी आज आज दिले दास्ता बतादो के पूरी आप हमारी टीम जो नेला होता है आज तो खेल खेल तो चल रहा है जल्दबाजी बहुत करते हो आप नौट के बिचे भलती भागते हो आप यहां पर यहां पर कहीं ने कहीं से लेस्ट भाई के नाइस कॉमेंट्री धन्यवाद MP गेमर बाई करे में नाम ले लिया है तो जोड़ते रहेगा सब्सक्राइब करते रहेगा लाइक करते रहेगा इंज्वाइक करते रहेगा इस मुकाबले को लगातार दो डॉट गेंदे करवा चुके हैं को जपरीज सिंग इस ओवर के अंदर नौन आ चुके हैं अरुन कार्तिक हैं स्ट्राइक पर मुकाबला काफी बढ़िया होगा चले फिर से अगली के पठकी पॉइंट की दिशा में फिल्टर मौजूद है कोई रन नहीं मिलेगा यहां पर मुकाबला सूपर से भी ऊपर यहां पर पर परिनीती का नाम ले दिया है मैंने किसे जाता रहे हो बताओ क्या बताएं आपको बड़ा दूख है फिर से अफगानिस्तन ने बांगलेश को पे अब कहानी सुनो जुमानि सुनओ भाई आतो गारे सब्सक्राइब मूना कर देंगे मेरा खिलाडी खेल रहा है थोड़ी देर मैं बोलूंगा सब्सक्राइब करने के लिए चारव आठ मैचिस में चाथा चार चार विकेट चटका चुके बायाथ के स्पिनर गेंद बाज पिछले मुकामलें काफी बड़ा गेंद बाजी की थी मिस्टर कॉतम बाई कहने बहुत नहीं कर रहें पता दीजे पहले आप खोने का घंवन का घड़ा क्या सोने का घड़ा से पहाड इस मैच में जो हारे रोना पड़ा बाई बिल्कुल क्या बात है इनुद बाई कहने है सोने का घड़ा कोने पड़ा इस मैच में जो हारा वो रोने पड़ा चलिए एक बार फिर से फुलम की गेंद थी इस बार ड्राइव किया उस गेंद को एक बीरन नहीं मिलेगा इस गेंद पर जियां अजी तेज गुरु स स्वापनेल सिंग करने यह करने गेंद बाष एक और स्मंडर यह एंद बाधी रोई जूट चुके हैं हमार साथ इस मुकाबले में और अमन अली भाई जूट चुके हैं यहां से हम पाक से हैं बढ़ अब पाकिस्टान से जुडए हमार साथ पठकी वी गेंद कलाई कर साद बता तो दिया बाइस तो बनाएंगे बनाएंगे यह नाम से एक खतम बाइस जैराम भाइस क्रिश्व बाइस मुकाबले मैसे देख लिए मिश्टर को तब भाई धक तो हो रहा है हमें पता धक तक बहुत ज्यादा हिए तो चले चलता है जरना वो काबले की तरफ 33 मन चुके हैं यहां पर अरुनकार्थिक हैं स्ट्राइक पर और गेंद बाजी कर रहे हैं यहां पर देखते हैं क्या करेंगे अब लगता है और अपील करी आउट दे दिया है अगर बल्ला लगा होगा तो अभी बच पाएंगे ने क्योंकि गेंद बिलकुल सीधी गेंद यह उसको स्वीप करने गेंद जाके पैट से लगी है और अरुनकार्थिक लगता है चलते नजर आएंगे यहां से क्योंकि यह खराब शॉट था सीधी गेंद पर आप एक्रोश बैड़ी शॉट खही ले जाएंगे तो अपना विकेट जरूर गमाएंगे यहां पर 33 दो विकेट नुकसान पर 3-3 गेंद हो चुकी है उचाल इतना था नहीं स्पिछ के उपर गेंद जाकर सीधा यहां पर पैड पर लगी है लिख दिया आपने लिग दिया यहां पर देखते हैं क्या करते हैं इस मुकाबले में और उन कार्थिक थोड़ा सा दबाओं में नजर आ रहा है जानते हैं कि अगर बल्ले से गेंद नहीं लगी तो पाविलियन जाना होगा लग रहा है आपको खेला हो बहुत समय बताएग पाथ कहां पर था वो देखना होगा पिचिंग इन लाइन इंपक्ट इन लाइन और वेकेट हिट जी आउट रहेंगे आपर रिव्यू कवाना पड़ेगा यहां पर मद यहां पर कहीं ने कहीं नेल लाई रोयल किंग को तो पहला जटका लगता दूसरा तीसरा जट दूसर साथ भी जॉइन कर लिजेगा यार लिंक है डिस्क्रिप्शन में लाइचन में पिन कर दिया है उस लिंक को क्लिक करके आइड वर्टसर मेसेज करिए और अपनी आइडी ले लिजेगा यहां पर मिनमम डिपोजिट जो है सिर्फ सौर पे का है और यहां पर पहले करने पर आपको सौर पे का एक्स्ट्रा बोनस मिलेगा तो जाकर खेलिए और जीतिए कल्यान बुक के साथ लिंक है डिस्क्रिप्शन में लाइचन में पिन कर दिया है उससे लिंग क्लिक करके वर्टसर मेसेज करिए और अपनी आईडी जो ले लिजेगा कल्यान बुक के उ सब्सक्रिप्शन में लाइचन में पिन कर दिया है उस लिंक को क्लिक करके आईडी करिएगा खेलिएगा और जीतिएगा यहां से अब देखते हैं मुकाबला किस तरीके चलता हुए रजराएगा स्वापने सुनकों सिंग को बुलाया तो और आते ही अब पहले और में ही व बलेबाजी करने के लिए बलेबाजी काफी अची करते हैं हम देखते हैं किस तरीके की बलेबाजी करेंगे यहां पर निदिजगार राजगोपाल को अगली गेंद फुलन की गेंद कलायो कर सारे टहला दिया गेंद को डीप मीड़ी की दिशा में एक रन लेते हुए और ख यहां पर कहीं ने कहीं लव लाए भाई जुट चुके हैं परशान ब्रो तुमने कभी धोकार देवला है बिल्कुल बाई रंदिर भाई यहीं आसकी करवाओ आप सबकी यहीं पूछलो आप तीन तो पक्का लेगा वाइस क्रेफटन भाई बिल्कुल खपाला गेमिंग हो स जबते आप लोग के मैसेज नहीं लिए तो कहीं न कहीं फिर आप सोचेंगे की यार क्यूंव हमारा मैसुट नहीं ले रहे हैं हमसे नराज है का लोग शॉचेंगे इसलेज़ नहीं की किसी कोशिशा यह ही है कि सबकर सबकर पर कर लीजिया यहाँ पर मुकाबला काफी भी बढ़िया है स्कोर हो चुका है 35 दो विकेट के नुकसान पर तीन देशनलाग पांच गेंदे हो चुकी है निदेश राजगोपाल स्ट्राइक पर मौजूद है पिछले मुकाबले में अजितेश गुरू स्वामी के साथ एक अच्छी खासी बल्ले बाई मुकाबला काफी बढ़ी आए आप चलते हैं जड़ा मुकाबले की तरफ इस खेल में आगे बढ़ेंगे भाई या वह बाबा का फिर आया है बिल्कुल बाई सही बात है अजितेश को आउट करो प्लीज एरे फैक्स ड्रॉल बहुत हो क्यों क्यों आउट करवारे वाजी कि है इस मोहन परशांद की परिंगी टीम में पिमान जी की इन बाजी काफी अच्छी यह देखा जाये तो प्यमान जी ज्यादा अच्छा इन बाजी करते हैं टूनमेंट के अंदर तो देखते हैं अभी क्या होता इस मुकाबले का सूर्थियाल लाइक करिए का पर मिलेगी तो जाकर ले लिजेगा सोवर पेगी आईडी के लिए गवर जीतिएगा बाबा कितने नंबर पर आएगा बाबा कितने बाई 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 इस टीम में नहीं है एक सो तिरसट नॉट मार दिया है बस चार सुगा वेरी गुड अच्छा ग्रिक का नॉंसिया वाई क सामने मौचूद गेंद बाजी करने के लिए अजे के क्रिष्टन आया है अजे के क्रिष्टन की पहली गैन फ्लों की गैन थे ड्राइव किया इस गैन को मगर गैन चाहेगी सीधा कवर फिल्टर के पास यहां पर कोई रण नहीं मिलेगा मुहमद मनीश भाई जुट चुके पर यहां पर ऐसा लगा कि बैट लगा जी बैट नहीं लगा है वाइड गेंद दिया है एक एक ट्राइन जुडता हुआ ने लाई रोयल किंग के खाते में करेंट रेट ठीक चल रही है आट-टाट की बगर दिक्कत कि दो विकेट खो दिया है दूनों उपनिंग लग रहा है बलेबाजी के लिए सर्फिस अच्छा इतना खराफ सर्वेस नहीं है डिपेंड करता है बलेबाज अगर ठीके रहें तो नीदिश ग्राज कुपाल को बफिट से लेक्स्टम के बाहर लेक्स्टम की तरफ गेंद थी हलके हजसर से खेला है आजे किश्णन की गे ऊपड़ी यहां पर मनफस्य जहांव इस वी बाइक मैं विकैल पर में किखेल और ये शुष्ण वाव पर स्यव दो फंसर कि एक लिखकार है秒 लोग जो है वह चुड़े में यहां पर इस मुकाबले में विकेट ले यार 163 लोटा भी चले लिए पटकीवी के लिए उस्तन के बाहर कवर के ऊपर से खेल दिया जिदेश गुरु स्वामी ने गेंड बिल्कुल ऐसा लगा एफट लेस शॉट था यह आई गेंड और सिर्फ भलकी हातों से पुश किया और देखें कावर्स के ऊपर से गेंड निकल गई चौका मिल गया यहां पर अजिदेश गुरु स्वामी को क्या टाइमिंग है बाइस प्लेर की जबरदस यह टाइमिंग है और रन बनाते हैं यहां पर स्कूर पहुसता हुआ ब्यालिस रन दो व हो और जुड़ जाएगा हमार साथ खेला हो भे अपेला हो भे समय बताएगा क्या हो वे इस मुकाबले में एक बार फिर से सचीन कुमार जुड़ चुड़ चुक है यार यह आउट हो जाता यही तो आउट नहीं होते भाई लक्यों में करें भाई लाइव देखना है तो यहीन का यह एक मूल मंतर है अपने बल्ले को रोकते नहीं है बला चलाते रहते हैं टीम का स्कुर आगे बढ़ाते रहते हैं आप और स्कोर पहुच रहा है जीए स्कोर निकल रहा है आगे के तरफ शिवा यादा भाई जुठ तुके हैं हाइध भाई याह धोर है है बिल्कुट दोने दीज Jain से खेल दिया गेंद बाउस के दिशा में सर के उपर से खेल दिया गेंद बाउस के और गेंज आती वे वन बाउंस बाउंडरी के बाहर शारन के लिए चौका मिलता हुआ यहाँ पर यह तो भीया चौकों की लाइन लगा दिये अजी तेश गुरु स्वामी ने तीन चौके लगा दिये इस ओवर में और अजे कृष्ण का पहला होवर महंगा होवर चौदर नायते स्लोर वन गेंद करने गए बैकफूर से गेंद को पंच किया और गेंदबास के सर के ऊपर से खेल दिया इस शौट को अजी तेश गुरु स्वामी ने और फचास रन पूरे होते वे नेल लाई रोयल किंग के दो विकेट नुकसान पर चार तसवलों पांच ग पटकी विकेल पूल कर दिया ले जी एजी तेश गुरु स्वामी के बल्ले से निकलता हुए एक और छक्का यहां पर और यह महेंगा ओवर बीस रनाई इस ओवर से पांच ओवर की समाप्ति के बाद छपन रन दो विकेट नुकसान पर और तेरा गेंदों में 32 नमना के खे और स्ट्राइक प्राइक है निदिश राज गोपाल गेंद बाजी करम के उपर फिर से जितेश गुरु स्वामी ने प्रेशर बना दिया है चपना बंच चुके हैं दो विकेट नुकसान पर पांच ओवर की समाप्ति के बाद आयां त्रिजान रूपीज पर यूजिंग प नमस्ति निवाकर सर बड़िया नमस्कार जगांदू बाई कैसे हैं अप हर सिंग करें कितना स्कोड डिफेंडेबल होगा भाई जितना बंजा उतना डिफेंडेबल होगा बले बाजी दोओ टीवी के अच्छी है और अब दिपेंड करता घेंद बाजी किस से रही है यहां इसके दिखाके यह समर्वा देगे बतारें तुमको जी आगे करवातें हैं जाहिए उनको जाया रही बाहर देंगे लास्ट छटे ओर में कुछ मदकराई करिये, छटा ओर तो खेला करते हैं, ये खेला होबा, हम भाईअ एक बिल्कुल भाईया जुड़र रही है, जुड़र रही है और मुकाबले को इंजॉय करते रही है, और लाइक करते रही है, चैनल को जुड़ जाहिए हमार साथ इस मुकाबले में एक बार फिर से पटकी वी गेंड गरुसुआमी को गैप में डखेल दिया इस गेंड को गेंड जा रही है कवर बाउंडरी के बार शारण के लिए आज रोकना मुश्किल है नामुम्किन है जितेश गुरु स्वामी को थोड़ा भी गेंशॉट मिलती है तो बिल्कुल उठा के नहीं प्लिकुल टाइमिंग के साथ बिल्कुल जमीन में गेंद को ढखेलते हैं और बिल्कुल गैप में ढख गेंद को और चौका बठोरते हैं च्छटा चौका अजितेश गुरु स्वामी के बल्ले से एक सट्रण बन चुके हैं दो विकेट नुकसान पर पांच तसमलत दो गेंदे हो चुकी है और आजी तेश गुरु स्वामी को रोकना मुश्किल है नहीं नामंकिन है आज खेला ह अज मेरे वाइस केटन ब्रो मारने मार भे थोड़ा दो लो भी आजी देश दो तो रहे है भाई पशान क्या खाना का कहाने हो मैं ब्रो अजितेश गुरु स्वामी अश्वामी गैप धूंधूंड के निकाल रहे हैं फिल्टर मौजूद था लॉंग अगर इस बार स्ट्र कोशक बनके रहे गए और एक और चौका आता हुआ बैक टो बैक दो चौके लगा दिये जितेश गुरु स्वामी ने इस सोवर में चालिस रन बना चुके हैं 15 गेंदों का सामना किया है 65 रन दो विकेट नुक्सान प्रपांद तीन गेंदों का खेल हो चुका है समाब तो खाया बनल चेंगने से खितेश गुरु सामी को रोकना मुश्किल नहींना मुम्किन है यही हो रहा है पर शान जी तेश मेरा चलिए एक बार फिर से जो मैं जब लाइब मैं देखता हूं तो अब ऐसा नहीं खेलता है तो क्रिकेट भाई मत देखो ना फिर क्रिकेट लाइब हिंदी पर ही देखो सिर्फ मुकाबले को आप चलिए चलते हैं मुकाबले की तरफ पैसर ट्रन बन चुके हैं चार गेंदे हो गई है इस ओवर की स्वापनिल सिंग के उपर जानते हैं इस मुकाबले की आहिमेत जीतेगा वह आगे जाएगा वह सीधा घार घर जाएगा यहां से देखना होगा यहीशलते हैं ज disp司要 मुकाबले की तरफ और स्वापनिल सिंग के आप पर डेरी कोमेंटरी क्यों नहीं करते हो आप यहां लाइप अगारे के परदें से विस और चालिस हमारे लिए भी छोड़ती यार लव लाइफ शादी हो गया तुम्हारा लब लाइफ डेफ राव रखा शादी कैसे हो जाएगा उनका नाम यह नू जाएगा लव शादी यहां पर चलते हैं जरा मुकाबले की तरफ इस मुकाबले में क्या होगा सर आपका शादी हो गया क्या बिलकुल नहीं हुआ है सर जी तेश राइट-ंडिट है लेट-ंडिट है जका बंदुबार ज़ितेश गुरु सुवामी जो है वो दायात के बल्लेबाज है दाया दो विकेट नुकसान पर पांच गेंदे हो गए है निदिश राजगोपाल को अगली गेंद और अस्टन के तरफ डिफेंस करा रन लेने कोशिशती मना कर दिया जितेश गुरु स्वामी ने वापस बेजा निदिश राजगोपाल को पहुच गए पूर तरीके से सेफली यहा निल लाई रॉयल लाई किंग का स्कोर है इस ट्राइक पे होंगा जितेश गुरु स्वामी जो की सतरा गेंदो में एक तलिस रन बनाकर खेल रहे हैं और स्ट्राइक पर मौझूद होंगे जिया जितेश गुरु स्वामी और सब्सिंग ने भी गेंद बाजी अच्छी करी दो और चौदा रन दिये एक पी चटकाया जरूर है अब देखना होगा पाउर प्ले के बाद बल्लेबाजी किस तरीक से होगी को साथ से लिए के 15 और का जो फीज होता है वह काफी बढ़िया होता है बल्लेबाजी इनिंग बिल्डिंग के लिए यहां पर आप सब लोग को प्लस पहले डिपोइट करने पर 20% मिल रहा है मालीजी हजार पर बीस परशन का बोनस बहुत आज ही अपनी आईडी लेते हैं और 500 पर डिपोइट करते हैं तो सो रुपे का फ्री बोनस मिल जाएगा तो जाकर जौइन कर लिए कल्यान बुक को स्क्रीन पर दियेवे नंबर अपर यहां पर जहां वह काफी आमाउंट आप जीट सकते हैं काफी यहां खेल रहे हैं काफी बढ़ चल रहा है जीत रहें काफी बढ़िया खेल चल रहा है दिए ना मसली अपना मजाक करो डोट बी सीरिस अजितेश विकिट लेगा वाई जितिंदर रे वया फिर से आउस्टन के बाहर कट किया था गेंद को यहां पर अजितेश गुरु स्वामी ने तोड़ा हवा में गेंद थी मगर वहां पर फिल्टर पहुंच गए थे गुज़ा प्रेस सिंग एक रह पर बुर्गर रश्विन को बुलाए गया यह पिछको भली बती जानते हैं सलें स्पाटर की कप्तान भी रह चुके हैं और यहां से मुकाबला तो हम खाते हैं बिल्कुल चलो बाई सही बात हैं यहां से मुकाबला चल रहा है ड्राइविंग ट्रिप्स बाई जुड़ ट्रॉइज कोई कुछ भी कहें तो कहें लेकिन ग्रूप में बोला था हिंदी का नाम बदनाम होता है कौन कह रहा है रहा पर इस मुकाबले में चिन बाइका मैंसे चुड़ जाए मापीच आए उसके लिए और यहां से अब देखा जाए तो मुर्गन अश्विन आया है पिछले मुकाबले में काफी बढ़िया गेंद बाजी जो है वो की थी मुकाबला निकाला था पने टीम के लिए और यहां पर अभी देखा जाए तो निदिश राजगोपाल सामने आप किस तरीके की गेंद प्लान यही है कि मुर्गन अश्विन पर रिस्क नहीं लेंगे मुर्गन अश्विन कम रन बटो रहेंगे जितना मिल जाए उतने बटो रहेंगे बागी अधर बाजो को टार्गेट करेंगे उन पे वह काफी बटोने कोशिश रहेगी आप अंशु कुमार भाई को लड़क खाँ अपने कई रहें यहां पर सवाल बटा अशु कुमार भाई का रहें रहें लड़की बटवादो कैसी कसी बाते करते शैट करवादो बोल दिए राजज गृपाल जो है वाई पिचासन में देखते हैं चंदिन कुमार बाई कितने मारते हैं यहां पर इस मुकाबले मे और विजे भाई जुड़ चुके हैं विजे भाई जुड़ चुके हैं और सार्थ तोमर भाई जुड़ चुके हैं हमार से इस मुकाबले में और ब्राह्मन समर्या भाई जुड़ चुके हैं इस मुकाबले में चले जलते हैं जरा मुकाबले की तरफ इस बार सामने स्कूर को आगे बढ़ाया जाए यहां से और सटरन बन चुके हैं दो विकेट नुकसान पर 6.05 गेंदे हो चुके हैं मुरगन अश्विन के सामने मौचूद यहां पर जो है सामने मौचूद हैं बलेबाज जितेश गुरु स्वामी को यहां पर ओर की समाप्ती हो चुके हैं 69 रंस लॉस अफ्टू विकेट स्कोर हो चुका एं लाय रोयल किंग का जितेश गुरु स्वामी बीस के दो में तरह तालिस तरन मौच खेल रहे हैं वो होंगे ग्रीज पर देखते हैं गेंद बाजी कौन करेगा मगर मुरगन अश्विन का एक अच्छा ओवर स्रिफ तीन स्टान आइस से बहतरीन पहला हूँ डाला है यहां पर मुरग नश्विन ने जल चलते हैं मुकाबले की तरफ और तो यह और आई वे हैन् जानते हो मैं चाहां करता है किसी को आजिक एब कर नहीं बटाई बहुत कब है 145 बाई बिल्कुल सही बात है शार्थक भाई अभी क्या कर रहे हो भी आरे भी आपस में ही बात कर डालेंगे आसे हमारे वीवर तो अला की गुरु परना के बैठे हुए चली चलते हैं मुकाबले की तरफ बढ़ते हैं गुरु स्वामी 100 रन मारेगा भाई बिल्कुल अच्छा स्कूर रहेगा स्पिच के लिए अगर घुरु स्वामी खड़े रहे तो दोसों के लिए भी जा सकते हैं यहां पर फिर से गेंदबाजी करने के लिए हैं पीके सर्वरन पीके सर्वरन का पहला है काफी मैंगा था बारन आये ते उस से क्या लगता है आज के इस कलायों के साथ खेला है इस गेंदबाजी क्या लगता है क्या लगता है क्या लगता है पीके भाई कुछ कर पाएंगे या फिर जो है जितेश गुरु स्वामी जो है अर्षा तक पूरा करेंगे इस सोवर में यह देखना होगा चलते हैं किसने जीतने का चांस है नर के बाई नलाई रोयल किंग के साथ है उम्मीद यह करें नलाई रोयल किंग जो है इस मुकाबले को जीते यहां से परफेक्ट एंड़ावन भाई कह रहे हैं आउट करो बाई बिलकुल गोशिश है यह मुरकर नश्मिकेट लेगा बिल लड़क राली ग्राम आपको पास्ट वीडियों फेस्बॉक पोस्ट नहीं है और इस मुकाबलें पीके सरवन कर रहे हैं बादे दो दो सजोना चार दो रहना चुकें दो गेंदों केंदर सामने अजीतेश गुरू स्वामी एक बाद फिर से बैकपूर से गेंद को पंच कि संतुष्टी करेंगे स्ट्राइक प्याएंगे निदिश राज गोपाल स्कूर हो चुका है 72 विकेट नुकस्वान पर साधस्वन तीन केंद हो चुकि एंस यहां पर एनस राज अनस राज गोपाल तो देखें साहीं खेल रहे हैं टिकर खेल रहे हैं हैं एल्पिंग फॉर एक सो ब्यासी सब विकेट पर डिपेंड है बिल्कुल सही बात है विकेट जाएगा तब बनेगा नहीं बना तो छोड़ दीजिएगा क्रिकेट ब्लबाइक करें एनर खे विल भी लूज डिस मैच बाइठी क्यों के और इस मुकाबले में अब देखते हैं किस तरीके से खे लेकि दिशा में एक रन तो ले लिया है और दूसरा रन भी तेजी से पूरा कर लेंगे दो रन और मिलते वे यहां पर इस दो रन के साथ स्कूर्प हो जाएगा पिछतर रन दो विकेट नुकसान पर साथ अशनलों पांच गिंदवा खेल हो चुका है समाब जितेश सूराजी की दिस अनरें चैनल गोपाल ले शिकान मिन्टु भाई जुड़ चुकें गुड़ इवनिंग फोब इटली से खुड़ मॉनिंग करने गद्रें गुड़ इवनिंग करने भाई इस फिजिकान मिन्टू ऑई मिन्टू आई पुष्वर चुहान आपका नाम ले ल से और आठोवर के समाप्ति के बाद पिछत्तर रन दोविकेट नुकसान पर निदिश राजगोपाल ने स्क्राइल के दिसा में खेला था फाइनले की दिसा में गेंद गए थी और गुरुस्वामी जो है वो दोड़ गए थे उनको वापस भेजा और बड़ी मुश्किल से आ पर निदिश राजगोपाल 11 के दम साथ रमनाग के ल रहे हैं आजितेश गुरुस्वामी जो है वो 24 के दम शालीस रमनाग के ल रहे हैं स्ट्राइक पर होंगे निदिश राजगोपाल देखते हैं किस तरीके से के लोगा क्या लगता है आपको मुकाबला काफी बढ़िया रहेगा क्या अभी भी यहां से रनों की गती बढ़ानी होगी और यहां से काफी अच्छा मुकाबला जो है वह चल रहा है सब्सक्राइब कर दीजिए मना कर रहा है हमारे वीवर को पार्टी दिए आज चले मुकाबला की तरफ बढ़ते हैं स्कोर जो है अभी भी अब चतर हों कि यहां पर नले लोयल किंग की टीम मगर अभी भी ओवर्स यहां बारा बचे हैं बहत्तर गेंदू के अंदर अगर मालीजे कम से कम अगर यहां से बहत्तर गेंदू के अंदर सोरन भी जोड़ देते हैं तो शायद 120-14 अक्ड़ा एक अच्छा स्कोर रहेगा तो मेरे सा आप से चतरन का आकड़ा जो है वह काफी बढ़िया रहने की उमीद है बागे डिपेंड करता है गेंद बाजी के लिए मुर्गा नश्विन फिर से गेंद बाजी करना है नवे ओवर के मुर्गा नश्विन हैं स्ट्राइक पर मौजूद है बले बाज अब एनस गोपाल जो है स्ट्राइक पर मैच हुआ स्टार्ट हुआ नहीं और पंद्रहसों का लोस हो गया बात कर खुदी लगाए जारे नौट खुदी लगाए जारे नौट किसे पूच रहे हो फिर सब्सक्राइब की तरफ गेंथी ड्राइब जरूर किया मगर फिल्टर पर फिर से बाए हाथ के बलेबाज नितिश्राज गोपाल को मुर्गराश्विन के गेंथ गुगली एगेंथी इस पर हलका तो पुश्च करकर एक रन जो है वो ले लिया है स्ट्राइक पर आते हुए बलेबाज अजितेश गुरु स्वामे स्कोल हो चुका है ची अत्तर र हम दूर है अपने अर्श तक से क्या लगता है मुकाबला काफी बढ़िया रहेगा क्या लगता है यहां से रन बनेंगे क्या अविनाज भाई कह रहे है भाई आई एन्स राजगोपाल तो थोड़ा तो खेलने तो भी जाए चले देखते हैं फिर से गुगली एक यह थी और से पंच करने की कोशिश मगर इस बार गेंद गई पॉइंट के दिशा में मिलता हुआ इस एक रंग के साथ स्ट्राइक पर आते हुए रोबिन चौजरी भाई कहने भाई 93 कर दिये क्या होगा भाई कर दिये क्या होगा मुझे नहीं पता कौन से मैं अची बत कर रहें यहां आज जोड़के प्रासरा कर रहें कि निदिश राज गोपाल को यहां पर खेलने तो भाई थोड़े रण बनाने तो उनको क्या जितेश सो बनाएगा भाई लग तो रहा है मूर तो है मगर देखो अ ग्यारा ओवर के बाद वो चांस लें तो यह कहतना है कि फैसला ले रखा कि बाई एक अभी दिसक जो है वो जितेश गुरु स्वामी लेंगे उसके बाद उसके बाद जो है फिर निदिश राजगोपाल जो है वो चांस लेनी के कोशिश करेंगा ठतर रन बन चुके हैं दो पॉइंट दिशा में खेल कर एक रंब तोड़ते वे इस एक रंड के साथ स्ट्राइक पर आते वे निदिश राजगोपाल तो यहां से नवा उबर चल रहा है आप सब लोग चैनल को सब्सक्राइब कर दीजेगा स्ट्रीन को लाइक कर दीजेगा इंशोय करिएगा इस मु लोगा तो यहां से इस एक रंड के साथ नौवर किसमाप्ति के बाद असी रं दो विकेट नुकसान पर नेलाई रोयल किंग का स्कोर है निदिश राजगोपाल है लोग बिल्कुल तैयार हो जाएगा इस मुकाबले के लिए यहां से बता दे कि आपको जो भी जो भी टीम यहां से जीतती है वो टीम जाएगी सीधा-सीधा कहीं ने कहीं जो है डिंडी गुल ड्रैगन के पाद जो हालेगा वो सीधा घर निकल जाएगा दीरज बाई जुर सेटिंग करने देर आपको यह शादी शादी खेल रहे हैं अब यहां तो कहीं ने टीम खेल रही है पर चलते है अभी बेटिंग कैसी यह बैटिंग जो भाई कि जुड़एं है में करोड़ बाक्स हो भाई बिलकुल रोश्जा बाइन जनकपुरी से हैं मिलते हैं कभी सब्सक्राइब करने आया है निदिश राज गोपाल है पहली फुलत की गेन स्वीप कर दिया गेन तो गेन जा रही है इस एक रन के साथ स्ट्राइक पर आगे है अजी तेश गुरु स्वामी पहला बड़ा शौट खेलने गए है निदिश राज गोपाल काफी देर के बाद अभी 80 रन बन चुके हैं दो विकेट नुकसान पर पीके सर्वन करेंगी गेन बाजी अजी तेश गुरु स्वामी दो अपने अर्श तक से क्या लगता है रन बनेंगे कुछ देर और लाइब चैट और रहा तो तो तीन साधिया होई जाएगी का हर सिंग भाई कह रहे है आपर देखो क्या होता है और गजब के आवाज धन्यवाद भाई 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 लाइफ नहीं देखना है तो क्या करें भा भी कल्यान बुकी आईडी के उपर ही लाइफ देख रहा हूं फिर से ऑस्टन के बाहर कलायू के सारे खेल दिया इस गेंद को मेड़ विकेट दिशा में जितेश गुरू स्वामी ने एक रन और मिलता हुआ यहां पर ब्यासी रन बन चुके हैं दो विकेट नुकसान पर न जैनेवाद स्ट्ट्टस वीडियो बेतुल से जुण है मारसल मुकाबले में धीरज भाई आज आज कहीं ने कहीं मुकाबला बढ़िया रहेगा कामेंटरी करो और क्या इंडियन मुमें वर्सें मुमन का फर्स्टी 20 मैच कॉमेंटरी करो कि को तो रहेगी कि रहेगी कल रात गोपाल एक बाफिर से पटकी वी गेद ऑस्टंग के तराफ यहां पर कलाई को सब्सक्राइब चलता है स्कूर होता हुआ अब अजितेश गुरु स्वामी सिर्फ एक रंदूर है अपने अर्शतर से साकरो को साव भाई कह रहे हैं आपर कौन जीते का भाई NRK को सब्सक्राइब नलाई रॉयल किंग को अगले गेन अजितेश गुरु स्वामी को फ्रंट फूट पर आकर गेंद को सीधा खेल दिया कवर अजितेश गुरु स्वामी को सीधे बल्ले से खेल दिया गेंद को यहां से और गेंद जाते ही सिधा लॉंग आफ की दिशा में तो दस ओवर समाप तोचोवे होते वे 84 रं दो विकेट नुकसान पर नलाई रॉयल किंग का स्कोर है स्ट्राइक पर होंगे अब जी है जिते अब कॉमेंटरी कहां से कर रहे हैं मिरे नाम दिवाकर मिश्रा आप से मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हो एड़ रिट मिश्रा अंडर सकोर दीवाकर यहां जाकर यहां से अगर देखा जासाड़ गेंदे बचीं है इस पारी में अंदर कितने रनो और जूटते नज़र आएंगे यहां पर लाइक करिएगा सब्सक्राइब कर दिए चानल को चले गैरवे ओवर की शुरुवात होती वी यहां पर अजितेश गुरु स्वामी है स्ट्राइप पर मुर्ग नश्विन कर रहेंगे इंद बास गैरवे और की पहली के दॉस्टन के बाहर बले का बाहरी करा लगा है फिल्टर नीचे आते वे यहां पर गुर्ज अप्रिस सिंग ने प्रकड़ा है कैच पहला जटका लगता हुआ जी हां पहला जटका यहां पर लगता हुआ इस मुकाबले में और मुकाबला जी है वो काफी बढ़िया रहने की उमीद रही थी और यहां पर विकेड मिल गया है अजितेश गुरुस्वामी का विकेड गिरता हुआ भाई लिंग मत डालो ब्लॉक हो जाओगे फाइदा कुछ है नहीं और यहां से अजितेश गुरुस्वामी की वापसी होती वे और जादा बहार गेम थी उसको ड्राइव करने गए थे बल्ले का बारी किना लगा और शौर्ट थर्ड मेंड के हाथ में यह गेंद गई और विकेड गिरता हुआ अजितेश गुरुस्वामी के कैश पकड़ा गुर्जप्रीत सिंग ने और गेंद बाजी की मुर्गन अश्विन ने तीस गेंदों पचास रन मना कर साथ चौक एक शका लग कितना थक मनेंगा यह उम्मीद तो रहेंगी वाई यह क्या और किज़ा रहे हैं के शौक रहों कर लाइए कैश पकड़ लिया, विशाल आ रहे भाई, करने राज गोपाल ने विकेट ले लिया है भाई, राज गोपाल नहीं भाई, दिवागर भाई आपने बहुत हैंडसम हो आपको फॉलो कर रखा है, धन्यवाद भाई रोईज्जा भाई धन्यवाद, फिर से बले बाजी करने के ले आ चुके हैं, अब राम सिंग सोनु यादो पहली गेंद पर ही आते ही सिंगल बटोरा है, स्ट्राइक दिया है बिलकुल निदिश राज गोपाल को स्ट्राइक पे निदिश राज गोपाल होंगा, अब निदिश राज गोपाल पे जिम्मेदारी हो कि बचीवी प्रितपाल सिंग जूट चुके 172 कैसा है सर जी 172 कैसा है सर जी ठीक रहेगा बना लेंगे यार नभेरन तो और चाहिए मंगर मेरे साथ बना लेंगे मुर्कणाश्मिन के ओवर निकले नहीं नहीं मारना शुरू किया नहीं यहां पर देखा जाए इस मुकाबले में राम सब्सक्राइब देखते हैं किस तरीके से खेल चलता है पर चासी रन तीन विकेट नुकसान पर यहां पर नलाई रोयल किंग का स्कूर है करें टरन डेट फिली गिरावट आ चुकी है यहां से चांस लेना होगा बड़े शॉट खेलने होंगे टीम का स्कूर आगे बढ़ाना पड़ेगा आप आगे बढ़ाएंगे तभी आगे बढ़पाएंगे तभी तो बढ़ेगा नले रोयल किंग चलिए देखते हैं क्या करते हैं एक बार फिर से सामने मौजूद बल्ल यहां कहीं नहीं नहीं रोयल केंग की टीम थोड़ा से रनों की गती बढ़ानी होगी रंस जहों बनाने होंगे क्या लगता है आपको बन जाएंगे तो लिएक बार फिर से सामने मौजूद राम सिंग सोनु यादव मुरगा नश्वीन की एफुलन की गेंस बाकलायों का सा लेकिन जब कोई नहीं होता है मेरा सागर को साफाव भाई बिलकुल सही कह रहे हैं हम तो नहीं मानते सही कह पाएंगे रामसिन सोनु यादव कैसे खेलता है पसंद करते हैं अपनी दम पे मैच जिताएं बहुत शॉट खेलकर रन बनाए भी हैं विलता है आज भी रन मास प सब्सक्राइब निदिश राजगोपाल को बार-बार शॉट थरन दिशाम में खेल कर एक रन बटो रहा है और इसी करन के साथ ओवर किसमाप्ती होती विचारण आई इस ओवर से ग्यारा ओवर किसमाप्ती के बाद अठासी रन तीन विकेट नुकसान पर स्ट्राइक पर होंगे इनिदिश राजगोपाल जो की बीस गेतमा चौदर रन बरा खेल रहे हैं उनका साथ दे रहे हैं राम सिंग सा उन्हों आदव तीन गेतमा दो रन बर आकर आगे देखते हैं बचेवे 9 ORO के अंदर कितने रन और बनेंगे जी हां बचेवे 9 ORO के अंदर कितने रन और बनेंगे बगर आप सो लोग कल्यान बुक के साथ जॉइन कर लीजेगा लिंक है डिस्क्रिप्शन में लाइचन पिन कर दिया है उस लिंगों क्लिक करके WhatsApp मेसिज करिएगा यहां प सारे मुकाबले लाइचन पिन कर लीजेगा कल्यान बुक को लिंक है डिस्क्रिप्शन लाइचन पिन कर दिया है उस लिंगों क्लिक करके WhatsApp मेसिज करिएगा आपने ID लीजेगा और सारे मुकाबल लाइचन पिन कर दिया है और आज ही अगर 500 पर डिपोईट करते हैं तो 20 में बोनस मिलेगा मिलेगा और साथ में आपको 100 रुपे की फ्री बैड मिल रही है कल्यान बुक की तरह से तो जाकर जॉइन करते रही है कल्यान बुक पे स्कीन पर दिये वे नंबर पर WhatsApp मेसिज करके भी आइड ले सकते हैं टोटली एक्सचेंज है लॉसकर बुक कर सकते हैं तो देश राजगोपाल के बल्ले से आता हुआ बड़ा शॉट आजे किशन दूसरा वर लेकर आये थे पहली गेन शॉट अफ लेंड गेन पुल किया वहाँ पर एनस राजगोपाल ने स्क्वाइला की दिशा में छक्का मिलता हुआ यहाँ पर 94 रं 3 विके नुकसान पर 11 एक ग अगर देखा जाए तो निधिश राज गोपाल को एक बड़ी पारी खेलने होगी एक बड़े स्कॉर के बढ़ना होगा 94 रं 3 विके नुकसान पर दूसरी गेंद करने के तयार जी हैं दूसरी गेंद करने के लिए तैयार रनों की है जरूरत रनों की है दरकार चलिए चलते कर आता हुआ यहां पर नेदिश राज गोपाल के बल्ले से आज आज आजे कृष्णन का दिन जो हो खराब है क्योंकि यहां पर गेंद को थोड़ सा गुल्डन पिछ किया था रूम मनाकर बिल्कुल सीधे बल्ले से खेला लांग आफ की दिशा में नेदिश राज गोपाल सब्सक्राइब कर दो गेंदे हो चुकी है सौरं तीन विकेट नुकसान पर नेल रॉयल किंग का स्कोर है आज आज आजे क्रिश्ण की सामत है पहले साय थे और इस ओवर में भी अगर देखा जाए तो कम सब्सक्राइब काफी दिन के बाद हमारे साथ हाई सर हम तो बड़ी बेटा का बड़े है आप थोड़ा आशिरबात कर देना भाई बिलकुल नाम बताई जगा बंदु भाई नाम बताई ये बड़े विश्ट भी करवाएंगे आपके बच्चे को बिलकुल यहां पर याया क्या याया महदी बाई कहना है मुझे लगता है सब्सक्राइब लेग भाई का सिंगल है या बल्ला लगा है जज़े कृष्टन काफी महंगे हो चुके हैं नौ गेंदे फैकी है 33 रंदे चुके हैं और यहां से अब निदिश राजगोपाल ने कमान समाली है बड़े बड़े शॉट खेलने के लिए थे यहां पर राउंड दस्टम कहे थे स्लोर वन गें थी यह पढ़ने के बाद गें अंदर की तरफ आई थी मगर यहां पर हो सकता है इंपक्ट या फिर उच्छाल दो चीज़े अगर बल्ला लगा होगा तो कोई कोई जोड़त है फिर तो कोई चांस ही नहीं होगा कि लबी डबलू आउट होंगे आप चलते हैं पुरानी हमारे वीवर्स लड़की के नाम नहीं जो पुरानी है उनका सब के नाम मुझे जातर याद रहते हैं जिनका भूल यहां है का था था बर्डे थो आप मेरा रहे यार पुराम जी पूराम जी बिलिटिड हैपी बर्डे आपको बिल्कुल शिरवत बनाये रखिए क्रिकेट लाइव हिद्दी पे हमारे लिए बिल्कुल यहां पर रहेंगे राम सिंग सोनु यादव जहें वह स्ट्राइक पे मौझूद है लव लाइट आपको बोल रहे हैं अपील बर्डे पुनम सिस जियां कहीं यहां पर विश्च कर रहे हैं बड़े चलिए अच्छी बा बल्ले का बाहरी किना लगाएं निकल जाएगी थाड में के दिश्चा में लिजिए यहां पर दोरन और जुड़ते हुए फिल्टर ने कोशिच बहुत अच्छी कई दोरन बचाया पर टीम के लिए मगर जरूर चेक करेंगे यहां पर एक सो तीन बन चुके हैं तीन लगेगा समय लगेगा सर मैं नया हूं या पुराना भी पुराने काफी दिन से हमार साथ जुड़े में विल्कुल ऐसी जुड़ा रहेगा फिर से आउस्ट्रम के तरफ बहार ये गेंति काट किया है पॉइंट की दिश्चा में फिल्डर मौजूद एक रन मिल गया है सर्म अधाशी अंडर हो चुका है क्या बिल्कुल अठाशी बने चांस बन चुके हैं क्योंकि यहां पर फैंटसी भाई कुछ आ किसको किसको लिख रहे हैं अरे कहां से प्यार हो गया है तुम्हें लव्यू हर्षिता पता नहीं कोहां मिल गए इनको जलते हैं साम मुकाबले के सब्सक्राइब बन चुके हैं सभी भाईयों को मेरे तरफ से थैंक्यू सो मत थैंक्यू पूरम जी जुड़ रहेगा और इंज्जोइ करिए कद मुकाबले को मिस्टर स्रीनु भाई करें कितना स्कूर मारेंगा एक 170 बनेगा अब लगा रहाए उमीद रहेगी मगर अब नि स्कूर आगे बढ़ता हुआ यहां से यहां से गेम आगे बढ़ता हुआ जिया भाई मैं याद हूं आपको वह एस वी जी भाई नाम से मेरा चैनल था अरे आप वो क्या भाक्ती भाजन सवांग भाई क्या याद करो याद करो बैस का शेडूल आउट हो गया है बिग बैस का बिल्कुल बढ़ियां करेंगे इस और हम बाई कितना तर टार्गेट जाएगा बाई 170 तो दीख रहा है भ सब्सक्राइब करता है बैटिंग अबाई 307 नॉट करवादो भाई नौ लॉस होगा ना रहे वाह क्या बात रंबन रहे हैं तो कर दिया हो मारेंगे बहुत मारेंगे मिस्टर सीनु भाई यहां फ्री में यह कहां देख रहे हैं ठीन प्ल लाइव ग्रिक नोंसिया भाई द लॉस हो जाएगा बिल्कुल भाई मैं कबसे आपके साथ हो आपको याद है यार एस वीजी ब्लॉग नाम है ना आपका एस वीजी भाई तो आप भी तो स्टार्ट सही है पुरा बहुत साल हो गए आपको कहीं ने कहीं मरसाथ तब तो हमने कई सीजन जो है वो दो कर दिया है आई पर को सीजन चल रहा है हमारा तो अब काफी सीजन दो हो चुके हैं याप चले देखते हैं 105 बन चुके हैं 12 वर समाप्त हो चुके हैं और स्ट्राइक पर मौझूद बल्लेबाज निदिश राजगोपाल 24 कितम 27 समरागर खेल रहे हैं मगर सिच्विशन यह है कि अब आठ हो बचे हैं आठ में 8185 बन सकते हैं अब यह कॉलाप सोगा तो काम बनेगा का यह खेल आप इतना बताओ संपी में कितनी बैटिंग भाई संपी की बैटिंग में ठीक है और अगर बात की जाए तो और कौन है जक्तिशन कौशे के स्टीम के अंदर है वे दितने विच्छी बल्लेबाजी करते हैं सब्सिंग इंद्वाजी करें निदिश राजगोपा है और सभी आपका चैनल 3 पे सब सब पे देखूँ है देखा है बिल्कुल बाई बिल्कुल सभी बात सके एस पेजी ब्लॉग भाई नाम तो मुझे याद ही रहता है कहीं कुछ कुछ लाग व्लाम ही याद रहते हैं पर पुश किया है गेंद को पॉइंट के दिशा में एक रन के साथ इस ट्राइक प्याते वें यहां पर राम सिंग सोनु आदा तो कि राम सिंग सोनु आदव चांस लेंगे स्वाबन सिंग के स्पैल का यह तीसरा और सब्सक्राइब और मुर्गन अश्विन के स्पैल हमेशा अच्छे निकलते हैं और यहां से रनों गती को बढ़ाना है तो एक बल्लेबास को चांस लेना ही पड़ेगा नितिश राजकोपाल ने पिछले और में दो बड़े शौट खेले जरूर थे बर मुझे यहां से देखना होगा यहां पर राम सिंग सोनुयादव ने गेंड जा ती में दिशा में छे रन के लिए लीजीए इस बार भलेबाद international से और थी फुललंकी गेंट थी सीधे बाले गेंद इस बार ओवर की तीसरी गेंद यहां पर हरका तुछ किया गेंद को सिंगल बठोड लिया इस ओवर में नौन आ चुके हैं तीन गेंदों के अंदर निदेश राज गोपाल होंगे स्ट्राइक पर अब यह ओवर थोड़ा महेंगा जाता हुआ जिया करेंट रंडेट यहां से मुकाबला काफे अच्छा होगा नावेद आलम भाई आपका मैसेज ले लिया है सर्जी मेरा नाम नहीं ले ले लिया आपका इस मुकाबले के अंदर अच्छा लगा रंदिर बाई और डाल क्या कह रहें चलिए अगली पर पिर से एनस हरीश को सीधे बल्ला से खेल आपका तीन चैनल है ना अभी आप एक पे ही कॉमेंटरी करते हो बाई नहीं भक्ति भजंग भाई आप तीनों पर करते हैं आप चेक कर लीजिए का फिर सेलेक्स्टम की तरफ यह गेंद थी कलायों को सारे खेला डेम मिलता हुआ इस गेंद पर इस एक रन के साथ नहीं लग रहा है नारके की टीम आज कुछ अलग मूड में लग रही है मिस्टर सीनु भाई मुझे नहीं पता कितने चौके लगेंगे भाई क्योंकि एक साइड में चोटा है एक साइड बढ़ा है यहां और यहां सरन बन रहे हैं यह अच्छी बात है हमारे लिए तो प्रेडिस इस गीम को अमपायर ने इस वाइड के साथ एक रन और जुड़ता हुआ यहां पर इस एक रन के साथ ट्राइक पर मौजूद बल्लेबाज निदिश राजगोपाल वाइड के रन आ रहे हैं यहां से अगर बात की जाए यहां पर रोहित भाई जुड़ चुके हैं मुकेश आते वे इस ओवर से 17 पिछली ओवर में आये थे तो दो ओवर में 33 रन जोड़ ली हैं दोनों बल्लेबाज नों निदिश राजगोपाल ने एकदम से गेर को चेंज किया है 28 गिदम चौतिस रन मना चुके हैं दो चौके छका लगा चुके हैं 13 ओवर समाप तो चुके हैं 12 212 रन तीन विकेट के नुक्सान पर अगर साथ ओवर में 70 रन जोड़ेंगे तो 191 अगर असी रन जोड़ लें तो 201 तक बहुत सकती है नेले रोयल खिंग की टीम स्ट्राइक पर होंगे राम सिंग स्वाउन होनु यादब जो कि साथ के दुमें 12 मना चुके हैं अगर देख देखते हैं क्या होता है यहां पर गेंदबाजी के लिए अब जगतीशन कौशिक को लाए जाएगा कहिए देखना होगा 16 तो 33 से भाई क्या मार रहे हैं अब तो अब जो है वो शौट्स आ रहे हैं रन बन रहे हैं रमेश कुमार भाई मिना नाम ले लो सर्जी एक बार रम बनेश कुमार भाई आपका नाम ले लिया है लव लाई डेथ भाई खुश होते हैं यहां पर मुकाबले में बिलकुल जुड़े हैं आपर हमारे साथ काफी लोग और यहां से अब लग रहा है कि रंस बनेंगे रंस बनने भी चाहिए और बनेंगे भी ऐसा लग रहा है इस मुकाबले में चले देखते हैं क्या होता है इस मुकाबले का सूर्तियाल तेज गेंद बाज यहां पर जक्तिशन कौशी को बुलाए गया है स्लोर वन गेंद कलायों के सारा टेलाया राम सिंग सोनु यादव ने गेंद को डीप बिडवे की दिशा में एक रन मिलता हुआ इस गेंद पर इस एक रन के साथ स्ट्राइक पर आजाएंगे बल्ए बाज यहां पर जो है मेदिश राज गोपाल जक्तिशन कौशी कोशी को अमोमन जादा गेंद बाजी करते रही है तीनी मुकाबलों में गेंद बाजी करी है मगर यहां सीन के उपर अगर रिस्क लिया जाए तो शायद यह प्रेशर में आ सकते हैं इस मुकाबले के अंदर अब क्यलता है यहां से बची भी 42 गेंदों के अंदर सतर रन जोडेंगे या फिर असी रन जोडेंगे चलिए देखते हैं परशान ब्रो अब आ जाना पड़ेगा बिल्कुल भाई आजेए दानिश भाई जुड़ चुके हैं नीड विकेड भाई मुश्किल है चलिए एक बार फिर से अगली गेंद लेक्ष्टम के बाहर ये गें स्कूप करने गए वगर यहां पर वाइड करार दिया अंपायर ने इस वाइड के साथ एकन और जुड़ता हुआ नेल लाई रॉयल किंग के खाते में 123 विकेड नुक्सान पर 131 गेंद हो चुकी हैं देखते हैं क्या होता है विनोध भागर भाई सर जवाब दे दो काफी चाहेंगे मैं से निकले दुबारा भेज़ दो पर फिर से देख लेंगे और रमिश कुमार जी करें थैंक्यू सब्सक्राइब कर रहे हैं यहां से अगर देखा जाए तो एक और वाइड गेंद यहां पर इस वाइड गेंद के साथ यह तो भाईया ओवर खतम हो चुकी है निदिश राज गोपाल 28 गेंदों में 34 रन मनागर खेल रहे हैं काफी बढ़िया बल्लेबाजी है मेरे साफसे तो रनों रनों की और दरकार है तीजी से खेलना होगार 200 रन स्कोर कर दिया तो एक सेफ स्कोर रहेगा कहीं ने कहीं इस मुकाबले के लिए चलिए सब्सक्राइब निदिश राज गोपाल ने इस एक रंग के साथ राम सिंग सोनु यादव स्ट्राइक पर आजाएंगे 125 रन बन चुके हैं थीरा दस्वनलब दो गेंदों का खेल हो चुका है समाब भाई आपका जैसा वीडियो कैसे बना सकता हूं भाई देखे मनीश सब्सक्राइब यूट्यूब पर ही मिलते हैं तो यूट्यूब भाई राम से बना पाएंगे आप मेरा भी नाम प्रिंस सिंग राजपूद भाई आपका नाम ले लिया है मौहमद आरीब भाई कैसे हैं यह पी चैनल भाई कह रहे हैं आपर नौट होगा देखो भाई लग नाम बदल दिया या पिर नाम ही काटून रखा हुआ है चेंस तो नहीं किया काडून भाई ने आज वह पर दिवागर भाई ट्वैंटीटू पीके फिर आएगा आज पीके नो बाई देखो शोकून मिंटू भाई पीके तो आएगा पीके ने गेंदबाजी बेची करी है आप इस स्ट्राइक पर मौझूद बनले बास जी हां बाएं हाथ के बनले बास है ये निदिश राजगोपाल इस ओवर में वाइड का सिल्षला जो है वो जाधा रहा है और एक बार फिर से मौझूद बनले बास निदिश राजगोपाल गेंद बाजी कर रहे हैं जगतिशन को राउंड दस्टम गया है फुलन की गेंद यॉरकर गेंद करने की कोशिश कराई को सर टहलाया इस गेंद को एक रन तो ले लिया है दूसरा रन ले लिए की कोशिश पहुच जाएंगे जी आंप पहुच गए हैं इस दो रन के साथ स्कोर हो जा हैत्चा आप बताओ जी जिसमें अच्छा प्रोफिट हो सबस्तों अब अब कर लेने होंगे अच्छी एंट्री और अच्छी एंग् 도म कोशें judge Ei एक्सचेंज लोगों को निशा में दो फिल्ट्रों के बीस से गेन निकल गए लिए यह क्या फिल्डिंग है आज लगता है हिम्मत सी हार दी है मदूरवी पैंथर्स ने डीप मिट विए निशा में खेला तो शॉट को निदिश राज गोपाल ने दो फिल्टर दो है इतनी ध सब्सक्राइब कर दो फिल्टर भी उतना बड़ा भी स्कोर नहींगे नौदर शॉल्ट प्रती ओवर के साब से रन बन रहे हैं और रन आ रहे हैं निदिश राज गोपाल चौके पर चौके बटो रहे हैं अब देखता होगा आज किस तरीके से खेल होता है एक बार फिर से जगतीशन कौशिक के ओवर की आखरी गेंद और यहां पर फुलन की गेंद सीदे बले से खेल दिया गेंद बास की दिशा में एक रन मिलता हुआ इस गेंद पर इस एक रन के साथ 12 रन आए इस ओवर से जी आप पिछले तीन ओवर के अंदर 45 रन जोड ली हैं इन दुनों बल्ले बाजों ने चौधा ओवर के समापते के बाद 133 रन तीन विकेट नुकसान पर नलाई रोयल किंग का स्कोर है करेंट रन रेट नौ देशनल पांशूने का चल रहा है तो छे गे छे चतिस गेंदे बची है छे और बचे है छे और मेंगर साथ रन जोड़ दिये तो पर यहां पर 1093 का स्कोर बन सकता है आप पर प्रतीक बार्वर भायज बार ठीक चुटकी है अब करता लंएग चौक्या का घीता गेमिंग क्या लाइक का ना है का गाता गेमिंग नम रख्थ हैं पीता गेमिंग तो गेमिंग यहां पर राशीर बाइब के पूर कैप्टन सी नहीं अंकित तुरीची जुड़े तुरीची का नाम आपने जोड़ा है तो तुरीची के ओनर का नाम बता दीजिस जिसने वह टीम के खईदी है वह साथ मैच हारके वह सोच रहा है कि की ख्राड़ों को बने रख लिए अंकित बाइब करेगा मैं संपी पर दसदर लगा दिये हैं अभी शेक बाइक बगलत लगा दिया और को सपोर्ट कर रहे हैं आपका मुह नहीं दुखता है बोल बोल करना ह आपके लिखने में भाइब करता है लंबी चलेगी यहां पर चलेगा है जरा मुकाबले के तरफ मुर्कन अश्विन को बलाया गया है कि इन वाजी करने के लिए 15 वावर लेकिया है उनके इस पेल का यह जो है आखरी ओवर है 12 रंदी एक व्यक्तिक चटका के यहां पर यहां पर फिर से फुलन की गेंद मुर्गराश्विन की कवर की दिशा में खेला इस शॉट को फिल्टर ने कोशिच की ती मगर गेंद तक पहुचे नहीं और चक्का बठोर लिया है चक्का बठोर लिया है निदिश राज गोपाल ने इस गेंद पर पहली गेंद ऑस्टन के बाहर कवर की दिशा में फ्रंट फुट पर आकर खेल दिया शॉट को फिल्टर ने कोशिच की लॉंग आफ के गेंद को रोक लूम अगर रोक नहीं पाए और गेंद गई छक्क के लिया जिया पिछतर मिटर का ये छक्का था स्कोर पहुसता हुआ 149 रं तीन विकेड नुक आपने मैं इसा रही कि मैं गरत नियुक्त मैं भी इंसान हुआ भी इंसान हुआ अब भी इंसान ही है विए जिते कैसे खेलता है पिछल मुकाबले में ता बरतुर बल्लेबाजी कि फैंटेसी भाई एंटेटिम ना करें ऐसी कॉमेंटरी होनी चाहिए रियल मैच इतनी एनर लगा चुके हैं अपनी स्पारी के अंदर मगर यह भी बड़े शॉट लगाना पसंद करते हैं मुकाबला काफी बढ़ी आएं आप भाई मैंने क्या बिगाड़ा है जो मेरा नाम नहीं लेते भाई टाइप टू-0 नाम अपका है नाम लिखते नहीं हो यार चलिए सलते हैं फिर भाई टीम हार जाएगी यार कौन विन करेगा भाई वाई एनले रोयल किंग फेवरेट साथ रोटी फेवरेट का खेल है अगर एंट्री ने चोटी से लिए के छोट दो जो भूल जाओ कि हार गई हार तो हार के जीत जीत गए बाइक कैप्टन सी बढ़िया किया राम स मैंच खतम नहीं हुआ क्रिकेट है चंदन कुमार जी कहना है सोनु को आउट कर दो भाई या सोनु को आउट कर देंगे बिल्कुल टेंशन मलेगा बेलकुल दीपु भाई एक तो मार चुके हैं मगर अभी एनस राजगो एनस राजगोपाल जो हैं स्ट्राइक पर फिर से के बाहर यह गेंद थी कट किया है गेंद गई है डीपॉइंट दिशा में एकन मिलता हुआ इस अभी भाई कहना है मैं लाइक कर दिया है थैंक्यू आमित्रोय करें टार्गेट 180 अभी भी 180 निदर आ रहा है आपको चले हाँ पर निदिश राजगोपाल ने कम सिंगल लेकर 50 नम पूरे किये 36 गेदों में 35 गेदों में 50 नम पूरे करतवे तीन शक्के और दो चौके लाया है जिदेश गुरु स्वामी के आउट होने के बाद निदिश राजगोपाल ने जिमेदाई जो है वो काफी अच्छी निभाई है आप 142 न बन चुके हैं तीन विकेट नु सब्सक्राइब यहां पर चलते हैं क्या दिवागर भाई आज कल इजी टीम पकड़ रहे हो भाई आसिर भाई क्या अगरो टीन पील है गाली सुनने हमने मन नहीं आप गुस्से शांत रहना हूं ब्लड प्रशर कम रखना हूं और इजी टीम नहीं है भाव आया सत्तर पैसे सत्तर पैसे और के चाहिए जिंदगी में यहां पर पहली बैटिंग करते हुए नेले को सत्तर रखना व्योकूफी थी वैसे दिखा जाये तो रखा रूने पाई मैंने 50 लाग गया है एनार के पर काम लगाना था क्या भाई रिंकु कुमार भाई सही लगाए आपने अब ल पर फिर से राम से सोन हुआ दों के इंद को डीव मिट विकेट दिशा में फिल्डर मौजूद एक रनोर मिलेगा यहां पर 144 रन बन चुके हैं तीन विकेट के नुकसान पर जियां एक सो तिरानवे एक सो जियां यहां से अगर बात की जाए तो 144 रन तीन विकेट नुक्स कांशान पर सकोर हो चुका है हैं आप 14 ौल पांच गेंदों का खे़ल हो चुका है समाथ दिश राज गोपाल 35 गेंदों में 25 रन की पारी खे़ल चुके हैं अब मुर्गन अश्विन की यह गेंद होगी अब देखना होगा यहां से इस मुकाबले में मुकाबला जियां झाल झाल चलिए यहां से छोटा सा ब्रेक लिए था पानी पीने के लिए 15 और समाप्त हो चुके 145 रन तीन विकेट नुकसान पर निदिस राज गोपाल 36 गिदों में 51 रन बनाकर झो है वो खेल रहे हैं आप र मुकाबला его सूपर से भी उपर रहने के उमीद है देखते हैंफ एम किस से क्येगे से खेल होता है पंदरा ओर समाप चुछे हैं तीनोग एक सो पंतालिस रन तीन विकेट नुकसान पर स्ट्राइक पहें नेदिश राजगोपाल और 36 गेदों में क्यावरन की पारी खेल चुके हैं जी हैं यहां से अगर बात की जाए तो अब 36 जी हैं साथ मुकाबले में और मुकाबला जो है वह सूपर से भी ऊपर रहने की उमीद रहेगी मुकाबला जो है वह काफी अच्छा रहेगा आप चलिए देखते हैं अभी क्या होता है बागिया आपस लोग जो है वह कल्यान बुक के साथ जॉइन कर लीजेगा लिंक है डिस्क्रिप सोर पेगा और कल्यान बुक की आईडी के उपर आप सारे मुकाबले जो हैं वो लाइव देख सकते हैं यहां पर सारे मुकाबले जो हैं वो लाइव देखिएगा और खेलिएगा और जीतिएगा यहां पर पहर डिपोईट करने पर आपको 20% बोनस मिलता है मान लिजिए आज करते हैं तो बीस परशन का बोनस तो मिलेगा ही मिलेगा साथ में आपको यहां पर सौर पे की फ्री बैट भी आपको मिल जाएगे तो जाकर जॉइन कर लिजेगा कल्यान बुक को लिंक है डिस्क्रिप्शन में पिन कर दिया है सौमिल सिंग के ओवर के बढ़िया यहां पर दो गेंदे दो गेंदों में कोई भी रणना भी तक नहीं आया है इजब तीसरी के है निदिश राज गोपाल को स्वीप किया टॉस स्वीप किया टॉपेश लगा यहां पर फिल्टर से जस्ट आगे यह गेंद गिरेगी और यहा पर लगा नहीं पाए स्कोर हो चुका 146 रन तीन विकेट नुकसान पर 15.3 गेंदे हो चुकी है नेदेश राज गोपाल 49 गेंदे में 52 रन बढ़ा कर खेल रहे हैं तीन चके और दो चौके यहां पर लगा चुके हैं बले बाजी के लिए यहां से मुकाबला जो है वो काफी बढ़िया रहने की उमीद है लाइक करिएगा आप से लो सब्सक्राइब कर दिए चानल को जुड़ रही हैं मासा चले जबी चगली के यहां पर रिदिश राज गोपाल को इस बार बड़ा शौट केल आए जी यहां चक्का बटो रहेंगे चक्का बटो रहेंगे यहां पर 153 रन तीन विकेट नुकसान पर 155 गेंदे हो चुकी हैं मुकाबले में लाचवाब बल्ले बादी चल रही है आज लग रहा है कि यहां से रन्स बन रहे हैं तो चलन को सब्सक्राइब करते हैं स्ट्रीम को लाइक करते हैं और कल्यान बुक के साथ जॉइन कर लीजेगा लिंक है डिस्क्रिप्शन में लाइचर में पिन कर दिया है उस लिंगों क्लिक करके आईडी क्रेट करिएगा खेल येगा और जीतिएगा देखते हैं आज किस तरीके का खेल जो है वो चलते नदर आता है वाकित अभी तो चाहिए जीतने के लिए लाइक करिएगा चलिए यहां पर फिर से अगली गेन सौपनिल सिंग के सोवर के इस बार बड़ा शॉट खेला इस गेन पर हवा में थी ये गेन मगर फिल्टर से स्ट आगे ये गेन गिरेगी एकर मिलेगा सोला ओवर समाप्त हो चुके हैं सोला समाप्ती के बाद यहां से अब आगे देखते हैं किस तरीके से ये खेल चलेगा यहां पर और मुकाबला जो है काफी बड़िया रहेगा इस मुकाबले में देखते हैं भी क्या होता है इस मुकाबले का सूर्तिहाल अब किस तरीके से चलेगा ये खेल सुला ओवर समाप्त ह चुके 143 विकेट नुकसान पर निदिस राज गोपाल जो है वो स्ट्राइक में मौजूद है पर देखते हैं यहां से अब 16 ओवर यहां पर जो है इस मुकाबले में खतम हो चुके हैं 24 गेंदो आखेल बचा है अब 24 गेंदो में कितने रन और बन सकते हैं जी अगर 40 रन जोडते है एक सो चुरानवे तक पहुत सुके हैं अब और यहां से चलते हैं जरा मुकाबले की तरफ बात करेंगे जिए मुकाबले की तरफ आगे बढ़ता हुआ यहां से अप देखते हैं कि सतरीके से यह खेल चलेगा क्या रहेगा इस मैच का सूर्थिहाल मुकाबला सूपर से भी उपर रहने की उमीद है चाहेंगे कि बड़ियां मुकाबला जो है यहां पर चलता रहे चलिए गोपाल भाई जुड़ चुके हैं हमार साथ इस मुकाबले में और देखते हैं यहां से क्या होता है चलिए राइक करिएगा सब्सक्राइब करिएगा और जुड़ी रहीगा हमार साथ इस मुकाबले में यहां पर खाना डाउलोड करना है सवरी नफीदी भाई डाउलोड नहीं करना है कर शक्का आता हुआ यहां पर निदिश राजगोपाल के बल्ले से स्कोर हो चुका है एक सो साथ रन तीन विकेट नुकसान पर सुलत सलनों एक गेंद हो चुकी है निदिश राजगोपाल 42 गेदों 65 रन बनाकर खेल रहे हैं और पांच शक्के और दो चौके लगा चुके ह है रन काफी बन रहे हैं यहां पर अब 23 यहां त continu निदि हैं 23 गेंदों के अंदर यहां से र missionary होंगे है यहां पर और रहन चुव सकती है यहां पर नेला रोा ही रोल खेंगो चुकी जाना एहां एक बार फिर से सामने माहुद बल्लेबाज राम्स पर PKS सरवन य्य civilization के पुल जरूर किया है मगर स्क्राइलक्ट फिल्टर मौजूद है एक रन मिलता हुआ इस गेंद पर 171 रन तीन विकेट नुकसान पर 162 गेंदे हो चुकी है राम सिंग सोनु यादव स्ट्राइक मौजूद है यहां से और देखे देखेगा कि इस तरीके से यह खेल चल रहा है पीके सर्वनन जो है वो इस ओर में सात रन देच चुके हैं कि आप राम सिंग सोनु यादव की बारी है गाफी देर हो गया है राम सिंग सोनु यादव को हराम से बलेबाजी करते वे देखते वे तो क्या यहां से बड़ा शॉट जी आ एक बार फिर से ऑस्टन के बाहर ये गेंद थी जी हां ऑस्टन के बाहर ये गेंद है वाइड गेंद है ये एक रन और बिलता हुआ यहां पर राम सिंग सुख्री है यहां पर नलाई रोयल किंग को पीके सर्वन के ओवर के अगली गेंद इस बार ओवर के तीसरी गेंद राम सिंग सोनु आदो को पटकी भी ग कर दिया है गेंग को गेंग जा रही है सीधा डीप मिट विकेट फिल्टर के हाथ में लीजिए यहां पर नेलाई रॉयल किंग को एक और जटका लगता हुआ यहां पर 162 रंचार विकेट नुकसान पर 163 गेंदे हो चुकी है थोड़ा सा यह शॉट अफ लेंद गेंग पुल यहां से देखा जाए तो सिर्फ और सिर्फ अब 21 गेंदे बची है इस पारी की 21 गेंदों में आप कितरे हैं रितिक इश्वरंज है वह आ चुके हैं रितिक इश्वरंज है। वो स्ट्राइक पर आ चुके हैं अब देखते हैं किस तरीके से खेल चलते हैं नदर आता है वहाँ पर किस तरीके से आगे बढ़ता है ये खेल आप से लो लाइक करिएगा सबस्क्राइब कर दीजेगा चैनल को और जुडते रहिएगा हमारे साथ इस मुकाबले में क्या लगता है आपको यहां से अब दोसों का आकणा दिख रहा है और उसके लिए रण मनाने पड़ेंगे कम से कम यहां से चालिस रन प्रों और जोडने होंगे कहीं न कहीं यह उपर बले बाजू को क्या प्जोड पाएंगे यह देखना होगा रितिक इश्वरन पीके सर्मन करने है गेंदाराजी ओवर के चौती गेंद इस बार सिंगल लिया है सिंगल बटो रहा है और यहां पर स्ट्राइक पर जियां स्ट्राइक पर आटे वे यहां पर निदिश राजगोपाल तो यहां से अब बात की जाए तो 20 गेंदे बची है निदिश राजगोपाल कोशिश करने हैं 16-17 गेंदे जो हैं और वो खेलते नज़राएं इस मुकाबले की तो खेल पाएंगे यह देखना होगा एक पर फिर से पीके सर्वनन के ओवर की अगली गेंदे स्ट्राइक पहने दिश राजगोपाल एक सिंगल और आता हुआ यहां पर इस सिंगल के साथ यह ओवर निकलता हुआ आज लग रहा है कि थोड़ा मज़ा आएगा इस खेल में आज कुछ और भी बोल रहे हैं दीपु भाई कहरे कोई बात नहीं सकता मार लिया भाई बिल्कुल बहुत मार दिया भाई उन्होंने आज यादा भाई जुड़ चुके हैं यहां पर एंट्री ले सकते हैं आप लोग चोटी सी एंट्री ले जाए जाधा बड़ा रिस्क मत ली जाएbur आप विश्वासांस एस समपी के उपर चोटा मोटा रिस्क जो है वह आप ले सकते हैं जींह पर दोरन जादे गेंट पर सत्रा वर समावत होते हैं 66 रंस लॉस ओफोर विकेड नेलाई रॉयल किंग का स्कोर है निदिश राज गोपाल 44 गेदों में 67 रंस की निदिश राज गोपाल 67 रंस बनाकर खेल रहे हैं और वहीं अगर बात की जाए इस मुकाबले की तो यहां से अगर बात की जाए तो 18 गेंदे बची हैं जी आठारा गेंदों के अंदर कितना स्कोर और बनते हैं नजर आएगा इस मुकाबले का यह देखना होगा चलिए लाइक करिएगा सब्सक्राइब घर दीजेगा चैनल को और जुड़ जाएगा हमार साथ इस मुकाबले में कोशिश तो यही है कि भाई रं बने और रंस जहें वो आग बढ़ते हैं नजर आएंगे इस मुकाबले में यहां से अब चलते हैं था किसी तरीके से खेल आथारा गेंदों में अर up सब्सक्राइब कर दीजेगा चैनल को मेरे इसाब से चलने दीजे इस खेल को और खेल जो है काफी बढ़ी रहेगा चले गुर्जा प्रिस सिंग को बुला लिया गया है ठारवे ओवर के लिए अठारवे ओवर की पहली के यहां पर यहां से अगर बात की जाए तो गुर्जा प्रिस सिंग को बुलाए गया गया गयन बाजी करने के लिए पहली गयन यहां पर बड़ा शॉट खेला है नेदिश राज गोपाल ने एक बार बाउंडरी चेक करेंगे जी यहां छे रन मिलेंगे इस गयन पर नेदिश राज गोपाल तो भी आज रुके रोके रुक नहीं रहे हैं 45 गेंदों में 73 रन की पारी खेल चुके हैं 6-4 छे चक्के और यहां पर दो चौके लगा चुके हैं फुल टॉस यह गयन थी पुल किया था और गयन को भेका था स्क्वेर लाक के दिशाओं में 6 रन के लिए अंपार एक बार नो बॉल भी चेक करेंगे क्यों फुल टॉस गेंद थी बिल्कुल लगा लिजे कि बल्ला बल्ला जो है कंदे तक उठा लिया था यहां पर निदिश राज गोपाल ने शौट खेलने के लिए अगर नो बॉल ह यह गेंद दुबार डालनी पड़ी और अगली जो फ्रीट होगे एक सबातर रन बन चुके हैं चार विकेट नुकसान पर सत्रा दसनलों एक गेद हो चुकी है और ऐसा लग रहा है यहां पर रन बनेंगे अरे भाई आप ऐसा क्यों करवा रहे हो इसा सतर पर ही रोक दो रह कर खेल रही है इस मुकाबले में रनों की गती जो है और यहां नो बॉल है तो जहां पर साथ रन मिलेंगे इस गेंद पर फुल टॉस गेंद इसको स्कूप शॉट करके स्क्रेले के दिशा में खेला था फाइनले के उपर से खेला छे रन के लिए और आब यह पहली गेंद दुबार डालने होगी तो 18 के दो दुबारा बची है अब इस पारी की 177 बन चुके हैं चार विकेट नुकसान पर 17 हो और जो है वह समाब्त हो चुके हैं नेदेश राजगोपाल स्ट्राइक पे मौजूद जी हां स्ट्राइक पे मौचूद है यहां पर अब देखना होग किस तरीके से खेल चलेगा लाइक करिएगा सबस्काइब कर दिये चैनल चैनल को और निदेश राजगोपाल के पास मौका है सेंचुरी बनाने का क्या सेंचुरी बना पाएंगगे आज इस मुकाबले में यह देखने ले बात रहेगे चली जोड़ते रहेगा सबस्काइब आależ चार पर 111 1 г यहाँ पर आकर श्टंप पर गैन लगी थी वसके बाद गया लिए ती सब्सक्राइब कर दीजेगा और लाइक कर दीजेगा और लाइक कर दीजेगा फिर से यहां पर यॉर्क करने कोशिश को गेंद को रखेल दिया शॉट रन में दिशा में एक और मिलता हुआ जीए और मिलता हुआ इस गेंद पर इस एक रन के साथ यहां पर स्ट्राइक पर आ जाएंगे बहले बाद रितिक इश्वरन को भी अब कोशिश यह करनी है कि रनों की गती बढ़ाई जाए और शॉट्स करने के लिए और इस सीजन के अंदर दोसों का आकड़ा जब जब बना है चेज नहीं हुआ तो क्या आज चेज हो पाएगा यह देखना होगा गुर्जा फ्रीज सिंग वैसे ही आज बारान दे चुके हैं दो गेंदों के अंदर पहली नो बॉल ती छक्का लगा उसके कर गेंदी सिंगल बठो रहा है स्ट्राइक प्यार निदिश राजगोपाल 179 रंस लॉस ओफोर विकेड एक गेंद की जो है वो काफी एहमियत है इस मुकाबले में जियां और अगर देखा जाए जियां इस मुकाबले में बिल्कुल चल रहा है यहां से और यहां से देख दीजिएगा किस तरीके से किस तरीके से खेल चलेगा कि जिसाफ से निदिश राजगोपाल ने बल्ले बाजी करी है अजी तेज गुरु स्वामी के आउट होने माला लगा था कि एक सब्सक्राइब देख रहे हैं और दोसों बनने के चांसे से हो बढ़ चुके हैं इस मुक देखा जाए तो कहीं ना कहीं इस मुकाबले की जो खेल चल रहा है वह उतना बढ़िया चल नहीं रहा क्योंकि एक और चौका मिलता हुआ यहां पर इस पारी के अंदर और भाहिया नेलाई रोयल खेंग जो है और निदिश राजगोपाल पर चत्तर रन मनाकर खेल रहा है और तालिस माकुरी के असपर माकुरी आर इस्वर्ण थे स्ट्राइक पर उन्हें चौका मारा है आर इस्वर्ण का यह पहला चौका है चार गेंदों में आर्ट फर मना चुके हैं ग्यातेरा गेंदे बची है इ इस मुकाबले में जी यहां दोसों का आकड़ा देख रहा है इस मुकाबले में इस मुकाबले का जो सूर्टेहाल में बहुत मुश्किल हो चुका है जी यहां पर अमपार जो है शायद गेंद को बदल रहे हैं अमपार जो है शायद गेंद को बदल रहे हैं यहां पर पहले ही कंदे के जब स्टार्ट हुआ था जितेश गुरू स्वामी के बाद इसा लग रहा है कि यहां पर कंदे जो है पहले गिराद यह थे यहां पर कही निगा बने बाजो ने उसके बाद थोड़ से मुश्किल हुआ यहां पर लगलाई खुश होते हों यह वीना देवी ज और यहां से लग रहा है कि थोड़े सा निदिश राजगोपाल खड़े रहे तो शायद यह स्कूर जहां वो आगे जाता ही रहेगा जाता ही रहेगा और जाता ही रहेगा देखते हैं अभी क्या होता है एक पर फिर से गुर्जा प्रिश सिंग्ग जहां ओवर की आखरी स्ट्राइक पर पिछली गेंद पर चौका लगाया था ठर रन आ चुके हैं इस ओवर से और यह स्कूर हो चुका एक सचुरासी रन चार विकेड नुकसान पर दोसों रहा है और ऐसा लग रहा है कि दोसों का आकड़ा जहां वो क्रॉस करना भी चाहेंगे यहां पर और दोस काफी लोगों ने स्ट्रीम को लाइक नहीं किया तो प्लीज एक बार लाइक कर दीजेगा यार सब्सक्राइब कर दीए चानल को एक बार फिर से गेंद लेकर चलते हुए गुर्जपनीत सिंग स्ट्राइक पे हैं आर इश्वरन बड़ा शौट की है दरकार का बड़ा शौ लुटा नहीं और चौका मिला नहीं आपर कोशिश की दिफिल्टर ने कैस पकड़ने की वगर गेंद तक पहुच गए थे गिर गए उसके बाद गेंद निकल गई बाउंडरी के बाहर चारन के लिए गुर्जपनीत सिंग जो है वह नाकुच है वह नाकुच तो रहने भी कि 22 रन आए हैं इस ओवर से और इनके नोबोल के विजए से जह है वह काफी ज़्यादा रन बन गए इस ओवर मिड़ाफ मिड़ान का फिल्टर ने कोशिश की डाइव लगाया कोशिश की कैस पकड़ लूं अगर गेंद हास से लगकर गेंद निकल गई बाउंडरी लाइन क चले देखते हैं क्या होता है इस मुकाबले का सूर्तियाल स्कोर हो चुका है अब 184 विकेट नुकसान पर किसे बुलाया जाएगा आज गेंद बाजी में आज ये क्रिश्टन भी काफी महंगे रहे हैं गुर्जापरी सिंग को भी आज मार पड़ी है उनका नश्मी ने थो गेंद बाजी के लिए फिर से आजे क्रिश्टन को बुलाया गया है दो और में 36 रंदे चुके हैं एक और आजे क्रिश्टन का इस ओवर में कुछ बड़ी आवर कर पाएंगे या फिर इस ओवर में भी काफी रंस बंते नजर आएंगे चलिए लाइक करिएगा की तरफ गेंद इस कूप शॉट केला है गेंद गई यह शौट थर्णमें दिशा में एजलकर शॉट थर्णमें दिशा में गई है फिल्डर मौजूद एक रंड मिले गा इस गेंद पर इस एक रंड के साथ यहां से जियां यहां से अगर देखा जाए तो स्ट्राइक पर बले बाज जी यहां बले बाज आ जाएंगे एक आर इश्वरन ग्यारा गेंदे बची हैं दोसों को आखड़ा दिख रहा है तो क्या 210 के आखड़े को चूप आएंगे क्या 210 की तरफ बढ़ पाएंगे क्या यह देखना हो गोगी दोनों बले बाज जहां वह कोशिच कर रह बहुत खराब चल रहे हैं हर ओवर मार पड़ रही है अज धुलाई जो है इनी की हुई है तरतालिस रहम दे चुके हैं 14 गेंदे करी हैं फुल रंद की गेंद थी बिल्कुल फुल गेंद थी उसको जो है बिल्कुल नीचे बैठ के कट किया और पॉइंट के ऊपर से खेल च्छके के लिए आरी शुरन ने तो आरी शुरन भी छे गेंदों में 18 रंद की खेल चुके हैं और बहुत मार रहे हैं यहां पर इस मुकाबले में और देखिएगा आज बहुत मार पड़ी है चलिया एक बार फेर से गेंद लेका चलते हुए जे किश्णन ना आरी शुरन क स्लोर वन गेंद स्लोर वन गेंद गेंद को ढकेल दिया सीधे बल्ले से यहां पर लॉंगाउन की दिशा में चौका मिल गया मैं कहरा हुना भाईया आज गेंद बाजी जह है वो कुछ खास रही नहीं है एक सा निन्यान वे रन बन चुके हैं चार विकेट के नुक्सान पर तीन गेंद हो चुकी हैं पहले लगाया तो शक्का अब लगाया है चौका ग्यार रन आ चुके हैं तीन गेंदों के अंदर जी आँ मुश्किल है बढ़ती हैं करेंट रन रेट दस दसनलों साथ छे का दो सो के करीब है एक सो निन्यान वे रन चार विकेट नुक्सान पर न दिया है नौ गेंदे अभी बची हैं दो सो रन बन चुके हैं चार विकेट नुक्सान पर क्या आगली नौ गेंदों में बीस रन जोड़कर दो सो बीस के आखड़े तक पहुश सकती है क्या देखना होगा यहां से आज देखिए गेंद बाजी को पूरी तरीके से आज गेंदे स्कूप शॉट के लाए गेंद जाती है फाइल लेक की दिशा में चेरन के लिए एक और चक्का आता हुआ यार शुरंज वो किस तरीके से खेल रहे हैं या समझ में नहीं आ रहा है यारकर भी कर रहे हैं उसको स्कूप शॉट खेल कर फाइन लेक के ऊपर से खेल कर चक्का बटोर दे रहे हैं और आठ गेंदों में 28 रन क्या मैजिकल पारी खेल रहे हैं दो चक्के और तीन चौके लगा चुके हैं और मुश्किले बढ़ा चुके हैं मुश्किले पूर तरीके से बढ़ा चुके हैं यहाँ पर लग नहीं रहा कि उस ले में है मदुरी पैं सब्सक्राइब करते हैं कि अगली गेंद को पटकी वी गेंद को सारे फिलिक कर दिया गेंद को इस एक रन के साथ रहत की सास लियोगी अजे क्रिश्णन ने क्योंकि अभी तक 2.5 गेंद करी हैं पच्पर रन दे चुके हैं 19 रन इस ओर में भी आते हुए 19 वी ओर में मगर अभी भी आखरी गेंद बची है निदिश राज गोपाल होंगे स्ट्राइक पर 207 रन बन चुके हैं चार विकेट के नुक्सान पर आस तो भाईया जो भी गेंद बास सामने पड़ा है यहां से और इस मुकाबले में यहां से मुकाबले में अगर देखा जाए रन बहुत ज़्यादा बन चुके हैं यहां से क्या करें बहुत ज्यादा रुस्तान हो चुका है यहां पर और एक बार फिर से एगली गेंद पटकी लिगेंद इस राज गोपाल को सीदे बलत से खे करें निकल जाओ बस ग्राउंड सो तुम ही निकल जाओ बस क्योंकि तुमसे नहों पागा बटा तीन ओवर में पच्पन रन दिये हैं और कोई विकेट नहीं जब जाके एक विकेट इनको मिली है निदिश राजगोपाल की बड़ा शौट खेल लेके जरुद भी थी मगर इस दो चौके लगाकर पविलेंज आते वे आप सो लोग कल्यान बुक के साथ जॉइन करते रहेगा लिंक है डिस्क्रिप्शन में लाइचन में पिन कर दिया है उस लिंक को क्लिक करिएगा और जुड जाईएगा वहाँ पर वर्टसप के साथ वर्टसप मेसेज करिएगा और अपनी आईडी ले लिजेगा यहां पर मिनममम डिपोजिट जो है सिर्फ 100 रुपे का है मिनममम विड्रॉल जो है 100 रुपे का और यहां पर आप सारे मुकाबलों लाइग दे सकते हैं च्रिकेट हो फुटबाल टैनिस हो कोई बी मुकाबला हो कल्यान बुक के ओपर आप ल हैं तो आपको यहां पर 200 रुपे का बोनस मिलेगा प्लस 500 रुपे करने पर आपको 100 रुपे का बोनस मिलता है तो आखरी ओवर है यहां पर जुड़ जाईएगा खलान बुक के साथ लिंक है डिस्क्रिप्शन में लाइचर में पिन कर दिया है और लिंक को क्लिक करके अलाई रॉयल किंग का 207 रन बन चुके हैं 6 विकेट के नुकसान पर और आर इश्वन की भी धमाकेदार पारी जो है वो समापत होती वेजियां धमाकेदार यह पारी थी 10 गेंद में 30 रन बनाये थे और LBW आउट करते वे गुर्जा प्रेस सिंग चले गुर्जा प्रेस स एक अजया है उसी तरीके का है क्या यहां पर बने बाजी करते वे यहां पर बने भाजी करते हुए कैना में यहां पनतर भी क्या उस तरीके का खेल दिखा에서도 EVERड़ greater grosse गए थे और गेन जाके जो है वो थाइब टकराई अब देखना होगा इंपक्ट क्या था मिसिंग था या हिटिंग था जिए इंपक्ट इन लाइन अंपार स्कॉल तो अंपार का फैसल आउट था आउट होंगे यहां पर बलेबाज जो हैं जी आप बलेबाज वह आउट सब्सक्राइब तक पहुचा जाए यहां पर इस मुकाबले में और गाज गेंदबाजी में कंधे डाउन थे शुरुवाती विकेट जरूर मिला उसके बाद जो जीतेश गुरू स्वामी ने स्टार्ट किया उसके बाद गेंदबाजी वापस आ जो हदीमी करती से फिल्डिंग करने लग गए गेंद जा रही है जाने दे रहे थे तो यह थोड़ा सा आज मधुरूई पैंथर्स की कमजूरी रही है मगर देखते हैं बलेबाजी में कि आपने आपको एक जूट करकर टीम को आगे पहुचा आपके टीम आगे पहुच पा करते हैं हमेरे टीम के लिए तो वह भी काफी अच्छा रहेगा इस मुकाबले के लिए चलिए लाइक करिएगा आप सो लोग सब्सक्राइब कर दिए चानल को मैं देख रहा हूं यार काफी लोग जुड़े हैं हमारे साथ स्ट्रीम को लाइक नहीं कर रहे हैं प्लीज होता है एक बार फिर से बढ़िया गेंद यहाँ पर गुर्जपनीत सिंग का एनस अरीश को कोई रण नहीं मिलेगा 208 रंचे विकेट नुकसान पर 19 दशनलों तीन गेंदे हो चुकी हैं एनस अरीश क्रीज पे मौजूद हैं पहली गेंद यह वो डॉट गेंद खेली है प पर एक बढ़िया ओवर करेंगे गुर्जा प्रीज सिंग यहाँ पर चले देखते हैं भी क्या होता है इस मुकाबले का सूर्थियार चले सामने मौजूद बलेबाज यहाँ पर एनस अरीश को यह गेंद इस बार सिंगल मिलेगा 209 स्कोर पहुच चुका है छे विकेट सलेगा यह देखना होगा राकित तो थोड़ा सा यहां से खतम हो रहा है अगर बात की जाए तो बलेबाजी पर करता है कितना बनेगे मगर यहां पर गुर्जा पर चिंग के ओवर की अभी वी एक अच्छी गेंद और एक सिंगल और मिलता हुआ इस सिंगल के बाद स्ट्रा अब इस मुकाबले के अंदर देखते है क्या करेंगे मं ऐख बाउंडटि या फिर सिंगल चोय चका बातो रहेंगे क्या यह देखना ओगा चलिए एक बार फिर से सामने माजुद बर बार्ज गुर्जा प्रिस तिंग की यहां पर सरीश को सिंगल लिया इस गेंद पर और यहां से यह पारी समाप्त होती वी जियां यहां से यह पारी समाप्त होती वी बीस ओवर में नेल लाई रोयल किंग ने बनाए 211 रन चे विकेट के नुकसान पर अब टार्गेट मिल गया है यहां पर जो है मदुरे पैंथर्स को 212 र तो मैच का सूर्थियाल यह है कि अभी टॉज इता ता मदुरोई पैंटर्स ने पहले गेंद बाजी करने का निन्ने लिया और गेंद बाजी करते वे जियांगे आप बले बाजी करते वे नेलाई रोयल खिंग ने बनाए बीस ओवर में दोसो ग्यार रण छे विकेड नुकसान पर आपको बताते हैं यह इलिमेटर मुकाबला है जो भी टीम जीतेगी वो आगे जाएगी जो टीम हारेगी वो घर जाएगी तो यहां से अब अगर मधुरोई पैंटर्स को इस मुकाबले को जीतना है तो दोसो बारण मनाने होंगे 120 गेंदो के अंदर तो क्या यह बना पाएंगे इस स्कोर को यह देखना होगा बाकी अब नले रोयल किंग ने अपना काम कर दिया है बना दिया है बीस ओर में 211 अनचे विकेड नुकसान पर चली चलते हैं जरा स्कोर कार्ड की तरफ जीहां ओपनिंग करने आए अरुन कार्तिक और लखमे शूरे प्रकाश लखमे शूरे प्रकाश जहां वो शूनने के स्कोर पे आउट हुए एक गेंदी खेल पाए वहीं अरुन कार्तिक जहां बारा गेंदो में 18 मनाया और 4 चौके लगाये तब जाकर आउट हुए यहां पर जितेश चौके और 6 बड़े चक्के लगाये यहां पर स्ट्राइक जहें सुबावन का था रामसी सोनुवादर में 13 गेंदो में 17 मनाये एक चक्का लगाया स्ट्राइक जहें 130 का रहा आरिश्वरन ने भी एक नीचे आकर आखरी ओर्स में ताबरतोर रन मनाये 10 गेंदो में 39 की पाल किंग को और रेले रोयल किंग ने बनाये 211 रन 6 विकेड नुकसान पर 20 ओवर के अंदर अब टार्गेट दिया गया है 211 रन तो क्या मदोरे पैंथर्स की टीम 211 रन बना पाएगी क्या यह देखना होगा अब बल्लेबाजी में स्टार रहे आज अज इतेश गुरु स्वा यूज हुए है यहां पर देखा जाए तो आज सबके एकॉनमी जिए वो काफी जादा रहे पहले बात करते हैं गुर्जपनीत सिंग के गुर्जपनीत सिंग ने चार ओवर किये 42 रन दिये और दो विकेड चटका एकॉनमी जिए 10.50 ने करा है हाँ पर पी सर्वनन ने आज पी के सर्वनन ने 4 ओवर किये 43 रन दिये एक विके शटका एकॉनमी जिए वो 8.25 करा है अगर बात की जाए तो सौपनील सिंग ने भी 4 ओवर किये 49 रन दिये एक विके शटका एकॉनमी जिए 9.75 की रही वही आजे के कृष्णन जी आ अजे कृष्णन ने आज काफी यहाँ जग्तिशन कौशिक ने भी एक वर के बारान दिये कोई विकेट नहीं मिला एकॉनमी जिए उनका बारा करा विकेट मिला गुर्जाप्रीज सिंग को दो विकेट चटका है बागे पी सर्वनन सौपनल सिंग अजे कृष्ण मुर्गन अरश्विन को एक एक विकेट म अब शेख है पी के सर्वनन तक बलेबाजी है कहीं न कहीं जो है अब मध्रोई पैंथर्स के पाद देखते हैं क्या करते हैं मध्रोई पैंथर्स की टीम बाकि आप सब लोग कल्यान बुक के साथ जॉइन कर लीजेगा यार लिंक है डिस्क्रिप्शन में लाइचन पिन कर है उसने को क्लिक करके वर्ट्स मेसिज करिए गा और आइडी जो हो ले लीजिएगा वहाँ पर आपको मिनमम जो डिपोजिट है सुर पर का है मिनमम विड्रॉल जो है सुर पर करेंगे तो आपको 200 रुपे का बोनस मिल जाएगा स्क्रीन पर दिये वे सार नंबर पर भी कर देगा वर्ट्स मेसिज करिए गा सव पर आपनी आइडी जो हो ले लिजेगा कलेान बुकूप आप सारे मुकाबले लाइज दे सकते हैं चाहिए क्रिकिट हो फुटबॉल टैनिस हो कोई भी मुकाबला हो वह सारे मुकाबले आप लाइफ दे सकते हैं तो जाकर जौन कर लिए कल्यान बुक के उपर टोटली एक्सेंज है लॉटव कर सकते हैं तो टीम अपर प्रॉफिट जो हो आप खेली और चीथे चाफिस है आगर आज ही अप काफी मुश्किल हम औहां हो चुका है यहां मुश्किल है हैEr नहीं नहीं कहिंने कहीं मद्र हुआंथ की ही 25fps को आज जम कर क्रखेलना पड़ेगा मैच को आगे लेकर चलना होगा हर बल्यबाद को जिम्मेदारी जो hon Blaze नाथ इन देखने आली बात रहेगी कि बलेबाज आज अपनी जिम्मेदारी जो है निभाते वे नज़राया क्या तो मैच का सूर्टियाल यह है कि अभी टॉज इता ता मदुरही पैंतर्स ने पहले गेंद बाजी करने का निन्ने लिया और गेंद बाजी करते वे जिया आंगे आप बलेबाज को इस मुकाबले को जीतना है तो 212 मनाने होंगे 120 गेंदों के अंदर तो क्या यह बना पाएंगे इस स्कोर को यह देखना होगा बाकि अब नले रोयल किंग ने अपना काम कर दिया है बना दिया है बीस और में 216 विकेड नुकसान पर चली चलते हैं जरा स्कोर कार्ड की त तब जाकर आउट हुए यहां पर अजितेज गुरु स्वामी ने एक आर्शतके पारी खेली ताबर तोडव बल्ले बाजी थी तीस गेंदों मनाए पचास चौक एक छक्का लगाया था स्ट्राइक रेट जो है 167 का था वहीनितिश राज गोपाल ने भी धाकर बल्ले दस गेंदों में पाली खेली तीन चौक और दो चक्के लगाए स्ट्राइक जो है तो सुनब्बे कराएं आप निदिस यहां पर एन्स हरीश और पी सुनिंदरन जहें वो नाबाद रहे एनस हरीश ने बनाए तीन गेंदों में दो रण और पी सुगिंदरन ने यहां पर ब ना पाईगी क्या है यह देखना होगा बल्लेबाजी में स्टार रहे आज अज इतेश गुरु स्वामी पचास रंग की पारी खेली एनस राज गोपाल 76 रंग की पारी खेली और आर इश्वरन जिरुन दस गेंदों में 39 रंग की पारी खेली और जिंका स्ट्राइक रिट यह दूसर नब्बे करा यह तीनों बल्लेबाजों ने चमकरन बठोरे इस पिछ के ऊपर अब चलते हैं ज़रा गेंदबाजी के तरफ जी आज 6 गेंदबाज यूज हुए है यहाँ पर देखा जाए तो आज सबके एकॉनमी जिरू हो काफी जादा रहे पहले बात करते हैं गुरजपनीत सिंग गुरजपनीत सिंग ने 4 वर की ए 42 रन दिये और 22 के चॉटकाई economy जहे 7.50 पांच कि रही वही है आजे के क्रिश्णन जी आजे क्रिश्णन ने आज काफी महेंगे रहे तीन ओवर के पचपर रन दिये एक विकेट नहीं मिला एकॉनमी जो है उनका बारा करा विकेट मिला गुर्जा प्रीज सिंग को दो विकेट चटका है बागे पी सर्वनन स्वापनल सिंग अजे क्रिश्ण मुर्गन रश्विन को एक एक विकेट मिलते हो नजर आया तो अब टार्गेट चाहए दोसो बारा का है 120 के नहीं पूरा करना है जिम्मेदारी होगी सीहरी निशांत के उपर शुरेश लोकेश्वर के उपर क्रिशन जैन के उपर विजय दित्ते के उपर जक्तिशन कौशी के उपर सौपनल सिंग है सीरी अभिशेख है पी के सरवनन तक बल्यबाजी है कहीं ने कहीं जो है अब मध्रोई पैंथर्स के पाद देखते हैं क्या करते हैं मध्रोई पैंथर्स की टीम बाकि आप सब लोग कल्यान बुक के साथ जॉइन कर लीजेगा यार लिंक है डिस्क्रिप्शन में लाइचन में पिन कर दिया है उसने को क्लिक करके वर्टसर मेसिज करिएगा और आईडी जो हो ले लीजेगा वहाँ पर आपको मिनिमम जो डिपोईट है सिर्फ 100 रपे का ह लिपोईट करेंगे तो आपको 200 रुप्य का बोनस मिल जाएगा स्क्रीन पर दियेवे सारे नंबर पर भी आप वर्टसर मेसिज करके भी आईडी ले सकते हैं तो लिंक है डिस्क्रिप्शन में अच्छा में पिन कर दिया है लिंक को क्लिक करिएगा वर्टसर मेसिज अगर आज ही आप डिपोईट भी करते हैं पांच और पर बोनस की तरह से मिल रहा है करना कुछ नहीं है लिंक है डिस्क्रिप्शन में पिन कर दिया लिंक को क्लिक करिएगा वर्टसर मेसिज करिएगा और आपको आईडी जो है मिल जाए कल्यान बुक के उपर तो इनिंग करिए सबस्क्राइब करिए इंजॉइ करिए इस मुकाबले को तो मैच का सूर्थियार यह एक टॉज इता ता मदुरही पैंथर्स ने पहले गेंद बाजी करने का निन्ने लिया और गेंद बाजी करते हुए जियांगे आप बले बाजी करते हुए नेलाई रोयल खिंग न दर तो क्या यह बना पाएंगे इस स्कोर को यह देखना होगा बाकी अब नले रोयल किंग ने अपना काम कर दिया है बना दिया है बीस और में दोसो ग्यार अनद छे विकेड नुकसान पर चलिए जरा स्कोर कार्ड की तरफ जी हां ओपनिंग करने आए अरुन कार्तिक और लखमेशूरे प्रकाश लखमेशूरे प्रकाश जहां वो शूनने के स्कोर पर आउट हुए एक गेंदी खेल पाए वही अरुन कार्तिक जहां बारा गेंदों में अठारन मनाया और चार चौके लगाए तब जाकर आउट हुए यहां पर जितेश गुरु स्वामी ने एक शतके पारी खेली ताबर तोड़ वो बल्ले बाजी थी 30 गेंदों मनाया पचास रंच चौके एक छक्का लगाया था स्ट्राइक रेट जो है 167 का था वही नितिश राजगोपाल ने भी धाकर बल्ले बाजी करी 50 गेंदों में 26 गेंदों मनाया और दो चौके और 6 बड़े शक्के लगाये स्ट्राइक जो है तो सो नब्बे कर रहा है आप लेले रोयल खिंग ने बनाये 211 रंचे विकेड नुक्सान पर 20 ओवर के अंदर अब टार्गेट दिया गया है 211 रंच तो क्या मदोरे पैंथर्स की चीम 211 रंड़ बना पाईगी क्या यह देखना होगा ब पारी खेली एनेस राज गुपाल 76 रंकी पारी खेली और आरी इश्वरन जिरुन दस गेंद में 39 रंकी पारी खेली और जिंका स्ट्राइक रिट जो है दुस्त नब्बे करा ये तीनों बल्ले बाजों ने चमकरन बटोरे इस पिछ के ऊपर अब चलते हैं ज़रा गेंद पार शून ने करा है हाँ पर पी सर्वनन ने आज पी के सर्वनन ने चार अवर किये तैतिसरं रं दिये एक विच्छन न्ने आज काफी महेंगे रहे तीन ओवर किये पच्पर न दिये एक विक्टिषन को यह मिला और च्ठीषन को चहे अपर जक्टीशन को एक एक गुर्याप्रीज सिंग को दो विक्टिषन को दो पूरा करना है क्विक्ट तब करना है जिमेदारी होगी सीहरी निशान के उपर शुरेश लोकेश्वर के उपर क्रिशन जैन के उपर विजय दित्ते के उपर जक्तिशन कौशी के उपर सौपनिल सिंग है एस श्री अभिशेख है पी के सर्वनन तक बलेबाजी है कहीं ने कहीं जो है अब मध्रोई पैंतर्स के पाद देखते हैं क्या करते हैं मध्रोई पैंतर्स की टीम बाकी आप सोब लोग कल्यान बुक के साथ जॉइन कर लीजेगा लिंक है डिस्क्रिप्शन में लाइचन पिन कर दिया है उसने को क्लिक करके वर्टसप मेसिज करिएगा और आईडी ले लिजेगा वहाँ पर आपको मिन्मम् ड़ोई पैस दिपईल आप से इसेरे से कर सकते हैं बाकी अगर बात की जाए है तो जोमृपिक करनेपर आपको 20शन का बोनस मिलता है करेंगे तो आपको 200 रुपे का बोनस मिल जाएगा स्क्रीन पर दिये वे सारे नंबर पर भी आप वर्टसर मेसेज करके भी आईडी ले सकते हैं तो लिंक है डिस्क्रिप्शन में अच्छा मैं पिन कर दिया है लिंक को क्लिक करिएगा वर्टसर मेसेज करिएगा और अपनी आ क्लान बुक के उपर क्लान बुक के उपर अगर आज ही आप डिपोईट भी करते हैं तो आपको 100 रुपे का बोनस जो है क्लान बुक की तरह से मिल रहा है करना कुछ नहीं है लिंक है डिस्क्रिप्शन में पिन कर दिया है लिंक को क्लिक करिएगा वर्टसर मेसेज करिएगा सब्सक्राइब करिएगा और आपको आईडी जो है मिल जाएगी कलान बुक के उपर तो इनिंग ब्रेक बस कुछी तरह में समापत होने वाली है आप सो लाइक करिए सब्सक्राइब करिए इंज्वाइब करिए इस मुकाबले को तो मैच का सूर्तियाल यह है कि अभी जीतेगी वो आगे जाएगी जो टीम हारेगी वो घर जाएगी तो यहां से अब अगर मधुरे पैंथर्स को इस मुकाबले को जीतना है तो दो सो बारण मनाने होंगे एक सो बीस गेंदों के अंदर तो क्या यह बना पाएंगे इस स्कोर को यह देखना होगा बाकी अब नल उनका अर्तिक जहें बारा गेंदों में अठारन मनाया और चार चौके लगाया तब जाकर आउट हुए यहां पर जीतेज गुरु स्वामी ने एक अर्षतक के पारी खेली ताबर तोड़ वो बल्ले बाजी थी तीस गेंदों मनाया पचास चौके एक चका लगाया था स्ट का लगाया स्ट्राइक जहें 130 का रहा आरिश्वरण ने भी एक नीचे आकर आखरी ओर्स में ताबर तोड़ रन बनाये 10 गेंदों में 39 की पाली खेली तीन चौके और दो चक्के लगाये स्ट्राइक जहें तो 90 का रहा है आप निदिस यहां पर एनस हरीश और पी अंदर अब टार्गेट दिया गया है उसलिया इनिंग ब्रेक जहां समाप्त हो चुकी है और गेंद बाजी करने के संदी वार्यर आचुके हैं ओपनिंग करने आए एस लोकेश्वर और सीहरी निशान पहली गेंद पर सिंगल आया है खाता खुला है एस लोकेश्वर का ओवर की जिया वाइड गेंद है यह वाइड गेंद है यह वाइड गेंद के साथ एक रण और जूडता हो मदुरही पैंथर्स के खाते में स्कोर आगे बढ़ता हुआ यहां पर दो रण बिना के सुनुसान के एक गेंद के बाद 119 गेंद में चाहिए 210 रन जीतने के लिए रिक्वार रन रेट है 10.59 ग्यार रन प्रती ओवर के हिसाब से यहां पर रन मनाने पड़ेंगे मधुरही पैंथर्स को अगर यहां से अब आगे बढ़ना है तो जी यहां से अगर आगे बढ़ना है मधुरही पैंथर्स को तो यहां रन मनाने पड़ेंगे सामने है सीरी न शान्त है स्ट्राइक पर फिर से बढ़िया गेंद यहां पर डॉट गेंद है कोई रण नहीं मिलेगा इस गेंद पर स्कोर अभी भी दो रण बिना किसे नुस्तान के दो गेंदों के बाद चले चलते हैं जरा आप सब की तरफ मुड़ते हैं जरा बात करते हैं तरुन शर्मा यहां से मुकाबला जो है वो काफी आगे बढ़ता हुआ यहां से चलते हैं जरा मुकाबले की तरफ और यह स्कोर है ना काफी बड़ा दिख रहा है मगर एक पार्टनर्शिब बिल्ड हो जाए शायद यह गेम वापसी हो सकती है मगर यहां पर पर फिर से बढ़िया गेंद यह खराब गेंद ही माफी जाएंगे वाइड गेंद है वाइड गेंद के साथ एक और जुड़ता हुआ तो यहां पर स्ट्राइक पर आते वे लोकेश वर दो गेंद में चारन बन चुके हैं और ऐसे रनों की तो बहुत जरूरत है आज मधुरई पैंथर्स को की वाइड म हैं माँ बले बाजी में स्टोंगनेस दिखानी पड़ेगी दोनों बले बाजложको ऑप्रिंग बले बाजों को चांस लेना ही पड़ेगा रनों की गती बढ़ानी ही पड़ेगी तो क्या लगत आपको रनों की गठी बढ़ाएंगे या फिर शुरुवास ही जटके देखते हैं किस तरीके से मुकाबला चलता है एक बार फिर संदीव वारे गेंड लेकर चलते हुए इस लोकेशनों को पटकी भी गेंड ऑस्टंग के बाहर कट करने गए गेंड और बल्ले का संपर्क हुआ नहीं कोई रण नहीं मिलेगा इस गेंड पर उच्छाल अच्छा है स्पिच के उपर क्रॉस सीम गेंड बाजी कर रहे हैं जानते हैं संदीव वारे की एक अदा विकेट अगर चटका दिये जाए शुरूआत में तो मुश्किले बढ़ जाएंगे यहाँ पर चले देखते हैं अभी तीन गेंड हो चुकी है चार रन बेना के सनुस्तान के केश्वर को एक और डॉट गेंड चौथी की डॉट गेंड है चोटा सा रिस्क ले सकते हो अगर रिस्क ले सकते हो तो ले लिजेगा क्या पता कुछ रन बनाई दें शिरुवात में उसके बादे क्लोज में आज जो हो देखने में पिस सरफेस में कोई गलती नहीं है एक स् चोटा सा रिस्क ले रहे तो छोटा ही लीजिएगा बड़ा रिस्क मत लीजिएगा यहां पर तो देखते हैं अब आगी किस त्रहीं से गेम चलता है लाइक करिएगा सब्सक्राइब कर दिए चानल को मुकाबले में अगर देखा जाए तो आज गेंड बाजी जब खराब रही है मदुरई पैंथर्स के बार फिर से अगली गेन लेकर चलते वे संदीव वालियर आउस्टन के बाहर ये गेन पढ़ने के बाद और बाहर की तरफ निकली है अंपार ने इसको वाइड करार दिया है यह वाइड गेंद होगी इस वाइड गेंद के साथ स्ट्राइक पे और इस लोकेश्वरी हूंगे और और पांच न आचुके हैं चार घंद के अंदर पांच गेंद हैं पांच गेंद हैं नोकरे चाहर गेंद हैं यह वाइड दबाव बहुत ज़्याद है एक सोला के दो अकिस दो साट रंग की है जरूरा त्रिकॉारं रंड़ेट दस तशनल साथ एका क्या लगता है आपको वाफसी होगी मुकाबले में या फीर शीदे सेद निकल लेंगे वह शीदे सीद Selak Спार मिलता हुँigt इस चान के साथ को और आगे बढ़ता हुआ यहाँ पर नौरं के से तो शायद थोड़ा बहुत मुमेंटम जो है विकेट अगर देंगे तो फिर तो देखिए मुश्किल हो जाएकर विकेट बचा रहा साथ रन पर कोई रन नहीं आए तो शायद काफी बढ़िया रहने की उमीद रहेगी आप चले देखते हैं किस तरीके से गेम चलता हुआ क्या लगता है अगर फिर से लोकेश्वर की गेंद इस बार लोकेश्वर को सीधी के सीधी गेंदी कलायों के सारे सीधे बल्ले से खेला जरूर मिडॉन की दिशा में फिल्टर मौजूद है कोई रन नहीं मिलेगा एक ओवर समाप्त हो चुके हैं नौरन बेना के से नुक्स के हिसाब से यहां पर रंस बनाने पड़ेंगे तो क्या लगता है आपको यहां से रंस बनते वे नजर आएंगे या फिर विक्टे गिरेंगी मुझता है कि बनने चाहिए भाई पिर सर्फिस तो बढ़िया है बाजस तरीके से बल्लेबाजी ने रोयल किंग ने करी है उस त समय बताएगा मगर मेरे तरस्त भाई मुकाबला काफी बढ़िया रहेगा चले देखते हैं राम सिंग सोनु यादव के हाथ में गेन थमाई गई है दूसरा ओवर राम सिंग सोनु यादव लेकर आएंगे सीहरी निशान्त होंगे स्ट्राइक पर और यहां से काफी बल्ले स्ट्राइबाजी करना जानते हैं राउंड यहां पर सीहरी निशान्त को आउस्टं के बाहर कट किया गेंद को फिल्टर के हाथ में यह गेंद गई है कोई रहन नहीं मिलेगा सुराज छेतरी भाई जुड़ चुके हैं हैलो सर, हैलो सुराज भाई कैसे हैं आप यहां से क् चांसे जरूर हैं इस मुकाबले के लिए मगर बहतर खेलना होगा पाउर प्ले को यूटलाइस करना होगा तभी स्कोर आगे बढ़ता हुआ नजर आएगा आगे चलता हुआ नजर आएगा चलिए एक बार फिर से मौजूद बलेबाज यहां सीहरी निशान थी हरी निशान को गेंद बाजी जए और वो कर रहे है राम सिंगस उनु यादव एक बार फिर से राम सिंगस उनु यादव दूसरी गेन लेके चलते और की लेक्शनम के बाहर यह गेन थी और बाहर की तरफ ही निकल जाएगी क्या पैड लगा था या फिर वाइड करार दीगे अंपायर जी यह वाइड करार दिया है एंपायर ने दसरन बन चुके हैं बिना के संवसान के एक दसरन लोग एक गेंद के बाद विकेट पढ़ेगा क्या विकेट की चांसिस तो बन रहे हैं अगर दिव फैक्टर भी है डिव फैक्टर जो है वो शायद गेंद बाजी करने में डिफिकल्टी पैदा करता है शुबाद शेवर हो जाने दिए शेवर में साट रन भी जोड़ने उसके बाद थोड़ा सा बल्ल बाज सामने मौजूद बल्ले बाज है और अशी हरी निशान अभी तक खाता नहीं खोला है एक बर फिर से अगली गेंद पुरहां पर रूम बना कर बड़ा शॉट खेला है गेंद गई है मिड़ ऑफ की दिशा में फिर्स मिस्फिड हो गई यहां पर और यहां से चौका मि पर और रुमाल निकल चुके हैं तो हो सकता है यह डिव फैक्टर जो है यहां पर जो है नेलाई रॉयल किंग के गेंद बाजो को भी परशान करेगी तो चौधर रन बन चुके हैं बिना के सिनुस्तान के एक दिशनलव दो गेंद हो चुकी है सीहरी निशान थे स्ट्राइ और कट करने गए यहां पर जी हां जी हां सीधा था यहां पर थर्मिन के फिल्टर के हाथ में मार बैठे शौट अच्छा था गेंद भी अच्छी थी मगर फिल्टर की कैज भी अच्छी थी तो तीनों चीज यहां पर अच्छी लगी मगर यहां पर रन नहीं मिला इस याद आपने चटका यह पहली अपनी विकेड इस पारी की और बढ़िया गेंद बाजी जी यहां देखा कि गेंद थोड़ा सो दूर रखेंगे तो शायद चांसेज रहेंगे और चांसेज को पूरा भरपार पर इस्तमाल किया है रूम दूर रखा यहां पर कहीं ने कहीं कौन बचाएगा यहां पर जो है मधुरी पैंथर्स को तुम एम पेमांजी ने पकड़ी है कैच राम सिंग सोनु आदव ने करी है गेंद बाजी और चार गेंदम चार मराके सीहरी निशान पविलेंज जाते वह यह दित्ते आये हैं बल्ले बाजी करने के लिए यह बी ता सब्सक्राइब करिए चैनल को और जुड़ जाएगा हमारे साथ इस मुकाबले में मगर देखा जाए तो खेल जो है काफी मुश्किलों भर आप चुका है यहां पर मदरोई पैंथस के लिए विए दित्ते आये हैं बाहात के बले बाज हैं विए दित्ते देखिए किस तरीके से खेलते हैं एक बार फिर से अगली गेंद यहां पर स्लोर बन गेंद का पुल कर दिया गेंद को गेंद जारी है डीप मिडविकेट दिशा में लेजिए चौका मिलता हुआ इस गेंद पर एक और बाउंडरी आती वी सोर में और विए दित्ते हैं चौके के साथ जी हां चौके के साथ अपना खाता खोलते हुए तो पांच गेंद हो गई हैं इस ओवर की नौन आ चुके ह थोड़ा शौट अफ लंड गेंद जैसे ही करा है तो बलेबाश को पूरा मौका मिल जाता है किसी भी दिशा में शौट खेलने का तो यहां पर मिडविकेट दिशा को टार्गेट किया ठरर रन ने एक विकेट नुकसान पर इक तुशनलों पांच गेंद के बाद 109 गेंद बन चुके हैं अभी आखरी गेंद बची है इस पारी की जीए आखरी गेंद बची है इस पारी की अब देखते हैं आखरी गेंद में एक इस तरीके से अभी यह शौट लगाएंगे अठरर रन एक विकेट नुकसान पर चली चलते हैं जड़ा मुकाबले की तरवे और फिर पर होंगे भीए दित्ते तीन गेंदों में पांच रमनागे खेल रहे हैं दो वर के समापते के बाद 19 रन एक विकेट नुकसान पर मदरोई पैंथर्स का स्कोर है 108 गेंदों में चाहिए 193 रन जिया एक 208 गेंदे है 193 रनों की है जरूरत रिक्वार्ण रेट 10 दर्शनल उसाथ दो का है पावर प्लेट ठीक चल रहा है मगर एक विकेट खो दिया है यहां से और काफी बढ़िया रहेगा काफी बढ़िया रहेगा यहां पर अब देखते हैं किस तरीके से गेम चलता है लाइक करि है वो जुका हुआ है मर दुनों बल्ले बाजो को स्टार्ट लेना पड़ेगा जिस तरीके से खेला है चलिए अगली यहां पर फिर से लेक्ष्टम के बाहर यह गेंद है और वाइड करार दी आए इस गेंद को इस वाइड के साथ एक रन और जोड़ता हो अबीस रन दो ए कोई रनदीर भाई के साथ जूड रहा है मेरा कुछ भी नहीं है मेरा कोई नाम नहीं है अपने परसनल रिस्क पर जुडिए सके साथ मेरें से कोई भी ऐसी बाक्bulth चेथ नहीं है आप मिलते हैं वैसे मुले मुझे मिले हुए जिनको वो नबर दे रहे हैं पर अप उनकी अ सोड़ देंगे किसी को वह मुझे आके बोलेगा या तो नंबर दीजिए नहीं और या तो टेलीग्राम चनल दे रहे हैं तो फिर किसे करवाई यह नहीं तो यहां पर यह बता दरों पहली मैं आपको किरंदीर पांडे भाई हमारा तरह लाइव चैट में जुड़ते हैं मैं नहीं जानता हूं तो जो बाई जुड़ रहे ए अपनी गरेंटी पर जूड़िएगा हमारा कोई भी इसमेहात् नहीं रहेगा ध्यान रखिएगा हमारी टीम नंलेयर किंग हैं यहां पर सपोर्ट कररें जुड़े है हमार साथ हमारी टीम यहीं मिलती है लाइफ चैनल पर ही लाइफ स्ट्रीम में हम टीम देते हैं कहीं टेलिग्राम नहीं है कहीं वर्टसप नहीं है जोड़ रहे हैं तो अपनी रिस्क पर जुड़ियेगा भाई या उन्हें तो फिर मुझे मत कहिएगा बाद में चलते हैं जरा मुकाबले के तरफ और इस मुकाबले में स्कोर हो चुका 21 रन एक विकेट नुक्सान पर माफ कर यह संदीप वारियर जो है वो गेंद बाजी कर रहे है तो अब ड्यू फैक्टर जो है वो चल रहा है इस ड्यू फैक्टर का फाइदा क्या उठा पाएंगे य चानल को तीसरा ओवर चल रहा है और पाउर फिले में अगर देखा जाए तो करेंट रन रेट अभी भी यहाँ पर जो है नौद रसलों छे नौ की है रिक्वार रन रेट दसलों साथ एक एक बार फिर से लोकेशन हैं स्ट्राइक पर यहाँ पर मिडल स्टम पे एगें ती स 15-उन एक के नुकसान पर 22.2 गेंदे हो चुकी है और ऐसी बांडरि जो है बटोरना होगा पूरे लगातार 20 ओर में एक बांडरी जी हर ओर में एक एक बांडरि या दुदू इस बांडरे में इसेностि इस तरीप से गेम होता है यहां पर एक बार फिर्ट से अगली गेंड लेक्स्टम पर गेंड ती कलाइग उसारे फिर्ट टेला दिया गेंड को मिड़ विकेट दिशा में चलता हुआ यहां पर इस यहां पर चलते हैं जब मुकाबले की तरफ सिंगल लिया इस गेंड पर चलते हैं जब स्कूर के तरफ बढ़ते हैं यहां पर स्कूर हो चुका है 27 रन एक विगेट नुकसान पर दोदेशन अफ तीन गेंदे हो चुकी है इस लोकेश्वर साथ गेंदों में ग्यारान बनाकर खेल रहे हैं और जुड़ चुके हैं हमारा साथ भाईया मदुरह जीत ज सब्सक्राइब करना तरहां कि अच्छा नहीं हो रहा है भाई इसलिए मैं नंबर नहीं देता हूं यह आदमी बहुत बहुत बोलता है देखिए रंदीर पांडे बाई किसी को कुछ मत दीजिए कर दो को कुछ हो चायाएगा कोई कुछ कर लेगा प्रस आप जाओगे मुझ तरफ बढ़ जाएगा अफ्रोज भूल गया था मैं नंबर दे दो भाई कोई भी नंबर अगर आप शेर करता हो दिजाए मैं तुरंट ब्लॉग मार दूँगा ध्यान रखिए बात को मैं नंबर डिलीट कर दूँगा अफ्रोज भाई मैं आपको वहां कर रहों अंदिर कोवर के अंदर स्कोर हो चुका अभी 29 विगेट नुकसान पर दो तरशनलों पांच गेंदे हो चुकी है एस लोकेश्वर 9 गेंदों में 13 में खेल रहे हैं और मुकाबले में काफी बढ़ी आए नंबर देने की ज़ुरत क्या है यहीं आकर देख लिए ना लाइव चैट ज जा कर लग गया था बाउंडरी पर जाकर लग गया था बाउंडरी पर जिया बैलेंस नहीं कर पाए अपने आपको फिल्डर मोहन परशान जाकर गेंद को लेकर गेंद है बाउंडरी के अंदर शायद थोड़ सा चेक कर रहे हैं पायर जी आचे रहे पूरे यहां पर आइस ओर में आए तीन ओर समाप्ति के बाद स्कोर हो जाएगा 35 एक विकेट नुकसान पर तीन ओर की समाप्ति के बाद भी यह दित्ते होंगे यहां छब रहा है सर्फिस बहुत बढ़िया चल रहा यहां पर और मुकाबला जो है थ्यान रखेएगा ध्यान रखेएगा जिन भाई से आप बात करें यह कई लोग कई बंदें ऐसे होते हैं कि दो लोग ही एक ही जगा मैसेज करतें आपने आपको चैट में सामिल करतें और आप सरसे लोगों को पसा लेते हैं तो ध्यान रखिएगा कि दो लोग भी एक ही जगा चैट कर रहे होते हैं वह उसका नाम लेता है आपको नमबर ब्लॉक होगा डर्ट विदाउट वार्निंग मैं कहा रहा हूं नंबर मत दीजिए लिंक दीजिए अपना बात करिए चैट फ लोगों को जानता हूं भाईया इतना परसान करेंगे अब जानते ने मिरे साथ मैं दो साल से ही काम कर रहा हूं मुझे पता है मेरे स्ट्रीम पे कितने लोग आते हैं बात से सहमत है बिलकुल परशान काम ले भाई मैं इसलिए आपको कह रहा हूं कि नंबर मत दीजिए आप अराम से अराम से इंजॉय करिए चैट को यार कोई दिक्कत नहीं है आपको ऐसा कोई काम की बात होगी तो मैं खुद कह दूंगा मैं सला दे रहा हूं एडवाइस दे रहा हूं फ्री की है ले लो चला एक बार फिर से लेक्ष्टम के बाहर ये गेंती वाइड करार दिया है एक रन और चुड़ता हुआ एक तालिस रन बन चुके हैं यहां पर एक विकेट नुकसान पर तीन दिशनल दो गेंदे हो चुकी लगानिकी है से आएडी लिया मगर मुझे कहलना नहीं आता है स्बीस बता दो कैसे क्हलो जेकिए वहां पर लिखा होगा ना राशिट चैनल भाई कि वहां पर कहीं ने कहीं आपको दिखा थीम पर आपको लगाना ओपर नीचे और देख लिजिए लिगा दीजिए लिए प फ्रॉड अठारा आज़ार तक का बिलकुल विनोद भाई मैं तो सला दे रहा हूं रंदीर भाई अच्छी हो सकते हैं मगर इसका फाइदा कोई और भी उठाएगा वो करेगा वो करते कर सब करना शुरू कर देंगे मैं वन पर हूँ ठीक है वाई ओके धन्यवाद चलिए स्क इकोर बढ़ रहा है और आगर चलता रहने दिजिए गा चलते रहने दिजिएगा और मॉऊ-पर Свण चलते दना मुकाबले की तो सकोर हो एक और शक्का आता हुआ इस गेंद पर शक्के के सा स्कोर पहुंच गया है 47 रहने एक विकेट नुक्सान पर तीन दिशनलों चार गेंदे हो चुकी है अभी भाई माहौल बन गया है मैं कहा हूं मदुरही टैंतर जिन्हों नहीं पकड़ी है 25 25 परसेंट अमाउंट से रखो सब्सक्राइब और 55 होगा नहीं वाइक कुछ नहीं है 55 25 है जाके परसेंट अमाउंट से खेल डाली है और एक और विकेट सोने आदब प्लीज भाई अब मुश्किल है बनादो भाई बना दिया रून बाई चेक कर लिजेगा यहां से स्कोर हो चुका है 47 रहने एक व विल्डर मौजूद हैं अमकर फाइल की दिशा में एक रन मिलता हुआ इस गेंद पर भाई आप थोड़ा मज़ा आ रहा है खेल में क्योंकि ड्यू पढ़ रही है और यह जब पढ़ती है तो मज़ा आता है माज़ा आता है अरुन भाई अरुन भाई अरुन भाई अरुन सब्सक्राइब करेंगे ओड्स को बस थोड़ा सा बनने दीजिए रंस मज़ा आएगा खेश खेल पर इस रिस्क लेना हो 25 परशंट समाउंट से लिएगा ज्यादा रिस्क मत लीजिएगा उड़ना होगा तो उड़ा देंगे को टीन पर भरोसा बहुत काम है एक बार फिर स चाहिए जीतने के लिए दस दसनलों एक नौ का रिक्वार अंडेट 15 और तक यह ग्यारा का रिक्वार मेंटेन रहा ना तो आखरी में पांच पचास बंते बंते हैं यार ओमकार बंसल भाई करें सम्पी जीतेगा भाई अब बनने के चांस जीतने चांसे बन रहे हैं भाई रिवर्स कर दो लॉस जीरो करके 25 अमाउंड से खेल जाओ अब एसमपी खेल जाओ रिवर्स करदो गेम को ज्यादा मउंट लेनी के जोरत नहीं है कैश ओट कर्लो या तो फिर थोड़ा सामाउंड जो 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 कैश ओट करा है उसमाउंड को जाके असाम पी लगा दो इत कुल देखो कोशिश कर रहा हूं कि आपका रिकार हो जाए मैं चाहता हूं कि 90 पैसे आए कम से लॉसकर बुक्सर तो हो जाए आपका और तो थोड़ा प्रॉफिट जह हो निकल जाएगा देखो जिसाब सब किस लग रही है पिछ अच्छी बल्लेबाजी करने के लिए मोहन पर सीधे बल्ले से खेला है डीब मिडविकेट दिशा में दोरन मिलते वे इस गेंद पार राउट का एक चांस हुआ है लग तो रहा है कि पहुच गये हैं आप पर स्ट्राइक रंड पर वी अधित्य पिच्छानवे गेंदों में 601 चाहिए जीतने के लिए क्या लगता है चलेगा कुछ न कुछ तो होगा ही इस मुकाबले में पहुच गजी पहुच गये हैं भी दित्ते कोई आउट नहीं होंगे आप बांगलदेश को क्या हुआ घर पे दोनों में अचार बिल्कुल हार गया सिर भाई यही तो खेल होता है खेला होता है आज टीन पिल में खेला हो बें शुरू से कहा रहा हूं मगरा मुझे फील आ रहे हैं कि खेला हो बेस मैं इसलिए एसंपी पे 25 परसंट अमाउंट जो हो यूज कर सकते हैं आप चाहाप रॉफिट से करिया रिस्क लीजिए रिस्क ले सकते तो लीजिए गा वनना मत लीजिए गा बाग्या संपी के सर्फिस ठीक लगा रहा है तो बिल्कुल जुर्मायू ने मेरे कहने पर लगाए थे अब रोयल किंग के उपर अपना कैश ओड कर लिजिए जो मौन प्रॉफिट का होगा उसमें से 25 परसंट अमाउंट लगा दीजिए पूरा ही लगा दीजिए एक दिन नहीं जीतेंगे त मैंच बहुते को में स्कूरिंग राउंड हाइच हुआ तक ही ना बता दिया था वाई उस मैच में हाइँ इस में बियुकरुंग मैंच करती है और ये पिच यह फास्टर गेंद बाजो को मतदत करती है मुकाबला काफी बढ़िया रहेगा इस पिछ पे भी अच्छी बैटिंग सर्फेस अच्छा है भाई ड़लान होती है इस पिछ पी थोड़ सा रन बनते नदर आएंगे इस पे भी बागी पहले में भाव आया तो दूसरे में भाव आने के चांसे रहेंगे दूसरे में भाव पट्टी वो हो रही है मगर उससे पहले आप सो लोग कल्यान बुक के साथ जॉइन कर लिजेगा लिंक है डिस्क्रिप्शन में लाइचर में पिन कर दिया है उस लिंग को क्लिक करके वाटसाब मेसिज करिएगा जहां पर मिनिममम डिपोजिट सुर रपे का है मिनिममम आइडी क्रिएट करवाईएगा और अपनी आइडी जैव ले लिजेगा पहले डिपोईट करने पर आपको बीस प्रशन का बोनस मिलता है माने जाजार पर डिपोईट करेंगे तो आपको यहां पर 200 रुपे का बोनस मिल जाएगा तो फटर जाकर जॉइन करते रहीएगा लाइक करते रहीएगा सब्सक्राइब करते रहीए चैनल को और यहां पर इंच्वाई करिएगा इस मुकाबले को एक बार फिर से बढ़िया गेंद यहां पर एस मुहन प्रशान की कोई रण नहीं मिलेगा इस के इंद पर क्या वनन बन चुके है 94 गेंदों में 161 रनों की ह मुझे लगता है पाउरपले के बाद संपी फसेगा नहीं भाई आश्वाई नहीं अफसेगा मैं बता रहूंना यह पिछन देखो क्या होता है अभी जैसे से रात और बढ़ेगी डियू और बढ़नी शुरू हो जाएगी पहली पारी में ही डियू डियू आ गई थी तो द करेगी यह आश्ट्रेलिया पेला करेगी बाइब रावन सामर्या भाई तेखें ट्रेडिंग करते हैं तो ट्रेड कर लीजेगा एंगले फिर आज भाव देशकता है आज हैं अच्छा मैस है वहाँ पर रूमान्चेम मैं सूब्य बढ़न पर तो थोड़ा सा रुके हैं यह आपर बावन रन बन चुके हैं रिक्वाइडरेंड दस दसनलों चार तीन का हो चुका है बानवे गेंदों में एक सो साथ रनों की है जरूरत क्या लगता है आपको इस मुकाबले में कुछ का माल होगा चले देखते हैं क्या होता है फिर से आप लग ऑस्टम पे गेंदी स्व गेंदों 32 नम्रागर खेल रहें और ऐसे ही चलेगी बल्यबाजी एसमपी फॉर्म में वागे वही है एसमपी का गेम चलना शुरू हो चुका है तो तैयारी कर लिजेगा लॉस कट बुक्षट भी करवाएंगे साथ साथ में 25 परसेंट एंट्री ली है उनका लॉस कट बु ओके आखरी केंदे इस सोवर की मुहन परशांत की सामने लोकेश और पठकी वी गेंट कलायों के सारे खेल दिया लॉंगोन की दिशा में एक रन मिलेगा इस केंद पर उड़ादो भाई उड़ादो गोड़े का सावरिया भाइब बिलकुल उड़ाएंगे और वोमेंस् वाल मैंच में कमेंटरि करते हैं बाकि पहले में भी और चेंज हुए थे इस वाले मैंच में बूप छेंज होंगे और दुसरे में ब कि प्रूम के हमार साथ सस्कोर हो चुका हैो और शेपाँच और समापति के तो मोमेंटम तो बना हुआ है का मोमेंटम बना हुआ है बस यह कि विकेट नहीं जाने चाहिए तो बढ़िया मैज खुल जाया गए बढ़िया है जो ट्रेडिंग करते हैं उनको में समझ वह में समझ लगाया वह अपने माल जो है वह कहीं ने कहीं प्रॉफिट अमौंट यह वह फिट कर दिया फिर से वहीं और मिल जाएगा तो लौट डॉबल प्रॉफिट जो है कमा सकते हैं घंशाम चोद्री आपका नाम ल करो ट्रेडिंग करने के लिए कल्यान बुक पर जॉइन कर लो भाई लिंक है डिस्क्रिप्शन में पिन कर दिया उसे लिंगों क्लिक करके वाट्सब मेसेज कर दो लिख दो भाई क्रिकेट लाइव हिंदी से आया हूं तो भया वहाँ पर आईडी मिल जाएगी एक्स्चें करने आए हैं गेंद बाजी पहली डाले थी पाउर प्ले का याखरी ओवर है और ध्यान रखिएगा मदुरई यहां पर नेले रोयल किंग के जो मेन गेंद बाज वह हैं पैमोंजी इनको अच्छे कासे विकेट मिलते हैं बाद में नहीं बोलना है कि नहीं बोलो राजा अल है सुरंदर सिंग सुरंदर सिंग बोल रहे हैं मुश्किल है अभी पाउर प्लें तो ठोकेंगे ना चलिए चलते हैं अगली गेंद की तरफ एम पैमोंजी के सामने बाइहांत के बलेबास भी यह दित्ते हैं स्ट्राइक पर एक बार फेर से अगली गेंद पेमांजी के बाउंडरी लगानी पड़ेगी यार एक बाउंडरी तो लगानी पड़ेगी और इस मुकाबले में हो सकता है कि जीते नेले ही मगर आपको और जरूर मिल जाएंगे ट्रेडिंग करने के लिए कृष्णा भाई लगातार एक ही मैसेज भेजेंगे तो भी थुर्दरन सब्सक्राइब हो चुकी है कोई हमें मनवा दो बैटिंग में अच्छे खासे हार जाते हैं तो इंकम काफी है अगर इंकम अच्छी है तो इनकम काफी है यहां पर सामरिया बाई आद दोनों पचास-पचास मारें या राम चंद्रा नागर भाई बिल्कुल हो सकता हमारे औ उस दिन वहाँ था मध्रोई पैंथर्स और आई ड्रीम तिरप्रों के बीच मोधा लाश में मध्रोई पैंथर्स ही जीतते नजरा यह बाफिर सब्सक्राइब करने गए थे कोई रण नहीं मिला इस गेंद पर पांच निशनलों चार गेंदे हो चुके है पार यह शटा पा सब्सक्राइब पहुंचे तो पक्का मिलेंगे आप से बुलान बाई जूड़ जाएगा हमां से इंस्टाग्राम पर भी एड़ेट मिश्रा अंडर्सकोर दीवाकर मेरे इंस्टाग्राम प्रोफाइल है ओमकर भाई करे कल फिल्फिंट कहां बनेगी इस्टाग्राम पर जा मिलता है बहुत बेकार साइट है यार कभी पेमेंट तीन तीन दिन चार्शे दिन रोग देते हैं कभी इनके और से बिदलते नहीं है बहुत बेकार है छोड़ दीजे खेलना है सब भाई लोग लाइक कर दो शेयर कर दो चैनल को बिल्कुल बाई स्लोर वन गेंद एक बार करनी होगी पेस करेंगे तो बाउंडरी के बाहर जाएगी यहां पर भाई करेंगे देखो मैच से चल रहा है धरम सिंग जुड़ चुके हैं हमार सब्सक्राइब कैसे हैं फनी क्लिप्स भाई करें नारक नहीं रोयल किक भाई लाजवाब कॉमेंट्री पितांबर चंद्रा चंद्रा भाई कहने धन्यवाद प्रतंबर भाई कैसे हैं लौफ उस्त्रेइलिया फैंटसी दुणिया करें इंडिया सिधा ओस्ट्रेइल यह क्या बात कर रही रोह यहां पर जस्राज वर्ड भाई करें हाइडियर लव प्रॉम कनेडा से जुड़ marksad पहबले में सब्रेय प्रेक गलफन्ट तो यहां मिलेगे कोई प्रेंग का प्रियम निकल जाता है कभी-कभी पाइस सेकंड बैट में बाद में नहीं बोलूँगा नहीं बोलें राज बाइब को बात को हमने बिल्कुल सुन लिया आपकी बात को यहां पर किसी भी कंट्री में छोड़ दीजे खेलना इस पर बहुत ही बेकार है इसमें और चेंज होते नहीं है एक टीम पर लगा के बैठेर होगे बेकार हो जाएगा जिंदगी पर बार क्रिकेट एक गेम ऐसा है कि एक टीम पर लगा के नहीं जी सकते आपका भी भी यहां पर जो है इंको थर्ड में दिशा में धकेला है लक्ष जैन के इंद बाजी करने आए थे इंपक्ट पेर के रूप में लिया गया है लक्ष जैन को और लोकेश्वर ने चौका बटो रहा है जी आए 66 रंस लॉस ओफ वन विकेट छेटेशनल यह गेंध हो चुकी है जो भाई वनेस प पाइब कोρά जाया है यहां तो सभी इस सफरी जगापे निकीना कों यहाँ ऑम यहींपे फी पैसे ने व्याल चैनल बिलकुल सही बात है ज़ुड जाईएot पर जरूर आना बडूळकुल तिरह फूर आ जाएंगे भाई तिरपूर की टीम भी देखनी है यार यह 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 वाढ त्रिवांच वाला होता अगर उसमें कैए टीमिर लगा के है अकर आप आप elle मैच करोगे एक्सचेंज और इसमें कभी मैच नहीं होगा इसलिए प्रोफेश्जनल प्लेयर्स एक कहते हैं कि एक्सचेंज में खेलों करके थार खेलों नहीं को मैं है और फोबITH रहाँ आहँ पर दिया पर लगा कि आपक्र पर लगा किअधिवी जाएंगे त fodना प्रॉफिट्म तो पैसा हमेशा मैंस मिलता आपको पता यह एक्षेंज में प्रोफिट बुक करके निकल गया दूसरी टीम लगा के बैड़ गया वह और चेंज हुआ उसने प्रॉफिट कमा लिए तो चेंडिंग करेंगे तो जिन्दीगी सफल रहेगी आपके अगर यह एक जगा टीम पर लगा के देखते रहेंगे पूरे मैच के तो कुछ नहीं हो सकता क्योंकि क्रिकेट जह है वो हर गेंद पर घूमता है मुकाबला चलिए देखते हैं क्या होता है स्कोर हो चुका है साथ ओवर के समापती के बा हो सकता है आप यहां से बल्लेबाज वो पर ओवर दस रन तो निकालते हैं चलें यहां से सर एंपेल कैसा है वो तो सर नॉनमल गेम है उसमें तो आपको फैंटेसी वगरा खेल सकते हैं फैंटेसी लिए ठीक है अगर ट्रेडिंग नहीं करता तो जिन्दीगी प्रबाद है जो प्तव प्रफ्लाइब दिया सुधीर चोहन भाइब आपका रिप्लाइझ दे दता हूं कहांगए मैसिज आपकर पढ़ तो लिया था मैने यहां पर भाई फेर प्ले ठीक है पर खेली सुधिर प्तान पर फेर प्लेपर दिक्कत यहें कि सारे मैच यहीं आते हैं सारे सब्सक्राइब करता है यहां पर जो है इस खेल में मज़ा आने के उमीद रहेगी यह देखते हैं लिंक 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 दो सब्सक्राइब करें लिंक लिए यूट्व पर चासों वीडियो पड़ी है उन वीडियो को देखके आप खुद भाखुद खेलना सीख सकते हैं और इक पर सीख गए तो जिंदगी में जल्दी से हार नहीं हो ट्रेडिंग करना वाला जो है वो निकल जाता है आप जल्दी से मैं ट्रेड कर सुक्त हो मैं खुद लाइफ देख रहा हूं उस कलैन्ट बुक के ऊपर और खुद उनकी आईडी पर ही खेल रहा हूं तो आप भी खेशतने हैं आप भी जी सकते हैं चली चलते हैं जरह मुकाबले के तरफ भाई बिग बैस्ट लीग कर रूल क्या होते हैं ब बार थे बल्लेबास भी अधित्य चक्का बटोड़ते वे इस ओवर में यहां पर एक और बड़ा शॉट एक और शक्का आता हुआ यहां पर यह तो लग रहा है कि बल्लेबास मुमेंटम जो हो बना रहे हैं स्कोर हो चुका है चीयत्तर रने कि नुकसान पर साथ चलंद दो इंग्लाइड मुमें या रजा आशु बाई ट्रेड करते तो कर लिए पर चांसे तो जीतने के कहीं नहीं कहीं आप यह कोई वीडियो वगेरा है या मुझे समझ नहीं आता है आप से राजपूत भाई आपको आईडी लेनी है आपको एक्सचेंज खोलना है यह आपको सिर आप अच्छे समझ गए ना तुझे लगाके टीम को बैठे वेना उसमें अभी नीचे जब टीम आई थी लॉसकर बुक्षेट कर सतते ते मगर यहां पर चांस बन गया है क्या एक और विकट गिरता हुआ रूप में जी यहीं नहीं चाहती थी अम मधुरई पैंथर्स और अब मोहन परशांद के इस ओवर में एक रूप में विकट गिरता हुआ लेजिए जटका लगता हुआ यहां पर दूसरा जटका मधुरई पैंथर्स को 66 रंदोर विकट नुकसान पर 77 गेदे हो चुकी है विए दित्ते जहां पर जहां पर जहां एस लोकेश्वर जहां वो जहां पर खेलना सेफ होगा ना बेलकुल प्रेम चुपड़ा बाइस तो हम तो रुके हैं आप माँ पर खेलेए बड़ा खेलें इतना बड़ा खेलेंगे राम से जीतिएगा और कहीं और को दिखते तो अब दूसरी बिदा दूँगा आपको टेंशन मतलिए घवरायन नही है आपर चले विकेट आता हुआ यहां पर तो और आप सौपनिल सिंग को भेजा गया है बले बाजी करने के ध्यान रखेगा अगर आपका लिंक के थूइन करें ठीक है लिंक सकते हैं के लिंक है में डिस्टिम्स के रहें करेंगे भी अबही कोई दिक्कत नहीं आभी तीन में मैंच दो मैंच बाकी चल रहा तीन मैच बाकी है उसके बाद कई ली काने वाली है हमार साथ जूड़ जाएगा बढ़िया टीम दे देंगे आपको अराम से कवर हो जाएगा मगर देखे खेलिए एक्सचेंज पर ध्यान रखिएगा एक टीम पर लगा के बैटने वाला नहीं जीत पाएंगे इसका अगर एक मुकाबले में आपने घबराना नहीं है चलिए देखते हैं क्या होता है इस मुकाबले सूर्तिहाल सो अपनिल सिंग आये जरूर है अच्छी खासी बले बाजी करते जरूर है यहां पर पर सुचिशन यह है कि रिक्वार रन रेट यु मैंटेन रखना है ग्यान दसनलोग श है बटोर नहीं होगी आप देखते हैं क्या करते हैं ड्रीम भाई करें हाँ वाई हाँ वाई वाई बिल्कुल ले लिए शोर मैच फिक्सिंग मैच उड़ेगा है नर्कों को खालो बल्काव सचिन भाई भाई यह तोंटिफाइब परशंट का यह रिस्क होगा जो रिस ले स पर यहां पर अगर देखो तो बैड़ यहां पर मैं नाम नहीं लूंगा मुझे इंस्टाग्राम पर फॉल्व करिये मैं नाम लूंगा चार्ज़ज़ बगर नहीं है मैं करें लूंगा बास्लाइव स्व्च नहीं होते हैं ठीक है विड़ाऊ को चार्ज़ज़ नहीं होते हैं ठीक है फूल दूपी है तो ब्लप City लिजएगा चेक करिएगा समझीएगा तब फिर बढ़न तो फिर अपने अपने लेगे लेगे इटली वाले भाईया आपके यहां पर और वेबसाइड वह जहां रहती है अगर देखिएगा तो सर्च कर लिजेगा क्रिकेट एक्सचेंज करके सर्च कर लिजेए नहीं नाम बता दूंगा आपको इटली में हो तो आप लाइक करिए गा लाइफ करिए गा इस अखरी चार गेंदों के अंदर साथ रंच चाहिए थे बने नहीं थे और तो अहां पर जो है मधुराई पैंथर जीत गया था मधुराई पैंथर लगाता दो डिफेंड की हैं स्टूर्मेंट के अंदर टॉस जीत कर पहले बैटिंग करते चाहीं डिफेंड करता तो सब्सक्राइब कर दिए चानल को इंच्वाए करिएगा इस मुकाबले को मुकाबला सूपर से भी ऊपर रहने की उमीद है अब देखते हैं क्या होता है फिर से हाप पटकी वी के इंद वी अधित्ते को पुल की आइस गेंद को गेंद जारी है सिधा मिड़ विकेट दिशा इक यासी रन दो विकेट नुकसान पर मैंदोरी पैंथर्स का स्कोर है निदिश यहां पर एंडनेस हरीश को बुलाया गया गेंद बाजी करने के लिए बाएहां के और सब्सक्राइब बाज है चार मुकाबले में सिर्फ दो ही विकेट चिटकाएं यहां पर ओमपट स्वा साफी कामियाब रहेंगे मगर बीच बीच में आपको एक एक बाउंडरी बठोरनी होगी को कि रिक्वार्रेंड को दस ग्यारा या बारा तक बारा भी होगा तब ठीक है मगर ज्यादा जो है रिकॉर्टेंट रखें आप और जुड़ जाएं इस मुकाबलें विल्कुल भा का एक रण मिल गया है 68 गेंदों में 130 रण चाहिए जीतने के लिए 11.38 एक बड़ा ओवर चाहिए 15-20 रण का देखो मुमेंटम फिर कैसे होता है 15-20 रण का एक एक रण का ओवर आ जाए मज़ा आ जाएगा भाई आगे कौन सी लीग आएगी कितनी तारीख से चालो होगी आपका तो लीग बहुत सारी हैं आप देख सकते हैं आप पर फिर से ऑस्टन के तरफ गेंद थी ड्राइब किया है इस गेंद को पॉइंट की दिशा में गेंद कई है एक ही रन मिलेगा छे रन आइस ओवर से और यहां से ओवर के समाप्ती होती वी नौवर समाप्त हो चु सबसे अच्छी है जिसमें लॉस बहुत कम होगा भाई एक्सचेंज में खेलिएगा जहां मर्जी खेलिएगा खेलने का तरीका आपको आना चाहिए आपके होंगे प्रेडिक्शन आपकी होगी क्योंकि कोई किसी को जिता नहीं सकता भाई मेरे मेरे जो एनलेसिस कहते थे त एंट्री लेकर लॉस कट बुक्सट कर सुका होगा वो तो बैठ के राम समयाज देख रहा हो उसको फरक नहीं पड़ेगा जिसका आपकी आपकी भूग पर डिपेंड करता है आपको भूग कितने लगी है आपको पांसों के लगी है पांसों के निकल जाई है आप सोच रहे है कि एक ही दिन में जो है मैं महल खड़ा कर लूँ एक ही दिन मुर्गी का जो है पेट फार के सोने कंड़ा खालो तो वह नहीं हो पाएगा दिन का एक अंड़ा लीजिएगा जिंदीगी सफल रहेगी आप लंका प्रीमेर लीग का भी है मगर बारिश चलते फ़र सब मौसम चेंज होगा तब ही वह कराएंगे लंका प्रीमेर लीग रहती है देखते हैं क्या होता है यहां पर जो समझदार होंगा समझगा बूंद-बूंद सागर बनता है एक दिन में महल खड़ा नहीं होता तो चुप चाप से इतने का रिस्क ले रहे हैं जितने का रिस्क ले रह यहां पर पक्रशांत कि दितने चॉतर रहा है नभैरंट बन चुके हैं दो विकेट नुकसान पर नौत श्र्म दो गेंदे हो चुके हैं चोंसट गेंदे में 122 रंज चाहिए एक बड़े ओवर की धरकार है भाई आप एक दिन में कितना इतना कितना खार लेते हो बाई कितना कर लेते हैं स्ट्रीम जतनी मिल जाए मैं जोतने कर लेंगे भाई थोड़ा सरीर का भी जवाब देने पड़ता है आगया मैं परतीक शर्म बाई बिल्कुल सभी टाइम पैंच ओका लगा है आप यहां पर चलते हैं ज़रा मुकाबले की स्ट्राइक पर मौचूद बहले बास हैं यहां पर जवी दते हैं पर फिर से ऑस्टन के बाहर यह गेंद कट किया है वकर गेंज जाए कि पॉइंट के दिशा में फिल्टर मौचूद एक होई रन नहीं मिलेगा इंग्लैंड उस्ट्रेलिया पर लगाओं क्या पिछले मैच में हारी है बट आज चांसे उस्टेले के दिख रहे हैं बिल्कुल सही कह रहे हैं और चांसे तो है आज एक फेवरेट तो हार वसे फेवरेट टीम हार चुकिए बार्मदेश लगता नहीं कि इंग्लैंड जीते कि मैच इंट्रस्टिंग होगा ध्यान रखेगा सीट की मैच भाई ठीक हो गया लवलाइब भाई खुषते हुए यहां पर और जिए अंकित फोगाट भाई जूट चुक है अनुन भाई कह रहे हैं रादन भाई सेंपी लॉस्ट मैच लॉस्ट मैच उसती है वाई दिल नहीं तोड़ेगी आज यह दिखो अभी खेल चली रहा है जिस तरीके से खेल चल रहा है मज़ा आएगा चलिए एक बार फिर से अगली के इंद यहां पर सीधे बल्ले से खेला है इस गेंद पर एक रन मिलेगा इस गेंद पर स्कूर हो चुका है बानवे रन दो विकेट नुकसान पर नौदशन पांच गेंदे हो चुकी है कल बंग टीम की जो रैंकिंग और बाइस टीम की रैंकिंग वहुत फरक है फिर लेक्स्टम के तरफ गेंद थी कलायों कोई सारे टहला आया है एक रूं तो मिल गया है इस गेंद पर दूसरा नहीं कोशिच मिस्विल्ड हुई है दो रन मिल जाएंगे इस गेंद पर चुरानवे रंदो विकेट नुक्सान प्रदा सुवर कि समाफ्ते के बाद बांगलाज अपने होम ग्राउंड पर हार गया अरे भाई बिल्कुल हार गया चंदन भाई तरेंद्र चंद्रकार भाई कहने एलो सर रहुल कुबार जी कहने कौन जीतेगा भाई एनर के ही जीते सबसे पहले घबराना नहीं है लाइक करके सबस्क्राइब कर देना है चैनल को और जुड़ जाना है हमार साथ इस मुकाबले में और इंज्जुआ करना है इस खेल को हमेशा गेम की तरह इंजुआ करो यार ती अन पुरा मैचे सब्सक्राइब के जीते हैं बिल्कुल अभी दश्मा किसीने काई तरविन करेगी आखरी मुकाबला पकड़ीए गाइन अहीं मरेगी उस मुकाबले के अंदर पहले सटार्ट से अच्छा कहिए लेगा फर्फेट ठाकुर को तो गए हो बिल्कुल सही यहां से अब मुकाबले की तरफ आगे बढ़ते हैं वे जज़ते है और अगले 5 और में तो मज़ा आ जाएगा इस खेल में जी आम जाएगा अगर अगले 5 और में तो किसी एक बलेबास को तेज खेलना होगा तो कौन आया खेलने के लिए सबसे पहले डरना नहीं है अगर बड़ी करनी नहीं है अगर लिमिट के खेल खेलोगे तो हार नहीं लगेगा आपको प्यूश बाइब भाई यह मैच नहले के हाथ में है बिलकुल नहले के हाथ में है मगर एक बड़ा ओवर चाहिए 15-20 रन का मोमेंटम को करने के लिए मोमेंटम भी नहीं के साथ है एक बड़े ओवर की दरकार है क्या बनेगा बड़ा ओवर देखनेगा पल्टेगा तो नहीं प्यूश बाइच चांसिस तो लग रहे हैं और बले बाजी तो है यहाँ पर चलिए एक बार फिर से गेंद बाजी करने के लिए कर दिश्या में एक रन मिलता हुआ इस गेंद पर देखेंगे गौर से अगर आप एक्षेंज पर खेल रहे हैं वह देखेंगे तो और तूट नहीं रहे हैं और को बला चल जरूर रहा है रणों की दरकार है एक बड़े ओवर की दरकार है जिसे रिकॉरर रं रेट को दस के करीब लाया जाए तो दस के करीब रिकॉर रं रेट आते वे नज़रा आए कि देखना होगा एक बार फिर से सामने मौजूद है बले बाज़ स्वाप निल सिंग अभी तक खामोश नजर आए है पिमांजी के स्लोर वन गेंड सीधे बल्ले से खेल दिया गेंड जारियत सीधा यहाँ पर लोग आफ के हाथ मेंजिया बाउंडरे से जस्ट आगे यह पकड़ा है कैच और विकेड गिरता हुआ है यहाँ पर स्वापनिल सिंग का स्लोर वन गे गेंड बिल्कुल सीधे बल्ले से खेला था ज्यादा पेस दी नहीं यहाँ पर अपनी गेंड को मगर ताकत से खेल ले गए स्वापनिल सिंग और सीधा कैच थमा बैठे लॉंग आफ के फिल्डर के हाथ में मगर एक बार कैच चेक होगा यह बाउंडरी के बिल्कुल क्लोस को चेक किया जा रहा है जी हाँ कैच को चेक किया जा रहा है यहां से अब क्या लगता है आपको आउट होंगे की नहीं आप लाइक करिएगा आप सुलो सब्सक्राइब कर दीजिए गा चैनल को जुड़ जाईएगा हमारे साथ इस मुकाबले में आज मुकाबला थोड़ा उस तरीके का रहा नहीं है, जिस तरीके की उमीद थी, मगर यहाँ पर रनों की है दरकार जी यहाँ यह WICKETS जो है वो नुखसान करेगा ज्रूब्रूर्ट बाउंडरी पर थे पैर लगा है क्या uh, जी हाँ जी हाँ, यहाँ पर नट आउट रहेंगे not out रहेंगे छक्का मिलेगा इस गेंद पर catch पकड़ने के बाद pair बाउंडरी पर लग गया था तो ये not out रहेंगे ध्यार लखिएगा ये not out रहेंगे जब catch पकड़ना था तो pair बाउंडरी पर लगाए तो छक्का मिलता हुआ इस गेंद पर इस 6 run के साथ स्कोर आगे बढ़ेगा नॉट आउट रहेंगे यहाँ पर स्वाप निल सिंग स्कोर हो जाएगा यहाँ पर 102 रंदो विकेट नुखसान पर दस दस लोग तीन गेंदों के बाद 57 गेंद में चाहिए 110 रंद तो समझने हैं आप सो लोग आपने घब रहना नहीं है लाइक करना है सब्सक्राइब करना है चैनल को 102 रंद विकेट नुखसान पर और स्वाप निल से एक बड़ा ओवर की दरकार है जी हैं बड़े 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 शॉट लगाई है और टीम का स्कोर आगे बड़े बटोरी है यहाँ पर देखते हैं कहां पर टच कर दे टच कर दिया रंद मिलता हुआ इस गेंद पर इस एक रंद के साथ स्ट्राइक पर आते हैं अब यह दित्ते जियां अधित्य स्ट्राइक माजूद 103 रंद विकेट नुकसान पर 11 वावर चल रहा है 56 गेदम 109 रंद चाहिए जीतने के लिए मुकाबला जो है वह आगे बड़ेगा कि नह आए यहां पर जहां पर फिल्टर का पैर जो है वह बाउनरी पर लग गया है और अब देखते हैं अधित्य हैं स्ट्राइक पर गेंद बाजी कर रहा है पेमॉंजी पेमॉंजी के लिए करने कोशिश थी गेंद जा लिए डीप पॉइंट दिशा में फिल्टर मौजूद ए इस एक रन के साथ स्ट्राइक प्याते वें सौपनिल सिंग एक सोचार रन बन चुके हैं दो विकेड नुकसान पर दस दस्वनलों पांच गेंदे हो चुकी हैं पचपन गेंदो में चाहिए एक सो आट रन जीतने के लिए और बात की जाए तो बात की जाए तो यहां से पर वक्तापसी हो जरूर रही है रनों की है दरकार रन बनने भी चाहिए यार चलीए जलते हैं जड़ा मुकाबले की तरह फिर से एक सचार रन दो विकेड नुकसान पर बड़े-बड़े शोटों की है धर कारनों की है जरूरा चली है एक बार पिर सोफनिल सिंग को कट किय जाए इस गेंद को कोई रण नहीं मिलेगा इस गेंद पर टॉट गेंद आती वी जिए डॉट गेंद आती यहां पर ओवर के समाफ्ती दसरन आ चुके हैं इस ओवर से सब्सक्राइब तो यहां पर जीत तो और चेंज जरूर होगा देखो क्या पता और चेंज़ होगा तो लॉसक बुक सर जरूर कर लीजएगा नो विकेट मारो जैशिरा मार तो रहें अनुन भाई क्या करें आप भी लॉश्कर नबे पे लॉश्कर बुक्सरट कर लीजिएगा आज लालच मत करिएगा मैच बड़ा ही फास चल रहा है सिचुशन बहुत ही फास चल रही है क्या पता एक सी जटके से नीचे ना मार दे कल की तरह देखो क्या होता है इस मकाबले का सूर्थ यहां लाइक करिए का सबसक्काइब कर दिये चैनल को मैं देख रहूं यार काफी लोग जुड़े हैं यहां पर सामने हैं गेंद बाज कौन है गेंद बाज नाम तो बताओ यहां पर दो और मज़ी नहीं तो के चाहँ तो यहां पर जो यहां पर गेंद बाजी करने के लिए पहली पूरा कर लेंगे वह काफी बढ़िया चल रही है दोनों बल्ले बाजो की यानि एशिया कप का इंडियर पाकिस्तान मैच कैसा कैसा बढ़िया मैच होगा और के चाहिए आपको कितने मानेंगे और यहां पर नौट आउट है निकल सिंग भाई संपी चीतना चाहिए अब कित की तरफ हो भाई मैंनरकी की तरफ हो मगर ट्रेडिंग मिल जाएगी लॉस्कट बुक्सट करिएगा इसलिए कहता हूं एक्चेंज पे खेलिएगा लॉस्कट बुक्सट तो होग कम संगम एक टीम पर लगा के बैठोगे तो हार ही मिलेगी ध्यान रखिएगा बात को सबसे पहले नहीं है विनुद बाई बिल्कुल सही कह रहे हैं सबसे पहले आपको घबराना नहीं चलिए अब फिर से अधित्यों को यह गेन थी दोरन नहीं कोशिश दोरन लिए भी और करते भी शाय दोरन दो स्वापनल सिंग थे तिम का स्कोर आगे बढना चाहिए निखिया रिप्लाइक तो कर दो कर दो अपने इतना पास owe ले बतादो आप काकिस्मत था ते रही है संपी की जै श्रीशाम बाबाजी पिलकुल भाई अरुन कुमार भाई अलमान चालिशा सुरू कर दो अशनीवार है अशनीवार महावीर का वार होगा वह आज इसलिए करो ना शुरू कर दो कि चलते हैं जिराग लिएंगे तब रूम बनाएं फिर से यहां पर कवर की दिश्वा में खेला शॉट को फिल्टर माजूद एक रनों मिलेगा एक और मिलेगा यहां पर यहां पर ठीटेस भाई हसते वहाई साहीव ढूंडा करें टीडेस का फुल फॉर्म क्या है टीडेस त बता दो हम भी लूट लें वहाँ जाके चलते हैं मुकाबले की तरफ एक बार फिर से यहां पर हर्ष सिंग करें बारन से जतना कम देंगे उतना प्रशर मनेगा बिल्कुल सही बात करें मगर यह देंगे भाई देख रहो यह देखो यहां पर लेक्स्टम पर फाइला की दि यह आखरी ओर तक लेके ही जाएंगे इसको भाई मैं आपका प्यारा चनल सब्सक्राइब कर दिया है नूब गेमिंग भाई बिल्कुल धन्यवाद भाई धन्यवाज आपको सब्सक्राइब करने के लिए अंकित कुमार जी करें मैं भी आगया हूं बिल्कुल बढ़िया कि अब्सक्राइब करूं को जीतना ही है तो सोपनिल सिंग को 50 मानने होगा क्या यहां पर लगी है फिल्टर के जिन लगी होगी तेजी लगी जो कर रहे हैं एक बार क्या हुआ है कि अपील करी यहां पर एन्स हरीश कॉटन बोल्ड की अपील करी यहां पर पहर एक बार चेक्ट शरूर कर रहे है कि नहीं आप बाइब मज़ा आएगा एक राका अब चैनल को दूंगा रहा रहा है यहां पर व्यद्टे को यह गेंटी सिदे बल्ले से खेला गेंट काफी नीची रही कैंचाइज और वह लगतो रहा है लगतो रहा है पकड़ी है अब देखो जमी से टकरा के नहीं यारी आज नेले को जि खु riesin और किया यॅज कन है यहां नीची आए यहां घ्क भाई थीर नाम रा तो भैड़ी कंपनी है उसका अपी नाम रख लो गूगल गूगल यहां पर कहीं न कहीं इस मुकाबले में अब नोट आउट रहेंगे क्योंकि उंगलिया जो है वो नीचे की तरफ आई नहीं थी और गेंज जमीन से टकरा गई है तो यहां पर नोट आउट रहेंगे स्कूर हो चुका 112 रंद दोवेकेट नुकसान पर 11.05 गेंद हो गई यहां चल रहा है और कोशिश करना होगा कोशिश करना होगा इस मुकाबले में और यहां से अगर बात की जाए तो थोड़ा बहुत समय ले रहे हैं और इस मुकाबले में देखते हैं किस तरीके से खेल चलेगा लाइक करिएगा सब्सक्राइब कर दिये चैनल को मुकाबला जो है वो आन है रनो रेट बढ़ रहा है जी यहां रिक्वार रन रेट जो है वो बढ़ रहा है मैच थोड़ा सा फस रहा है मदुराई पैंथर्स के लिए क्या मदुराई पैंथर्स कुछ करेगी एक हमाल मगर आप सब लोग बिल्कुल जुड़ जाईएगा तेरवावर ले करार है गेंदबाज मगर आप सब लोग कल्यान बुक के साथ जॉइन कर लिजेगा कल्यान बुक का लिंक डिस्क्रिप्शन में है पिन कर दिया है उस लिंक को क्लिक करके वाटसाइप मेसेज करिएगा अपनी आईडी जो ले लीजिएगा यहां पर मिनिममम डिपोजिट सुर रपेका है मिनिमम में देडि कर्के ब्हूर पंदर से 20 दिपोजिट करके भी आप आइडी ले सकते हैस और आज ही अगर आप आइडी लेते हैं और पांसोर रपी नि Mythical करके तो आपको सो रुपे की और ओसी सामी सफेशन का मिलेगा इहां पर तो अभीं जाईएगा लिंक है डिस्क्रेप्शन लिंक है डिस्क्रिप्शन में लाइचम पिन कर दिया है उस लिंगों क्लिक करके आईडी करिएगा खेलेगा और जीतियेगा यहां पर जो है सारे मुकाबला है दिसक्रिकेट फुटबॉल टैनिस कोई भी मुकाबला है बही है दिन जो है मैं देखिए खेली और जीतिये जाईए फड़ाट से बड़ी है यह बाइट टोटली एक्सचेंज लॉस्क्रिक रश्ट कर सकते हैं आप स्कोर हो चुका एक सुपंदरा रन दो विकेड नुकसान पर बाउंडरी जो है वो चेक की जा रहे है जिए यहां पर अगर लक्षे जन की एक लेक्स्टम के बाहर फाइन लकी दिशा में निकल गई यह फिल्टर दोड रहे गेंद के पीछे पहुंच पाएंगे डाइव लगाई है यहां पर रोकने के लिए दोरन ले लिए हैं प्लेयर्स ने आप अगर यहां पर चौका मिलेगा पकड़ नहीं पा पास से थी पर हाथ पीछे चला गया वाह मज़ा आया देखकर 119 बन चुके हैं दोविकेट नुक्सान पर बाराद सब्सक्राइब करेंगे देखते हैं क्या करेंगे यहां पर चक्मा प्लेस भाई करेंगे नियू सब्सक्काइब धन्यवाद भाई सर बब मुश्किल लग अरे नहीं निकल सिंग मुश्किल नहीं मुझा जब कोई मुश्किल जब मैस दिखता है वहोता नहीं चिछोटा वह देखता नहीं आप अब आम से गेम को देखो इंज़ा करो भाई मैंने अजीब आदमी हो तुम भी यार भाई क्यों यार वाई परो भाई चास लाग वाई बुकिन देता लाग तो भाई उडिया में कॉमेंटरी कर दो भाई मुझे आते नहीं लिपूस हो भाई भोजपरी में कर दूंगा अरिवाई कारे अरिशाब सब्सक्राइबर हो तो लिए अब का नाम भी ले लिया यहां पर इस मुकाबले में इंद बाजी कर रहे हैं लक्षी जाएं लक्षी जाएं कि अगली गेंद सेंग इस बार सुईब करा है गेंद कई है स्कॉरल है कि दिशा में एक रण मिलता हुआ इस के इन पर इस एक रण के साथ स्ट्राइक पे आते अब भी यह दित्ते स्कूर हो चुका 121 रंद दो विकेट नुक्सान बारदशन पांच गेंदे हो चुके हैं तरतालिस गेंदों में एक ख्यान वे रन की है ज़रूरत गया है दसुआला सब्सक्रिप्ण दसके वाला सब्सक्रिफशन नहीं ले पा इसडियेक बंड भाई पर धिमाग खराब कर दिया कर दिया भाई बिलकुल cambiar यहाँ पर और सिंहल सिंन के साथ कुछ सब्सक्राइब करते हैं जैसे कर रहे हैं सुन रहे हैं मजा आ रहा इंगलेंड फाइनली वन मैच इन ऑफ एशेस ओके और सिलिया वुमें फाइन वर्स इस अले सब्सक्राइब करेंगेंड लॉर्ण बेल तो पेसर एक गिब्सन भी क्या है इसे हीर हो गई ठीक है वाइव तीम अच्छा है अच्छा मैंच होगा आज भी वह मेंस वाला वाइव फ्रेंच में कॉम्पेंटरी कर दो नहीं भाई मैं तो राश्यन में कर बने बारा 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 बनने थे वाई चलो नौर ना चुके हैं सुवर से और अगर देखा जाए तो तेरह वर समाप तो चुके सुबाईस रन बने नहीं तो मुकाबला वैसे ही मधुरई पैंथर से हार जाएगा तो एक बार फिर से अगली गेंद लेक्स्टम की तरफ इस बार कलायो के सारे खेल दिया इस गेंद को स्क्रेले की दिशा में एक रन मिलता हुआ तो थोड़ा बल्ले बाजों को अब रिस्क लेना चाहिए बगर सिंगल सिंगल के साहरे ऐसे लग रहा है कि गेम में कि दोनों बनेंगे नहीं तो आपने सबसे पहले घबराना नहीं है धुक्ताब्ले में इस मुकाबले में लाइक करईये सब्सक्राइब कर दीजिएगर उर जड़ जाइएगा हमारा साथ इस मुकाबले में देखते हैं अब किस तरीके से खेल चलता हैसामने मौज़ूद लॉंग ओफ के ऊपर से गेन निकल गई छे रन के लिए ऐसे ही बड़े शॉटों की दरकार है तो कब लगाएंगे सो अपने सिंग इस बार बलबाजवे खोली और एनने सरीश की गेंद पर छक्का बटो रहा है शक्के के साथ अब 40 गेंदों में 83 रन की है जोरत रिक्वार र पड़ा का करियर रन बनाई है और टीम का स्कूर आगे लेके जाईएगा और यहां से बिलकुल एक रोमांचक मैच देखना होगा यहां से देखना होगा एक बार फिर से स्वापनिल सिंग तयार होंगे एनने सरीश की गेंद बाजी को खेलने के लिए रनों की है दरकार और ऐसी रन्स आने चाहिए तहीं मुझा आएगा खेल में लाइक करिएगा आप सब्सक्राइब कर दिए चानल को और कल्यान बुक के साथ जॉइन करते रहीएगा लिंक है डिस्क्रिप्शन में लाइचनल फिन कर दिया एक बार फिर से स्वापनिल सिंग अगली गेंद के रूम बनाया है और कोई रन नहीं मिलेगा इस गेंद पर ए दोनों काम करने होंगे विकेट बचाईए और रन भी बनाईए जहां पर देखते हैं क्या होता है अब अगली गेंद इस बार यहां पर सिंगल बटो रहा है तो अपने लें आठ रन आ चुके हैं अब विए दित्यों को भी एक आदा बाउंडरी बटोनी चाहिए क्योंकि 13 रन प्रती ओवर चाहिए 38 गेंदों 82 रन चाहिए क्या इस ओवर में एक आदा बाउंडरी और बटोर सकते हैं क्या देखते हैं क्या होता इस मुकाबले का सूर्तिहाल काफी लोग जो है जुड़े हैं हमारे साथ इंज्वाय कर रहे हैं इस मुकाबले को उमीद कर रहे हैं स पर इस बाउंडरी के साथ स्कोर हो जाएगा 134 रन दो विकेट नुकसान पर 135 गेंदों खेल हो चुका है समाफ्ट विए दित्या चाहवर नमुना कर खेल रहे हैं 37 गेंदे 78 रन की है जरूरत बारत सब्सक्राइब करता रहिएगा लाइक करता रहिएगा इंज्वाय करता कैसे क्या होता है इस बार सामने मौचूदभलेबाज है यहां पर इसके बाद कौई अच्छा बल् पर आगे धकेल दिया फिल्टर ने कैस ड्रॉप भी मानेंगे इसको तो भाईया एक रन मिलेगा इस गेंद पर ओवर के समापती 14 ओवर समापत हो चुके हैं 135 रन दो विकेड नुकसान पर मदुराई पैंथर्स का स्कोर है 36 गेंदों में 37 रन की है जरूरत 12 दशनलो आठ तीन रन प्रती ओवर के हिसाब सही होगा वे देते हैं स्ट्राइक पर तो यह मुकाबला आखरी फेज में पहुँच चुका है जिया जहां पर 36 गेंदे 37 रन की है जरूरत 135 रन बन चुके हैं दो विकेड नुकसान पर मज़ा आ रहा है बाई इसके बाद जग्तिशन कौशिक बचे हैं बल्लेबाजी करने के लिए और अगर बात की जाए तो उसके बाद भी बताते हैं आपको कौन कोंसे बल्लेबाज बचे हैं यहां पर के जैन जग्तिशन कौशिक बचे में पीके सर्वरेन भी बड़े बड़े शॉट खेलते हैं और श्री अभी शेक बचे में बल्लेबाजी बहुत बची है और बड़े बड़े शॉट खेलना ही चाहिए तभी स्कोर को आगे लेके जा सकेंगे और तभी स्कोर जो है वहां बढ़े भी क्या होता इस मुकाबले का सूर्तिहाल यहां से किस तरीके से यह खेल आगे बढ़ेगा विनी देवी भाई कह रहे है भाई बस कोई और मत बोलना भिक्सिंग भाई नहीं भाई बढ़िया है मैच मैच अच्छा चल रहा है कोई गलत नहीं है अज पिछ भी थोड़ सा बल् 335 पर दो है यहां पर SMP की टीम तो बस अब आकरी की 6-over रनों की है धरकार रन बनाने है और शॉर्ट लगाने है टीम का स्कोर आगे लेकर जाना है तो क्या लगता है आपको क्या लगता है आपको यहां से किस तरीके का स्कोर जो है वो देखने को मिलेगा यहां पर अगली यहां पर जो है अधित्य सिंग के बल्ले से तो और अब चेंज होने लग गए हैं तैयारी कर लिजेगा लॉस कट करने के लिए अभी नहीं मगर वेट करिएगा पर चाहिए यहां पर इस मुकाबले के अंदर और मुझता कि आने वाला है और इस बंदे को कोई मैच होस्ट करोगे बाई इस किने बंद को कोई मैच पता निए बाई क्या कहरें चलिए यहां पर चौका बटोरा इस गेंद पर स्कोर हो चुका है रितिक भाई जुड़ चुके है फुल फिक्स मैच होगा खाँ पैसा कम वो जीतेगी रितिक भाई यह तो सही कहरें मगर अभी चल रहा है मैच देखो क्या होता है अब सामने मौजूद हैं बल्लेबाज विए अधित्य बल्लेबाजी नोंने अच्छी कर है यह विएदित्य यह क्या है इसके बाद कोई मैच होस्ट करोगे यह चैनल पर 24速 स्पोर्ट्स बाई मैं अभी तो यह मैसि मैच के बाद तो कोई मैच वोस्ट नहीं कर रहा हो तो यह तो मैं कल सोच रहू हूं मुमेंस का मैच करने के लिए बाकि अब लिखते हैं क्या होता है कर पाएंगे कि बात शरी जवाब सभी बताएगा तभी कर पाएंगे मैच भी अच्छा नहीं हो अगर मैच अच्छा होगा तो पक्का करेंगे बाकी तो ठीन पील पक्का समझ लीजिएगा नेस्ट में जलते हैं जरा मुकाबले की तरफ स्कूर आगे मिलते हुए जियां दो रन मिलते हुए इस गेंद पर इस दो रन के साथ 142 हो चुके हैं 34 गेंदे 70 रनों की है जरूरा जियां 34 गेंदे 70 रनों की है जरूरा तो आप सब लोग मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं मिश्रा अंडर्सकोर दिवाकर यह मेरा इंस्ट प्रफाइल है सच करेंगे इस्टाग्राम पर मुझे फॉलो कर सकेंगे इस्टाग्राम पर मेरे साथ अभी भी 34 गेंदे यहां पर 70 रोनों की जर्थ एक पर फिर से क्या लगता है आपको एक रोमान्चक मैच की तरफ बढ़ रहे हैं लग तो रहा है कि एक आखरी ओवर फिरिश देखने को मिलेगा आज के इस मुकाबले में यहां से अब संदीफ वोरेर की कोशिश है बहिया ओवर निकाले अपना डॉट निकाले मगर रन दे चुके हैं रन मिले बहुत हैं सौपनिल सिंग को मगर अभी बड़े शर शोटों की है दरकार एक बार फिर से सामने माजूद बल्लेबास सौपनिल सिंग वोरेर की एक फुल टास गेंद है यह नो बाल होने चाहिए कट किया है गेंद को गेंद जा रही है पॉइंट के उपर से छे रन के लिए और चौका मिलता हुआ इस गेंद पर चौके के साथ स्कोर पहुसता हुआ है एक सोनन चास रन दो विकेट नुकसान पर नो बाल प्लस चौका माफकरी चौका नहीं है चौका है मगर अंपायर ने इसको नो बाल करार दे दी है तो मतलब पांच रन मिलेंगे एक चौक लोग अब लॉस कट कर सकते हैं अब लॉस करकर बैठीएगा और लॉस कट भूकसाट भी कर सकते हैं आमसे इंजॉय कर देगा मुकाबले के अंदर और यहां पर रन बन रहे है नोबल आचुकी है तो 33 गेंद में 64 रनों की है जरुत रिक्वार रन रेट 11.6-4 का है ध्यान संदीव उर्र का दिन जो है वो खराब चल रहे हैं आज नहीं पूर्टरनमेंट ही खराब चल रहा है बद जहल रही है कहीने कहीं मदुरु पैंधर सखराब कर यहां पर नेल्ले यं रॉयल किंग की टीम तो मैच खुल चुका है यहां पर और लग रहा है कि अब खेला हो व पहला हो बे अपहला हो बे देखना हो मगना ये नो बॉल तो हो बे अगली गेंद फ्री हिट है और यहां से अब चलिएगा लास्ट बॉल तक जाएगा आजाएगा बाई विलकुल देखो बाई नो बॉल दे दिया हैं पायर ने 148 रन बन चुके हैं दो विकेट के नुकसान पर फ्री हिट गेंद है यह संदीव और यहां तो तु और तेरा 50 लगाने की और यहां पर जोश में आ गए लगता चलिए पर फिर से अगली गेंद इस बार सामने मौजूद हैं बलेबाज इस बार जो है यहां पर जो है कोना जी स्वापनिल सिंग स्ट्राइक पर मौजू और यहां से मुकाबला काफी बड़ा चल रहा है देखिए मैं तब ही कहा ता फ्री हिट पर जाको लॉस कट कर लो कि दो फ्री पर भी मारें गए यहां पर यहां से खेला थो हो गया जी खेला हो गया यहां से मुकाबले में खेल बड़ेया चल रहा है और मुकाबला था उमीद थी कि वाई समपी की टीम जो है कहीं ने कहीं कंबैक करेंगी को डिउव फेक्टर आज साफी दाधा है एक बार फिर से यहां से बठकी वी गेंड पुल कर दिया गेंड को वियर दित्ते के बल्ले से चैका यहाँ पर एक और चक्का आता हुआ दो चोके और छे चोके लगा चुके हैं संदीप और यर बीस रन जीनां इनका एक और बचाए को भी डालेंगे देखिए और सब्सक्राइब नहीं किया तो अब कर लीजेगा यहां पर खेल जो है काफी अच्छा चल रहा है अब मज़ा आएगा आखरी के पांच ओवरों में यह खेल खुला है अगली गील राउंड द स्टम फुल लंद की गें ती लोफल टॉस यह गेंज ती गेंट अली और मौजूद एक रन मिलेगा इस गेंद पर इस एक रन के साथ ओवर की समाप्ती होती हुए 15 ओवर समाप्त हो चुके हैं 156 रन दो विकिट के नुकसान पर SMP का स्कोर है मदुरही पैंथर्स का स्कोर है स्ट्राइक पर होंगे विए दित्ते हैं अब देखते हैं सोलवा ओवर लेकि कौन आए कुछ कि आप यहां से 30 गेंदों में 56 रनों की है जरूरत किस तरीके से यह खेल चलेगा भाई प्यूश भाई क्या भाव को गए हो लगता है पुटन टाइम आउट देना ही पड़ेगा आपको बड़ी बड़ी जोस में गाली दे जा रहे हो किसी को लगता है यहां पर रही रहेगा टेलेग्राम टेपर भाई मैं तो तुम्हें कहा तो थोड़े तरह मैं ब्लॉग मिलोगे और फिर दिखोगे भी इस चैनल पर थोड़ा से सहीम रखो प्यूश भाई अपने तरफ ठीक है सब यह कलान बुक वाले दिपोजिट नहीं कर रहे थे अंकित प्रशवत भाई है डिपोईट डिटेल तो लीजेगा डिपोईट डि करने के लिए बुला लिया गया है एम परमॉंजी के दो ओवर हैं देखते हैं क्या करेंगे पेमौन जी के सामने विया दित्ते होंगे स्ट्राइक पर अरुन भाई सुन रहो तो लॉसकर बुक्सर तुम तो करी लो अगली गेंड पेमौन जी की यहाँ पर सामने मौझूद विया दित्ते हैं अब देखते हैं दित्ते क्या करते हैं बार फिर से स्लोर वन गेंद ऑस्टन के बाहर वाइड गेंद है यह इस वाइड गेंद के साथ एक अत्रिक तरनो और जुड़ता हुआ यहाँ पर स्ट्राइक पर मौझूद भी है दिते तीस गेंद यह 55 नों की है जरूरत मुलब 11 रन प्रती ओवर के हिसाब से बनाने है और यहाँ से देखो भाई काथ तो मिली गया और हमारा भी लॉस्ट कट हो गया करें जरा बुक सेट अपना भी काम खता हो आप कोई भी जीता है कोई वाइड फरक नहीं पड़ता और यह गेंद को एक रन मिला है इस गेंद पर तो आप 39 नों की है जरूरत क्या नेल लाइल किं है 39 गेंद इस पारी को खतम होने के लिए चाहिए मज़रोई पैंतर को जीतने के लिए यहां से चिन भाई जुड़े में हमार साथ तैयार हो जाईएगा मुकाबला सूपर से भी उपर हुआ है द्यार रखें एक तरफा नहीं मारा कल की तरह आज सूपर से भी उपर सब्सक्राइब कर दिया भाई मेरा भी आप टीडिया सब्सक्राइब कर लिए ज्यादा कमा के जान उस्तान पाएंगा दो रन आते वे इस गेंद पर तो अब 28 गेंद बावन रनों की है जरूरत बस यह संदीव वार्यर को वर ना मिलेना तोड़ा साथ काफी बढ़िया रह रहा है हमने कहा था हमने कहा था है संपी जीते की जब हार राही हमने क्या ट्रेडिंग दी हमारी को तरा है दुनिया हो गई यह अपनी अपनी लेट 39999 वाई भी तो धार्य आगली कि पिरसे प्योंप जी कि स्लोर्ड वन गेंद बिस कर गेंद को यहां पर कहीं ना कहीं गेंद पर चाहिए तरफ पर देखना होगा चलिए देखते हैं अब यहां से अगली गेंद यहां पर मौंजी के ओवर की चौथी गेंद वी ए दित्तिय हैं स्ट्राइक पर अगली गेंद लोर वन गेंद आस्टम के तरफ पठकी भी पुल किया है उस गेंद को गेंद जाती वी सीधा बिट्विकिट दिशा में एक सिंगल और आता हुआ चार गेंदों में सिर्फ चार अंदी हैं अभी 26 गेंदों में बावन रणों की जरूरत है बड़े शॉट की है दरकार आई थिंग ड्रॉ अरे आम निव भाई तुम्हें बदा ड्रो ड्रोन ही टाय मारेंगे तो ड्रोन हाँ कोनी यहां आंगे करवाएंगे मुकाबले को चलो क्या करते हैं थो अब्धर बंह जा चला है बन्ले बाजी चलिकले बले नज्पे सबस्幅 खेले खाएंगे या फिर रन रोकेंगे एक बार फिर से अगले गेंगे एंप मॉन जी की सुआपनिल सिंग को बड़ा शौट आता हुआ चौका बटो रहा है इस गेंद पर लीजिए सुआपनिल सिंग के बल्ले से निकलता हुआ चौका स्कोर पहुसता हुआ यहां पर एक हिए फिर ट्शास्रन की है जरूरत मुकाबला चली रहा है और जिस हिसाब से यह मुकाबला चल रहा है मज़ा आ रहा है स्कील में चौका हो गया है दोरन मिले हैं दोरन करार दिए चौका नहीं हुआ है फिल्टर से मिस्फिल्ड हुई थी वहाँ पर मगर दोरन बचाए अपनी टीम के लिए फिल्टर के तारीप बनती है आज कम से कम कैच में कैच पकड़ के चक्का जरूर दिया है मगर ग्राउंड फिल्डिंग कोशेश कर रहे हैं कि अच्छी तरीके से करें यहां पर 162 रन बन चुके हैं आखरी गेन क्या करते हैं आखरी गेन पर स्लोर वन गेन स्वापनिल सिंग ने उठाक ने मारा इस गेन को गेन जाती मिड़ विकेट दिशा में छे रन के लिए एक अच्छा ओवर जा रहा था मगर उस ओवर की आखरी गेन पर छक्का बठो रहा स्वापनिल सिंग ने इस चक्के के साथ 168 रन बन चुके हैं 6 दो विकेट नुकसान पर 16 ओवर की समापती के बाद और स्वापनिल सिंग 21 के दम 36 रन बनाकर खेल रहे हैं 24 के दम 44 रन की जरुरत 11 रन प्रती ओवर के हिसाब से रन्स चाहिए होंगे इस मुकाबले को जीतने के लिए खुल गया यह मुकाबला अब जो पलना भारी है वो भारी है अब कहीं न कहीं यहां पर मधुरही पैंथरस का तो अब यह मुकाबला जो है वो घूम चुका है लव लाइफ डैथ भाई फिर से सोचते हुए तब ही कहा ता घबराई यह नहीं आपने सबसे पहले घबराना नहीं है स्लोवर वन गेंद करने गए ते सौबनिल सिंग ने बहुत जल्दी पकड़ लिया था और यह 80 मीटर का यह चका लगा दिया है यहां पर यहां से अगर देखा जाए अब थोड़ा सा मुश्किले बढ़ती हुए नेले रॉयल किंग के लिए बाई जीते गे रहे कि लेकि लाश्ट बॉल तो जाएगी मदुरही पे पैसा लगा हर रवा देंगे बाई बिल्कुल सही कह रहे हैं अब अगर विकेट की है तरकार कौन लेगा विकेट 24 गेंदे 24 गेंदे 44 रनों की है जरूरत 24 गेंदों में क्या 44 रन बन पाएंगे या फिर कोई गेंद बाज जो काम गुर्जा प्रीत सिंग ने किया था क्या वही काम जो है वो करत नदर आएंगे आज के इस मुकाबले में लाइक करिएगा सब्सक्राइब करिएगा चैनल को और जुड़ जाईएगा हमार साथ इस मुकाबले में एक सो आरसा टरन बन चुके हैं दोवेकेट नुकसान पर 16 अवर जहास हमाब तो चुके हैं सामने मौजूद बले बाद सॉपनिल सिंग पर यहाँ पर गेंद्बाजी करने के लिए राम सिंग सोन रहा है में इस मुकाबले में यहां पर मुकाबला जो है वह का यहां को शिश कर रहे हैं को शिश कर रहे हैं आप दुनें बल्लेबाज 169 लॉस ओफ चूगे केट 161 गेंद हो चुकी है और सौपनिल सेंग जियां सौपनिल सिंग 21 गेंदों में 36 रन बना कर खेल रहे हैं एक चौका तीन छक्के लगा चुक सौपर डूपर हिट रहना चाहिए एक बार फिर से राम सिंग सोनु यादा वोवर की दूसरी गेंद लेका चलते हैं वह डॉट गेंद यह अपनिल सिंग ने कोशिश की थी बड़ा शौट खेंद ले के लिए मगद डॉट गेंद है मगद डॉट गेंद है जद तक आती र देहेंगी कहीं ने कहीं मुकाबले में लाई रोयल किंग के लिए अब देखते हैं क्या होगा आज फिर से एक रूमान्चक मुकाबले की दरकार है यहां से अब किस तरीके से खेल होता है 169 रंस लॉस ऑफ टू विकेट 162 गेंद हो चुकी हैं 22 गेंदों में चाहिए 43 रन जीतने के लिए सौपनिल सिंग 22 गेंदों में 36 रनों की है जरूरत और यहां से अब सौपनिल सिंग की कोशिश यही है बड़े शॉट खेले टीम का स्कोर आगे बढ़ा है तो 22 गेंदे 43 रनों की जरूरत सौपनिल सिंग तयार है इस मुकाबले में अगली गेंद खेल लेक इन बार फिल्टर की गेंद थी सीधे बले से खेल दिया फिल्टर से जस्ट आगे यह गेंद गिरी है एक ही रन मिलेगा इस गेंद पर थोड़सा लोंगा को फिल्टर जो है वो फाइन कर लिया है बाउंडरी के लिए लब स्ट्रेट की तरफ और 21 गेंद बारा की चल रही ह रिकॉरर रन रेट जो है वो 12 खीन है स्टाफ निल वीए दित्तया वीए दित्तया वेदित्तया है 37 गेंद बाहतेर कर खेल रहे हैं बार पिड़ से राम सिंग सोनु यादव किये गेंद फुल टॉस गेंद थी मिसकर गए इस गेंद को पूरी तरीके से मिसकर गए इस केंद को विये दित्ते एक डॉट गेंद आती वे एक और डॉट गेंद यहाँ पर 20 गेंदों ब्यालिस रन की है ज़रूरत अब ननला ही र दुमाएंगे इस मुकाबले को चलो एक बार फिर से गेन लेकर चलते वे राम सिंग सोनु यादव ओवर की पाच वी गेंद है स्ट्राइप मौझूद वी अदित्य है बीस गेंदे ब्यालिस रण की है जरूरत मगर यहां पर इस बार चूक हुई ऑस्टम के ज्यादा बाहर क खूनने का हो चुका है और यह क्या हो रहा है जिकां यह क्या थाहिए में पर फिर से अगली वाइड गард केंद यहां पर विकेट कीपर ना खुश है इस बार शायद रिव्यू ले सकते हैं वाइड के लिए भी मगर यहां पर ना खुश थे विकेट कीपर भी क्योंकि गेंद जहां बिलकुल वाइड लाइन के करीब से जी यह तो लगता अंदर है गेंद वाइड डिसेजन दिया है बीस पर गाल आधियर और फिख्रों कि यहां पर और अजीव हो बदी कि यहां पर अंपर देखिंग नहीं पाएं और पिर भी आरूंकार्तिक करे मुझे नहीं पता वह यहां पर को लेठ रिवियू लिया तो आप आप झालर पर जिद पर पर से अरूं कार्तिक भी जिद पर चुके । इस मुकाबले से भी हो रही है बगर यह वाइड लग नहीं रहता थी यह वाइड की बहुँकल जस्ट करीब से यह गेंद दिकली थी अम्पार ने इसे वाइड करार दिया है अब क्या यह वाइड होगी की नहीं जी यह ऐसा लग तो नहीं रहाए कि वाइड होगी है हम थड़ अंपायर भी अगर उन्फिल अंपायर की जरा ना समझ पाए इस गेंद को तो देखना होगा चलिए एक बार फिर से चेक कर रहे हैं एक एक गेंद की बड़ी ही एहमियत है इस मुकाबले के अंदर कि रिक्वार रन रेट बारा का च यहां से रिव्यू को नकार दिया गया है तो रिव्यू का वाना पड़े गए हाँ पर ने लेग रोयल किंग को अंपायर का फैसला जायस फैसला वाइड यह गेंद थी और यहां पर अनुंकार्ति खड़े हुए वो अंपायर के पास कि भाईया क्या है यह यह लीग ही है य यह क्या करेंगे रुंकार्ति जाइए फिल्डिंग करिए जो होना है वो के रहेगा इस मूं यहां पर इस से टुनमेंट में जो होना है वो होके रहेगा चाय कुछ भी करिएगा आप जो करना है वो करके रहेंगे इस एक रन मिलेगा इस गेंद पर इस एक रन के साथ स्कोर आगे बढ़ता हुआ यहाँ पर इस स्कोर के साथ स्ट्राइक पर है अब स्वापनिल सिंग आखरी गेंद है पांच रनाए है भी तक इस ओवर में 19 गेंद में 49 रनों की है जरूरा था कौन डालेगा यहाँ पर जो ह लग्राद फिर का संदीब वर्र को आखरी ओवर दिया जाएगा क्या देखना होगा आगली गेंद राम सिंग्सोर नुयाद आखिए सामने मौचूद बल्लेबास है यहां पर स्वापनिल सेंग स्वापनिल सिंग को गेंद बाजी करें राम सिंग सोनुया दो कि ये गेंद पडिया गेंद ऑस्टन के बाहर कवर की दिशा में खेल नहीं कोशिश थी मर गेंद गई डीप पॉइंट दिशा में एक रण मिलता हुआ अठारा गेंदो में 38 रणों की जरूरत है एक सच्छार रण गेंद गई अठारा गेंदो में 38 रणों की जरूरत है यहां पर आगे देखते हैं किस तरीके से खेला हो बे स्वापनिल सिंग 24 गेंदों में 38 रन आगर खेल रहें 174 रन दोवेकेड नुकसान पर 17 ओवर जो है वो समाप्त हो चुके हैं 18 गेंदों में 38 रनों की है जरूरत जियां 18 गेंदे 38 रनों की है जरूरत चलिए देखते हैं अभी क्या चलता है इस मुकाबले का सूर्तिहाल और किस तरीके से गेम चलता है चले गेंद बाजी करने के लिए अब फिर से एम पेमांजी को बुलाया गया है पेमांजी ने भी गेंद बाजी अच्छी करी है ठारवा ओवर कर रहे हैं बहुत इंपोड़ स्ट्राइक पर हैं यहां पर स्ट्राइक पर आ जाएंगे सत्रा गेंद ए सैंथिस रनों की ज़रूरत दबाओ बनाकर रखा हुआ है और जो भाई अभी भी सोच रहे हैं कि स्ट्राइक हार रही है यह हो रहा है वह सब ब्योकूफ हो जब बस स्ट्राइबरेट आई दे तो लॉसकर्ड बुक सर्ट्रेड करना चाहिए नहीं अगर लालच लालच जो है वह अगर रखके चलोगे दिमाग के अंदर तो कभी नहीं जीता होगे तुम सबको चाहिए एक दिने महल नहीं बनता है कभी बून-बून सागर बनता है तो जो लोग अभी गाले दिरें टीम को तो गॉर्मन सेंस लगाई यह ओड आने की जिम्मेदारी थी आज बनेगा मैच बन चुका था मैच कहीं नहीं अगर लॉसकर्ड बूसर करते तो ट्रेड करके दो टीम है जमें से कोई भी चीन जीती तो प्रॉफिट कमा लेते यहाँ पर स्लोवर बन गेंती फिल्डर नीच जाते हुए 50 गेंदों में 70 रनों की अपारी खेल कर छे चौके और दो चौके लगाकर पाविलियन जाते हैं सोब चतर रन तीन विकेट नुकसान पर 17.2 गेंदे हो चुकी है 16 गेंदों में 37 रनों की है ज़रूरत रिक्वार रन रेट तेरे तसनलो आठ आठ रन प्रती अब देखते हैं क्या होता है इस मुकाबले में अब थोड़ा बहुत देखिए रोल किंग वालों को भी रिलीफ मिला होगा विकेट के बाद समपी वालो भाईया हारेंगे सर अमित भाई समपी हारेंगे सर अरे अमित बाई ट्रेड करा गए इससे बड़ीया मैच क्या लोगए अब इससे बड़ीया मैच भी नहीं लोगए तो जिन्दगी में करो गया इसलिए कह रहो एक्सचेंज पर जोईन कर लो कल्यान बुक का सब्सक्राइब कर दिया है और कहीं ना कहीं जाकर जॉइन कर लो लौश कट बुक सट कर लो भाई लव मैच देखने सजादा तुम्हारी कॉमेंटरी में मज़ा आ रहा है भाई बाता तो है अगर कुछ लोग लगे में नहीं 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 अरे सम्पी तुमने खईद लिए क तुम कौन से उसके जितार हो कि ट्रॉफी जीतेगी है सम्पी अब हमें तो जीस हमें तो अपने प्रॉफिट से मतलब है ना टीम कोई भी जीते मार दिक्कत यह कि हमारे जो वीवर संब कुछ एक टीम के साथ बैठे रहेंगे बैठे लो एक तीम के साथ लालच करते रहोग पर रहोगे फिक्सिंग होगी इससे बढ़िया मुकाबला हो नहीं से तकल का मुकाबला था एक तरफा मुकाबला था कल आज तो कम से कम मदुरे पैंटर अगे तो हारी है कम से कम और हारी नहीं अब जीत भी सकती है बार जो लोग बैठे में नर्के वाले भी अरे जिताओ जिताओ अगया तुम क्या ओनर हो गया फिर प्रॉफिट निकालो गेम से निकलो मगर नहीं हमें तो एक दिन महल ना इनको बनालो महल अपना स्कोर हो चुका 177 रंटीन विकेट नुकसान पर 173 गेंदें किसी भी प्रफेशनल प्लेर से पूछोगे ना एक्सचेंज वाले मगर एक तरफा वाले तो एक तरफा वाले हैं यहां पर आप खेल चलता है और प्रमॉंजी का ओवर काफी अच्छा मैंने का अच्छी प्रशान करेगा आज के मुकाबले में पहले मुकाबले से अच्छा खेल रहे हैं अब जक्तिशन कौशी जरूर आए हैं स्ट्राइक प अच्छी करनी होंगी यहां पर और यहां से अगर मुकाबले की तरफ बढ़े तो मुकाबला काफी बढ़िया रहेगा आप देखते हैं क्या करते हैं प्रमॉंजी क्या बड़ा शौट खाएंगे इसके पर यहां पर और और रबस्या अभाई जिन्दी की बरबाद जिन्द जाना राम से दो टीमों पर ग जाएगा और देखना गेम को नहीं हमें तो एसमपी जिता नी तुम हो तुम मालिग ओखी जीतनी चाहिए कोई भी जीते यार और यहां पर कहीं ने कहीं कोई भी जीतों तुम्हें क्या करना उसमें अच्छा ट्रेड करो चुप चाप से निगलो प्रॉफिट को सो जाओ यार पूरा मैं धेनी जोरती नहीं है तुम्हें चलते हैं जरा मुकाबले के तरफ पे मौंजी के ओवर की आख सब्सक्राइब करना था वापसी आनी थी दुबारा से यह तुम्हें इतनी से गेम समझ में नहीं आता भाई आतंतों समझ ग्याओगे नो तो ड़ी जा ओitelो दिख्कट ये भी तो है तभी तो तुम हार रहा हो और कि dell फर जी जीत रहा यह कईनि कई मुकाबलों को ऐसे करते हैं बॉलिंग वार्यर वाई ऐसी करते हैं वाई ऐसी करते हैं भी देखो राम सिंग सोनु यादव है इस ओर पनरा लग गए तो आपर कहीं ने कहीं संधी वार्यर आखरी में खा लेगा यार चलते हैं जरा मुकाबले की तरफ और यहां से भाई बेस्ट मैच मैच मै चाहिए कम से कम पांच और से फाइव और से तो तो वह तो बहुत मुश्किल होता है भाई अलाना चलिए फिर से अगली के इस बार यहां पर बड़िया गेन थी खेला है उसको डेप मिट विकेट दिशा में आपकर पॉइंट की दिशा में एक रन मिलता हुआ इस गेन पर स चला दिया खेल लो इतनी प्रमोशन कर डाले मैं एक्स्चेंज करता हुआ हमेशा एक्स्चेंज किसले करता हुआ कि लोग खेले कम सही जगा तो खेलें अब खेलेंगे डाला 200 रुपया लगा के बैठें संपी जीत जाए संपी जीत जा फिर से यहां पर गें थी कवर दिश प्रोट लगाना जानते हैं सच चुरासी रन तीन विकेट नुकसान पर अठाट तसनल दो गेंदों के बाद हमाई तरफ से अब कोई भी जीते कोई भी आ रहे हमारा प्रॉफिट फिक्स डेया और बना हुआ है पर टाई नहीं होना चाहिए मुकाबले की तरह बढ़ते हैं ज़र आप खेल के तरह दो गेंदे हो चुके हैं राम सिंग सोनु यादव की कोशिश यही है कि इस मुकाबले में रोका जाए रोका जाए रोका जाए यहां पर फिर से स्लोर वन गेंज सीधे बले से खेल दिया गेंगें को गेंज जारी है लॉग आपकर फिल्टर जस्ट जाए तो मैं आपके लिए आखी डालना संदी वारियर को यह और पिल से बहुत जो आफिक सब्सक्राइब कर देखो बाई क्या होता है ना हो तो बड़ी है चलिए अगरी गेंद एक पर फिर से यहां पर सामने मौजूद है बलेबाद यहां पर सौपनिल से गेंगें लेकर चलते हुए सौपनिल से इंग बड़ा शॉट खेलेंगे इस गेंद पर चीहां सिंगल मिलेगा इस गेंद पर बड़ा शॉट तो खेला नहीं सिंगल ही मिला है और स्ट्राइक पर आते हुए बलेबाद सक्थी शनकौशिक आठ गेंदे चब इसरन दो गेंदों में दसरन च में बता नहीं सकता है इसल Energ PAла रूपने के लिए मटेंगे झाल गेंद्ट खेला जरूर है पर गेंज जाएगी जरूर डी पॉइंट दिशा में इस बार साथ गेंदे पच्चेस रनों की है जरूरत स्वापनल सिंग लगा दिए शक्का कम सब्सक्राइब 19 रह जाएंगे आखरी ओर में को चांस तो रहेगा सबस्क्राइब्स चक्का चाहिए था चक्का मिल गया है लो फुल टॉस ये गेंड चक्का मिलता हुआ इस गेंड पर चक्के के साथ 6 गेंदे 19 रन जी है 6 गेंदे 19 रन की है जरूरा था स्ट्राइक पे चक्तीशन कौशिक है गुर्जा पीज सिंग के पास 17 रन थे वो डिफेंड किया था मगर यहां पर है 19 रन का डिफेंड होगा या फिर चेज सामने बलेबास दाएंहाथ के चक्तीशन कौशिक स्वापनल सिंग भी नॉन स्ट्राइकर एंड पर है 39 गेंड अरतर स्रम ना चुके हैं तो यह मुकाबले में यह 6 गेंदे और कहा था आखरी ओवर तक जाएगा यह मुक मुकाबला यहां पर मुकाबला बना हुआ है मैस्टाई हो सकता है कार्टून भाई करना होगा तो कर देंगे जाके टाई कहीं आ रहो लगा देने जाके तुछास लगा तो 12 13 है अब स्पिनर को वर दे रहे हैं आप यह तरन ट्विस्ट अब देखेंगा मजा स्पिनर के तनात में गाते रहे हैं कि अगर देखा जाये तो संधी वह भरोसा करने निस अट वह पर चुका है यहाँ पर तीन के लिसकारिए लंदि को दे रहे हैं नक्षी याँ फिर मोहन पर संथ को दे रहे हैं ओवर मोहन पर्शांद वैसे तीन मुनतिस खाके बैठे हुए तो महन पर्शांद करेंगे गेंदबाजी स्पिनर गेंदबाज आते हुए यहां पर खेला हो बेया पहला आखरी च्छे गेंदे उन्ने सरुनों की ज़रा तीन च्छक के मुकाबला सीधा मधुरे पैंटर्स के तो मैच जीत निकाल ले जाएगी यहां पर कहीं नहीं रोयल कि आ चुके हैं मोहन पर्शांद बड़ा ही ब्रेव खेला यहां पर अरुन कार्तिक ने भरोसा जाता है मोहन परशांद पर क्योंको दो सेट बल्लेबाज चैने कौशिक दायहात के बल्लेबाज हैं उनके सामने मोहन पर्शांद को ले आएं बाइहात के सा और स्पिनर गेंद बाज तो क्या लगता है उन्नेस रन बचा पाएंगे यह तो पाकिस्तान गयाद आ गई है वह भी लाश्टों लेके आगे थे कोली के सामने मारा घ्मा के देखो क्या होता अब यहां पर देखते हैं क्या करें बुलकोल क्रीब हैं यहां पर पांच गैनों में उननेस रनों की जोत आरें पर मोहन प्रशांद कि दूसरी यहां ऺाइंद ने रूम मना कर नहीं कर दी और चुकर टोंऑ लिया बिलकोली की याद आगे शौट देखा था वहाँ पर उस लास्ट ओवर के अंदर वही छक्का लगा दिया है अब यहां से चाहिए तेरहन जीतने दो चक्के मैच खतम यहां से पहला चक्का आ चुका है इस ओवर में चार गेंदों में बारें की जुरत मोहन परशांत लाइन और लेंज से भिगड़ गए हैं भूल गए हैं लाइन लेंज कि किस तरीके की लाइन डालनी पड़ेगी क्योंकि अगर देखा जाए तो फुल टॉस करेंगे तो क देखते हैं यहां पर मुकाबले की तरफ यहां इंडिया और पाकिस्तान का मैच चल रहा है बिल्कुल भाई मिश्टर कॉटम भाई वही खेल चल रहा है मैं हाथ का स्पिनर गेंद बास दाय हाथ का बैट्समैन और दो गेंदों में च्छे रन आ चुके हैं जीतने के लिए सामने मौजूद बले बाद जग्ती शनकॉशिक का दो अच्छी गेंदे निकालनी पड़ेंगी मौहन परशांद को दो नहीं तीन निकालनी पढ़ी कि विसे दिखा जा जीतने के लिए तो दो निकालनी तो टाई का महल तो रहेगा चले आपर अगली गेंद इस बार मौहन जीत गई अगर यहां से एक गेंद भी डॉट निकल गई तो शायद खेल बज जाएगा मौहन परशांत की कोशिशे नहीं रहेगी किस गेंद को डॉट किया जाए फिर यहां पर खेल बन जाएगा यहां पर मोहन परशांत के लिए देखते हैं क्या होता है लाइक करिएगा इस गेंद पर गंशेका बाउंडरी तो बटोरनी ही पड़ेगी स्वापनिल सिंग को या फिर चौका है चका लगाना पड़ेगा इस चौथी गेंद पर मोहण परशान गेंद फिसल रही है से पोच रहे हैं पोच रहे हैं अपने उंगलियों को गेंदों को मगर प्रेटेंशन से पसीना आ रहा है उसको भी पोचना चाहिए क्योंकि जानते हैं कि तीन गेंदों में 12 रंच चाहिए और प्ली आफ से यह बुकाबला अगर जीते तो आगे जाएंगे हारे गे तो सीधा घर जाएंगे अब देखते हैं क्या होता है अगली गेंद इस बार मोहन पशान की फुल टॉस गेंद सीदे वले से खेल दिया कवग दिशाम में फिल्टर नीचे आते वे कैच पकड़ लिया यहाँ पर सौपनिल सिंग हो जाएंगे कैच आउट यहाँ पर और सौपनिल सिंग के आउट होने के बाद अब चाहिए दो गेंदों में 12 रन जीतने के लिए चौथा जटका लगता हुआ मधुरई पैंथर्स को 204 विकेट नुकसान पर लोफिल टॉस ये गेंद आस्टन के बाहर कवग दिशाम में खेला ले की कोशिश थी बल्ले के निचले इससे भी गेंद लगे और कवल फिल्डर ने कोई गलती नहीं करी कैच पकड़ा यहाँ पर और मोहन पर शांद को मिलते हैं विकेट और यहाँ पर चार गेंदों में आते वे सात रना भी भी दो गेंदों में 12 रन चाहिए जीतने के लिए दिक्कत ये कि नए बल्लेबाज क्रिस्पे होगा तीस गेंदों में 48 रन मरा कर एक चौका और चार छक्के लगा कर सौपनिल सिंग पविलियन जाते वे यहाँ से क्या मुखाबला चल रहा है जी अजीतेश गुरु स्वामी ने पकड़ा है किसको भेजा गया बल्लेबाजी करने के लिए क्या आते ही जी आपी के सरवनन बड़े शौट लगाना पसंद करते हैं मैंने आपको बताया था कहीं ने कहीं मगर यह अच्छी बात है दो गेंदे दो छक्के मैच खतम अगर एक गेंद भी डॉट निकल गई तो यहां से मधुरे पैंथर्स टीम बाहर हो जाएगी इस टूनेमेंट से अब देखते हैं क्या होता है प्रॉफी तो किसकी होगी वो सभी बताएगा मगर यहां से इस मुकाबले को जीतना बहुत जरूरी है बरही क्लोज मैच है दो गेंदों में चाहिए सिर्फ और सिर्फ बारा रन जीतने के लिए दबाव बना हुआ है इस दबाव को क्या निकल पाएंगे क्या निकल पाएंगे इस दबाव से इस पिनर गेंद बास दाहे हाथ के बले बास पीके सर्वरन एक बाउंडरी एक छक्का तो चाहिए होगा इस गेंद पर छक्का लगाना ही पड़ेगा छपक छक्का कंपलसर ही है चौका भी आया तो कोछ चलेगा यहां पर कहीं ने रोयल किंग के लिए क्योंकि अगर चौका होग है खेला होग है चले यहां पर बायात के बले बास पीके सर्वरन हैं स्ट्राइक पर सामने माजूद बले बास पीके सर्वरन सीधे बले से खेल दिया गेंद को लीजिए चका तो पहली गेंद पर लीजिए एक गेंद पर चाहिए छे रन जीतने खेलिए एक गेंद छे पीके सर्वनन है स्ट्राइक पर 206 रण बन चुके हैं और 206 रण बन चुके हैं यहां पर चार विकेट के नुकसान पर 19.05 गेंदे फुलर रंद की गें थी है सीधे वले से खेल दिया गलत गेंथी है दूर रखने की कोशिच चाहिए यहां पर दूर रखना होगा कहीं नहीं नारन के पीके सर्वनन से उआ हो सकता है वाई डालके चौका मारेते तो टाइव हो जाएगा यह भी हो सकता है टी एं प्यले कुछी हो सकता है इस हहाँ पर टी एंशो की हाँ पर तीएन ciao अजए यह बात करते हुन है यहां पर कफ्टान के बीच और लगा से कालने के लिए कहा गेंड रखेंगे राऊड स्टमपाकर पैड पे इनको सीधा हो के विए था के मारा तouting लगते यहां से मद्रोय पैंथर से हो जीत जाएगी और अगर चौक अगर बोला चौक अगर लगा यहां पर तब भी अगर बात कि जाए तो मैं जीट जाएगी न लाइए रोयल खींग तो यहां पर एक गहन का फासला है जीत और हार के लिए विकेट कीपर भी कोशिश कर रहे है कि आगे रहे आगे रहना भी चाहिए विकेट कीपर को भाईया स्मिनर गेंद बाजी कर रहे हैं तेज गेंद बाजी कर रहे हैं और यहां से अगर देखा जाए तो अब विकेट कीपर भी अपना ग्यान जो है वो दे तो यह थोड़ी से सिट्विशन बनी हुई है मरेक रिस्तों लेना है पड़ेगा आउस्टों के ज्यादा बाहर गेंद करिए फुल टॉस से बचके रहिएगा फुल टॉस डाल दिया तो भाईया छक्का लग जाएगा फिर तोड़ा हम हम नरा जो जाएंगे आप आज जाए था आते ही छक्कल आगए खेमे में एकदम डर का महल पैदा कर दिया है पीके सर्वनन ने मोहन परशान भी घबराए घबराए गेंद बाजी कर रहे हैं मगर कॉन्फिदेंस नहीं रूज करना चाहिए एक रिस्तों लेना ही पड़ेगा यहां पर यॉरकर करिए सामने मौझोद बंद भास फीके सर्वरन नवी के सरवरन भीके सिर्वरन राजी करने के लिए गेंद भास समय ले बिलेका सामने है पीके सर्वरन नोबल चेक की जाएगी मगद नोबल चेक नहीं यहाँ पर यहाँ ऄपर नेले रॉयल किंग को खेलना है डिल डेंडी गूल रागन के साथ नेले रॉयल किंग को अगला पायदान पुजाना है और वहाँ से मुकाबला खेलना है जो उसमें से जीतेगा वो जाएगा सीधा सीधा जी आँ फाइनल में जी आँ सीधा फाइनल में जाएगा आप देखते हैं कौन जाएगा फाइनल में और कौन जाएगा आगे तो लाइक करिए करेंगा सब्सक्राइब करिए का चैनल को मुकाबला काफी बढ़िया चल रहा है और काफी जबर्दस रोमांचक मैच रहा था और मज़ा आया इस खेल के अंदर क्या कहते हैं आप सब्सक्राइब कर दो सब्सक्राइब करेंगे सब्सक्राइब करेंगे और भागी आप सब्सक्राइब कर लिजेगा और वहां मेरे नाम बताजिए क्रिक लाइब हिंदी का नाम ले लीजेगा सब्सक्राइब करेंगे एक दिन महल खड़ा करना है वह खेलना चोड़ दीजेगा वह खेलना चोड़ दीजेगा जिनको बहुंद बहुंद सागर बनाना है वह इंजुआए करिएगा मुकाबल का अरुन भाई कहा चलेगा अरुन भाई ने भी लॉस्कट वुक्सर नहीं क्या होगा अब जीत नहीं पा रहे हैं और ऐसे बैचेश में भी आगर नहीं जीत रहे हैं तो भाई फिर खेलना चोड़ दीजे इस से बड़े तो आप खेलना ही छोड़ दीजे मुकाबले के अंदर तो चलिए यहां से अब खेला जो है वह समाप्त हो चुका है इस मुकाबले का और बात की जाए तो धन्यवाद आप सब लोगों का सपोर्ट करने का इस तरीके सपोर्ट करिए गार लाइक करिए का सब्सक्राइब कर दीजे चानल को और इंच्वाइब करिए आज जात को जो भाई हार है उनको सोचना चाहिए दस मिंट निकाल कर सोचिए गा या तो आप ग लिए करिएगा मिनमन डिपोजिट जह सो रुपे का है जो विड्रॉल जह सो रुपे का चलिए मिलते हैं आपसे अब अगली स्ट्रीम पे सभी भाई को गुड़ नाइट शब अखैर जयहिंद जया बारत मिलेंगे आपसे अगली स्ट्रीम पे तब तक के लिए लाइब कर दीजेगा स्ट्रीम को लाइक कर दीजेगा और जुड़ते रहिएगा हमार साथ लाइव हिंदी कमेंटरी में प्रिकेड लाइव हिंदी के साथ मिलते हैं आपसे अगले मुकाबले में तो तक के लिए गुड़ नाइट शब खैर जयहिंद जया बारत कर दो लाइब के लना बारत कर दो हो लिए Nagष थार जया चरह मिलते हैं और जय्ठ रहिंद प्रिकेड हिंदी Áंट झाल, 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 झाल झाल, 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 झा झाल, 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 झाल झाल, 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 झा झाल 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 झाल